Hello everyone, yes this is Sovind sir, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस बहुत ही खूबसूरत से लेक्चर में। तो भाई बात होने वाली है MARATHON LECTURE नंबर 2। जी हाँ, बहुत जबरदस्त, बहुत जबरदस्त, बहुत जबरदस्त लेक्चर जो आने वाला है आपके साथ। और कल का जो लेक्चर हुआ था वो भी भाई एकदम अंगार लेक्चर हुआ था, एकदम बवाल लेक्चर हुआ था, है कि नहीं? यस, तो सारे के सारे बच्चों से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से पहले जुड़ जाओ अपने दोस्तों में, अपने मित्रों में, अपने जितने भी आपके जिगरी यार मित्र दोस्त सखी सहेली सब में ये लिंक शेयर कर दो। यस यस यस, क्या बोल रही पब्लिक? अरे क्या बोल रही कंपनी? आ जाओ भाई, आ जाओ मार्केट में, यहां पर मार्क्स बढ़ रहे हैं। तो जो चैप्टर मैंने आज का लिया है, थोड़ा सा इसमें कुछ बताना चाहूंगा आपको मैं। जो INORGANIC CHEMISTRY है, INORGANIC CHEMISTRY की खास बात क्या होती है, आपको टेक्स्ट बुक को मैक्सिमम रीड करना है, टेक्स्ट बुक को मैक्सिमम रीड करना है। टीचर कितना भी पढ़ा दे, अगर बच्चे ने टेक्स्ट बुक रीड नहीं किया है तो वहां पर वो फंसेगा। इसीलिए अगर आपने चैप्टर को पढ़ लिया है, सर मुझे आता है कंसेप्ट, मुझे पता है, बार बार दोबारा रीड करो, क्योंकि आपको याद आना जरूरी है। अगर आप बोलेंगे सर वो फॉर्मूला भूल गया, टीयर गैस क्या था, मस्टर्ड गैस क्या था, ठीक है, गया, फॉसिन क्या था, मार्क्स जाएंगे आपके। अब ये कंसेप्ट आपको टीचर कभी पढ़ाते समय बता भी देता है, कभी नहीं भी बता देता है। इसका मतलब ये नहीं कि आपको नहीं आना चाहिए। टेक्स्ट बुक के हर एक लाइन डू यू नो भी आपको आनी चाहिए। डू यू नो से भी क्वेश्चन निकलते हैं। इस बार के जो 2022 के क्वेश्चन, उसमें से कुछ क्वेश्चन डू यू नो वाले थे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि ऐसे कंटेंट जरूर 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 करके जाइए, जरूर करके जाइए। आप कोई ऐसा बोलेंगे सर एकदम बेसिक से पढ़ाओ, तो ये ऑब्वियस है बच्चा कि अगर बेसिक से आप उम्मीद करोगे सर बेसिक से पढ़ाओ तो आप बहुत देर कर दिए हो। ये वक्त नहीं है बेसिक से सीखने का। अगर बेसिक से सीखना है तो आपके पास एलएमआर सीरीज है, आपके पास फुल डिटेल लेक्चर है, पूरा पूरा हमने EKLAVYA में लिया हुआ है। क्लास ट्वेल्थ का एलएमआर सीरीज आपके पास है, क्लास ट्वेल्थ का भी डिटेल लेक्चर है। तो सर बेसिक से नहीं करेंगे तो क्या करेंगे? बेसिक से आपको पढ़ना है। अपने आप को बोलो कि मुझे जो है ना एकदम कंटेंट वाइज बेसिक से करना है, तो आप अपने आप को बढ़िया से टेक्स्ट बुक खोल के उसके सामने बैठे हो। यहां पर आपको मैं दो चीजें बताने वाला हूं। एक तो मैं आपको चैप्टर में क्या करवाना है, आपको क्या क्या करके जाना चाहिए वो एक बताने वाला हूं, और कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चन, कुछ ऐसे क्वेश्चन जिसके चांसेस बहुत ज्यादा होंगे इस बार आने के, जिसके चांसेस बहुत ज्यादा होंगे इस बार आने के, वो क्वेश्चन। ये दो चीजें यहां पर मैं इस लेक्चर में लेने वाला हूं।
पूरा का पूरा लेक्चर थियरी से भरा हुआ है, INORGANIC भी पूरा थियरी है, अप्लाइड भी पूरा थियरी है, तो इसमें बहुत ज्यादा स्कोप नहीं है आपके पास कि कुछ मैं छोड़ दूं क्या सर। देखो फॉर्मूले वाले में क्या होता है कि आपको पता है कि लिमिटेड चार पांच फॉर्मूले यूज होते हैं, तो आपको वहां पर एक स्कोप होता है कि चल भाई तू अगर चालीस फॉर्मूले नहीं लर्न, नहीं लर्न कर सकता, ये चार फॉर्मूले लर्न कर, इसी में से आएंगे क्वेश्चन। लेकिन ऐसे चैप्टर में, ऐसे चैप्टर में आपके लिए दिक्कत होने वाली है, ऐसे चैप्टर में दिक्कत होने वाली है। जो बच्चा ये बोलेगा कि सर ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये नहीं पढ़ूंगा, उसी में से एक मार्क का क्वेश्चन आ गया MHT-CET में, क्या करोगे, क्या करोगे बोलो? हवन करेंगे, हवन करेंगे, हवन करेंगे। तो इसीलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अपने लेवल पर, हम तो यहां पर जो करवा रहे हैं आपके लिए तो करवा ही रहे हैं, बट अपने लेवल पर आप जो है हर एक कंटेंट को, हर एक कंटेंट को बढ़िया से INORGANIC और अप्लाइड को बढ़िया से टेक्स्ट बुक की रीडिंग पूरा करो, पूरा हाई लेवल वाला टेक्स्ट बुक की रीडिंग करो। आया समझ में आया? क्लियर है एकदम, एकदम क्लियर है? यस। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला चैप्टर कौन सा शुरू होने वाला है? सबसे पहला चैप्टर जो होगा आपका chapter number seven, elements of group number sixteen, seventeen, eighteen से हम बात करेंगे। देख लो यहां पर elements of groups sixteen, seventeen and eighteen. चलो इस चैप्टर में क्या करना होता है हमें, अगर हम चैप्टर की बात करें तो चैप्टर में क्या क्या होता है। देखो चैप्टर में हमको तीन ग्रुप के बारे में बात करनी होती है। ग्रुप नंबर सोलह, फिर हम बात करते हैं ग्रुप नंबर सत्रह, फिर हम बात करते हैं ग्रुप नंबर अठारह। ठीक है, ये तीन ग्रुप के ऊपर हम मेजरली फोकस करते हैं। अब इस तीन ग्रुप के अंदर भी कौन-कौन से एलिमेंट बिलोंग करते हैं, तो पहला टारगेट है आपका कि आप सभी को एलिमेंट आना ही चाहिए, आप सभी को एलिमेंट कंपलसरी आना चाहिए। अगर एलिमेंट नहीं आएगा बच्चा तो आप वहीं पर उस चैप्टर से बाहर हो, आप वहीं पर उस चैप्टर से बाहर हो, याद रखना इस बात को। इसीलिए एलिमेंट का आना एकदम ज्यादा जरूरी है। तो सर एलिमेंट कौन-कौन से होते हैं, चलो दिखाता हूं मैं आपको कौन से एलिमेंट होते हैं। ग्रुप नंबर सिक्सटीन में क्या तरीका एलिमेंट याद करने का, ओ स्टाइल से टेबल पॉलिश, क्या बात है, क्या बात है, ओ स्टाइल से table polish, that is the trick for group number sixteen. क्या ये बात क्लियर है? क्या ये बात क्लियर है? यस। अब उसके बाद ग्रुप नंबर सेवनटीन, ग्रुप नंबर सेवनटीन क्या हुआ सर? तो ग्रुप नंबर सेवनटीन आपके लिए है फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, एस्टेटाइन। ये हो गया आपके लिए ग्रुप नंबर सेवनटीन के एलिमेंट। ये हो गया आपका ग्रुप नंबर सेवनटीन के एलिमेंट। सर ग्रुप नंबर एटीन क्या है, चलो वो भी देख लेते हैं। ग्रुप नंबर एटीन में हीलियम जो है एक्सेप्शनल केस दिखाता है। हीलियम क्या है बच्चा, एक्सेप्शनल नेचर दिखाएगा। और यहां से शुरू होगा आपके लिए हीना और करीना की जो एक्सरे है वो रंगीन है। इस तरह से हमारे ग्रुप नंबर 18 होते हैं। क्या ये कंसेप्ट एकदम क्लियर है? क्या ये कंसेप्ट एकदम क्लियर है? कोई डाउट कहीं पर भी, किसी को भी? First class biryani I ate, this is the trick for group number 17। Hina और करीना, हीना का जो हीना है भाई, उनको जरा हीना को ले लेते हैं इस तरह से। ये लो, ये है हीना और करीना की एक्सरे रंगीन। क्या ये बात एकदम क्लियर है? कोई कंफ्यूजन किसी को भी कहीं पर भी? यस, तो मैं ये उम्मीद करूं कि एलिमेंट आपको एकदम अच्छे से याद रहेगा। अब एलिमेंट के बाद सर और क्या याद होना चाहिए अपने को? तो अब हमको पता होना चाहिए एक जनरल, देखो इसके बाद आपको पता होगा, अगर आपको चैप्टर आपने पढ़ा होगा तो आपको ये मालूम है कि इसमें अकरेंस आता है, तो इसमें अकरेंस आपको बहुत अच्छे से करके जाना होगा, अकरेंस बहुत अच्छे से करके जाना होगा, ध्यान देना। तो अकरेंस आपको टेक्स्ट बुक खोलो, एक एक चीज वहां से पढ़ना शुरू कर दो। उसके अलावा जो इंपॉर्टेंट चीज होती है इस चैप्टर के अंदर, वो मैं यहां पे थोड़ा डिस्कस करने वाला हूं कि भाई एक्चुअल में जो एटॉमिक साइज हमने सुना हुआ है, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी हमने सुना हुआ है, उन सबका क्या रिलेशन होता है, क्या पैटर्न होते हैं, जो कि गारंटेड क्वेश्चन आएंगे। चाहे इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी की बात करें, चाहे हम एटॉमिक साइज की बात करें, चाहे हम इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी की बात करें, ठीक है, आयोनाइजेशन एंथैल्पी की बात करें, गारंटेड एक क्वेश्चन आएगा ऑर्डर के रूप में, ऑर्डर के रूप में, समझ में आया? ऑर्डर के रूप में, ध्यान देना इस बात को। तो सर किस तरह से क्वेश्चन आएगा? एटॉमिक साइज अगर मैं किसी भी ग्रुप के लिए ले लूं, किसी भी ग्रुप के लिए अगर आप टॉप टू बॉटम जाएंगे, ध्यान से सुन लो, अगर आप टॉप टू बॉटम जाएंगे तो जो एटॉमिक साइज होता है बच्चा वो बढ़ जाएगा, एटॉमिक साइज इंक्रीज होगा। क्या ये कंसेप्ट क्लियर है? सर एटॉमिक साइज इंक्रीज क्यों होगा, ये बड़ा डाउट है। एटॉमिक साइज इंक्रीज क्यों होगा? क्योंकि नीचे जाने पे नंबर ऑफ शेल क्या होते हैं, बढ़ते हैं। क्लियर है एकदम, एकदम क्लियर है। चलो अब आते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट की तरफ, जो इसके अंदर अगला कंसेप्ट है एटॉमिक साइज के बाद कि सर आयोनाइजेशन एंथैल्पी क्या बोलता है, आयोनाइजेशन एंथैल्पी क्या बोल रहा है, देखो जरा ध्यान से। आयोनाइजेशन एंथैल्पी की अगर मैं बात करूं तो आयोनाइजेशन एंथैल्पी हमको क्या बोल रहा है, जरा देखो। आयोनाइजेशन एंथैल्पी हमको बोल रहा है कि अगर हम टॉप टू बॉटम जाएंगे, अगर हम आयोनाइजेशन एंथैल्पी के लिए टॉप टू बॉटम जाएंगे, हमको पता है कि साइज जो है मेरा, साइज जो है मेरा बच्चा, साइज जो है मेरा बढ़ने वाला है। साइज क्या होगा, बढ़ेगा। अगर साइज बढ़ेगा तो क्या मैं ये बोल सकता हूं कि आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस के बीच का डिस्टेंस बढ़ गया? अगर डिस्टेंस बढ़ गया तो इसका मतलब इलेक्ट्रॉन का निकालना आसान हो गया, मतलब आयोनाइजेशन एंथैल्पी क्या हो गया बोलो, कम लगने वाला है। क्या ये बात समझ में आई? आयोनाइजेशन एंथैल्पी होगा आपका डिक्रीज।
आयोनाइजेशन एंथैल्पी क्या होगा बच्चा? डिक्रीज हो जाएगा। आयोनाइजेशन एंथैल्पी डिक्रीजेज। क्या ये कंसेप्ट क्लियर है? क्या ये कंसेप्ट क्लियर है? कोई ऐसा है जो कंफ्यूज हो रहा है तो बोल दो। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं, अगला जो कंसेप्ट आने वाला है सर, देखते चलो, electron gain enthalpy, electron gain enthalpy की बात होने वाली है। सर ये इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी क्या होता है यार, कमाल की चीज है। इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी क्या होता है? देखो यहां पर जब मैं इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी की बात करता हूं तो मेरे दिमाग में चलना चाहिए कि जब आप टॉप टू बॉटम जा रहे हो, ग्रुप की मैं बात कर रहा हूं फिलहाल, जब आप टॉप टू बॉटम जाओगे तब आप ये देखोगे कि नीचे नीचे जाने पर साइज बढ़ता है, मतलब कि इलेक्ट्रॉन का अट्रैक्शन कम हो जाता है, मतलब electron gain enthalpy by default जो है आपका कम हो जाएगा। लेकिन यहां पर लेकिन वर्ड आ रहा है, मतलब electron gain enthalpy generally, electron gain enthalpy decrease होगा, लेकिन ये ग्रुप के लिए माना जाता है। लेकिन अगर मैं बोलूं कि फ्लोरीन क्लोरीन की बात करूं तो क्लोरीन का इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी ज्यादा है कंपेयर टू फ्लोरीन, या हम बोल सकते हैं ऑक्सीजन का ज्यादा है, सॉरी सल्फर का ज्यादा है कंपेयर टू ऑक्सीजन। ये आपके लिए एक एक्सेप्शन जैसा हालत है जो आपने लेक्चर में सीखा होगा बाय डिफॉल्ट, तो ये एक्सेप्शन याद रखना आप। क्या ये कंसेप्ट क्लियर है? क्या ये कंसेप्ट क्लियर है? कोई डाउट किसी को भी कहीं पर भी? पिक्चर समझ में आ रहा है क्या हो रहा है? नेक्स्ट क्या करेंगे सर? देखो यहां पर नेक्स्ट आने वाला इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। दिमाग चला बच्चा, दिमाग चला यहां पर। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ध्यान से देखो जरा, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। सर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होता है? अरे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का मतलब होता है भाई कि इलेक्ट्रॉन लेने की कैपेसिटी, कौन बंदा जल्दी इलेक्ट्रॉन खींचेगा, समझा? यस। एक्सेप्शनल केस क्या है हीलियम? एक बच्चा पूछ रहा है, बच्चा एक्सेप्शनल केस हीलियम में यह है कि उसका जो ऑर्बिटल होता है वो एस ऑर्बिटल होता है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हम कैसे लिखते हैं? वन एस टू, और वन एस टू लिखने का मतलब है कि वो तो एस में चला गया, जबकि रियलिटी ये है कि वो तो पी में होता है। यही एक्सेप्शन केस है। और कुछ, और कुछ क्लियर है? एकदम एकदम क्लियर है। चलो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की बात करते हैं। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बारे में क्या ख्याल है आपका? तो सर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी कम होगा, टॉप टू बॉटम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो होगा बच्चा वो भी डिक्रीज होगा। मतलब कि सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो होता है फ्लोरीन का होता है, हाईएस्ट है, एकदम हाईएस्ट है, फ्लोरीन का एकदम हाईएस्ट है, उससे ज्यादा किसी का नहीं होता है, फ्लोरीन का एकदम हाईएस्ट है। क्या ये बात क्लियर है? क्या ये कंसेप्ट एकदम क्लियर हुआ? हर एक बच्चे को एक एक चीज समझ में आ गई एकदम अच्छे से? कोई डाउट कहीं पर भी किसी को भी?
अब जरा आगे बढ़ते हैं अगले कंसेप्ट की तरफ। ध्यान से देखो जरा, ध्यान से देख बच्चे, एग्जाम में कई बार आया हुआ है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, कई बार पूछा गया कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताओ कैसे निकालेंगे। इस चैप्टर में एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताओ। इनफैक्ट ये चैप्टर नहीं बोलूंगा मैं, कोई भी चैप्टर आप ले लो, आपको ये चीज मिलती ही मिलती है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एक अच्छे से करके जाना। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में क्या होता है कि जब भी आप किसी भी एलिमेंट का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करते हो तो कुछ पैटर्न फॉलो करते हैं हम लोग, जैसे कि कितने ऑर्बिटल होते हैं, एस पी डी एफ। अब क्या करेंगे, इसको दिखा दो यहां पर दो, छह, दस, चौदह, वन टू थ्री फोर। अब हम क्या करेंगे बोलो, अब हम क्या करेंगे बच्चे, इस तरह से हमको लाइनिंग दी जाती है जिसका हम यूटिलाइजेशन करने वाले हैं। ध्यान से देख लो, ध्यान से देख लो, ये देख बच्चे, वन एस को हम चालू करेंगे, one S, two S, three S, four S, five S, six S, seven S, उसके बाद एट एस, और दो लाइन छोड़ दो, फिर आएगा आपका two P, three P, four P, five P, six P, seven P, फिर दो लाइन छोड़ दो, three D, four D, five D, six D, फिर दो लाइन छोड़ दो, फिर आ जाएगा आपके लिए फोर एफ और फाइव एफ। ये हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का पैटर्न होता है। जिस बच्चे को नहीं पता है, जिस बच्चे को नहीं पता है, फिर से सुन लो जरा, ऑक्सीजन भी होता है ना, ऑक्सीजन अपने ग्रुप में बच्चे, हाईएस्ट इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ना सिर्फ फ्लोरीन का होता है, जो ऑक्सीजन होता है ना वो अपने ग्रुप में हाईएस्ट होता है, पूरा ओवरऑल नहीं होता है धीरज, ओवरऑल नहीं होता है, अपने ग्रुप में हाईएस्ट होता है। अब हम क्या करेंगे, राइट से लेफ्ट की तरफ जाएंगे और हर एक, हर एक लाइन को फॉलो करते हुए आंसर लिखेंगे। क्या ये बात समझ में आ रही है? क्या ये बात समझ में आ रही है सबको? क्या ये कंसेप्ट क्लियर हो रहा है? एकदम ध्यान से देख बच्चे, ध्यान से देख जरा। तो अगर मैं आपको बोलूं कि यार मुझे एक काम करो, मुझे जो है ना आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख के दिखाओ, चलो ये मैंने यहां पे रफ कर दिया, मुझे आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख के दिखाओ कुछ भी करके, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के लिए बस आपको ये ट्रिक ही काफी है। जब भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आएगा आप ये ट्रिक फॉलो करो। कैसे करेंगे, जैसे मैंने बोला आपको क्लोरीन का 17 नंबर है, इसका आंसर लिख के दिखाओ, तो आप क्या बोलेंगे वन एस टू। कैसे पता चल रहा है, यहां से देखो जरा, पहले लाइन को पकड़ो, हाँ सर वन एस आया, दूसरे में कौन आया टू एस आया, तो one S two, two S two, फिर कौन आया टू पी थ्री, मतलब टू पी आगे ले लो, सिक्स तक ले लो, फिर आएगा थ्री एस टू, फिर आ गया थ्री पी फाइव। चेक कर कितना हो गया, दो दो चार छह दस दो बारह पांच सत्रह। ये हो गया आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। आप ऐसा किसी का भी दिखा सकते हो। अब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इतना इंपॉर्टेंट क्यों बोल रहा हूं मैं, क्योंकि इसी के बेस पर एक क्वेश्चन निकलता है, वाई वाई वाई। अगर मैं 15 और 16 फॉस्फोरस और सल्फर ले लूं, ध्यान से सुनो जरा, अगर मैं फॉस्फोरस और सल्फर ले लूं, ध्यान से सुनो बच्चे, अगर मैं फॉस्फोरस और सल्फर ले लूं और मैं आपको बोलूं कि फॉस्फोरस और सल्फर में मुझे यह बताओ कि पहला इलेक्ट जो आयोनाइजेशन एंथैल्पी है किसका ज्यादा होगा, why first ionization enthalpy is greater for phosphorus. ऐसा क्यों? पहला आयोनाइजेशन एंथैल्पी फॉस्फोरस का ज्यादा क्यों होता है? बोलो, कोई बताएगा? चलो देखते हैं। ये कंसेप्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, इसके चांसेस इस बार इसके आने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। तो सर रीजन जरा बता दो। तो रीजन में हम ये बात करने वाले हैं, रीजन में हम ये बात करने वाले हैं कि अगर मैं आपको ये बोलूं कि यार फॉस्फोरस का नंबर कितना है, तो आप बोलेंगे 15। इसको सॉल्व करो, one S two, two S two, two P six, three S two, three P three, मतलब छह दो आठ दो दस दो बारह तीन पंद्रह। ये थ्री पी थ्री बता रहा है बच्चा। थ्री पी थ्री का मतलब क्या होता है सर? हाफ फील्ड स्टेबल हो गया, यस सर। चलो सल्फर देख लेते हैं। सल्फर वाले केस में क्या होगा, one S two, two S two, two P six, three S two, three P four. Sir ये थ्री पी फोर हो रहा है सर। अच्छा थ्री पी फोर हुआ तो इससे फायदा क्या हुआ? थ्री पी फोर से फायदा ये हुआ कि ये स्टेबल होने के लिए अपना इलेक्ट्रॉन जल्दी रिलीज करेगा, मतलब इसीलिए सल्फर अपना इलेक्ट्रॉन जल्दी रिलीज करेगा पहला वाला, और फॉस्फोरस नहीं करेगा बिकॉज वो हाफ फील्ड है, वो स्टेबल है। क्या ये कंसेप्ट हर एक बच्चे को एकदम दिमाग में सेट हो चुका है? चेक करो पहले, क्या यहां पर बैठा हर एक बच्चा एकदम क्लियर है? सर इस चैप्टर से कितने क्वेश्चन आते हैं? जनरली जो मैंने 2022 का एनालिसिस किया ना बच्चा, तो उसमें हर इस चैप्टर से दो क्वेश्चन आए थे। चैप्टर बहुत बड़ा है बट चैप्टर से दो क्वेश्चन आए थे, चैप्टर से दो क्वेश्चन पूछे गए थे। चैप्टर बहुत बड़ा है लेकिन चैप्टर से कितने क्वेश्चन आए थे? दो क्वेश्चन आए थे। एनालिसिस मैंने आपको यूट्यूब पर ही करके दिखाया है, कहीं और नहीं, तो आप जाके खुद से भी देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मतलब इस पे दो क्वेश्चन, दो मार्क्स आपको मिलने वाले हैं जो काफी क्रुशियल होने वाले हैं आपके लिए। चलेगा क्या ये कंसेप्ट एकदम क्लियर है? यस सर। चलो आगे बढ़ते हैं। अब इसमें कंटेंट वाइज तो बहुत कुछ है, अगर आप देखेंगे कि सर कंटेंट वाइज तो बहुत कुछ है, तो क्या हम सब कितना करें, कितना करें, हम थक जाते सर करते करते। लेकिन मैं यहां पर जो कुछ इंपॉर्टेंट चीजें ना उसको रखने आया हूं। यहां पर आपको टेक्स्ट बुक की लाइन, लाइन टू लाइन यहां पर बताने के लिए नहीं आया हूं, बिकॉज वो ऑलरेडी हमने कई बार कर चुके हैं, और जो हमारे साथ नहीं किया तो जाके एलएमआर सीरीज में कर सकता है। यहां पर मैं कंसेप्ट बताने आया हूं, जैसे इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट था जो आप शायद भूल गए थे, जो बुक में नहीं है वो मैंने बताया।
एलिमेंट का ट्रिक आपको बुक में नहीं होता, वो मैंने आपको याद दिलाया। अब मैं बात करने वाला हूं एक और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट से जो आपको समझना है। बहुत सारे कंटेंट में अगर आप जाके देखेंगे, ध्यान दो यहां पर, जब आप हाइड्राइड लेते हो, ग्रुप नंबर 16 का hydride, hydride of group number 16, आपको पता है ग्रुप नंबर 16 का हाइड्राइड क्या बनता है? चलो दिखाता हूं मैं आपको। H two O, H two S, H two S E, H two T E, ये बनता है ग्रुप नंबर 16 का हाइड्राइड। मेरे ख्याल से सबको याद होगा, ये सबको याद होगा। Yes sir, yes sir, yes sir. अब इसमें खास बात क्या है सर, इसके ऊपर क्वेश्चन इस बार आने के चांसेस बहुत ज्यादा, गारंटीड क्वेश्चन मैं बोल सकता हूं कि इस टॉपिक के ऊपर निकल सकता है। जो एनालिसिस मैंने किया है उसके हिसाब से बता रहा हूं, जो मैंने एनालिसिस किया उसके हिसाब से बता रहा हूं। यस, आज जो है बच्चा यूट्यूब इंडस्ट्री में महाराष्ट्र के लिए मैथमेटिक्स सब्जेक्ट जो होता है उसमें आग लगा देने वाले जो सर है हमारे दिनेश सर का बर्थडे है। तो भाई जहां कहीं भी दिनेश सर मुझे देख रहे होंगे अगर इन अ केस, तो दिनेश सर इस all about chemistry platform से मैं SOVIND SIR आपको तहे दिल से आपके जन्मदिन की बहुत बहुत बधाइयां देता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप एकदम हष्ट पुष्ट तंदुरुस्त रहें और हमारे बच्चों के लिए जो कल से मैराथन आने वाला है उसके लिए एकदम बोलते हैं ना जी जान लगा दें। यस, तो wish you many many happy returns of the day sir. अगर आप मुझे देख रहे हैं तो आपको बहुत बहुत बधाई आपके जन्म दिवस के अवसर पर। चलिए, तो जिन बच्चों को नहीं पता है भाई उनको मैंने बता दिया। यस, आप लोग भी विश करो यार। हाइड्राइड ऑफ ग्रुप नंबर 16, ये हाइड्राइड ऑफ ग्रुप नंबर 16 है सर। इसमें क्या होने वाला है, इसमें खास क्या होने वाला है सर? इसमें देखो कितने क्वेश्चन निकलते हैं। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन एसिडिटी ऑर्डर बताओ। पहला जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकलेगा इसमें आप एसिडिक ऑर्डर बताओ क्या होता है। एसिडिटी ऑर्डर बताओ, दिमाग चलाना है बच्चा। एसिडिटी ऑर्डर बताओ सर, ये एसिडिटी ऑर्डर सर ये तो एसिड है ही नहीं। अरे जब ये एसिड ही नहीं है, जब ये एसिड ही नहीं है तो फिर ये कैसे एसिडिटी ऑर्डर बताऊं मैं? बहुत सिंपल, दिमाग चलाना जरा। पानी न्यूट्रल होता है, हमने बहुत बार पढ़ा होगा, लेकिन बच्चा अपना दिमाग चलाना है यार। ओ का साइज बड़ा छोटा है, एस का साइज बड़ा है, एस का साइज बड़ा है, H two S, H, H two T का साइज और बड़ा है। इसका मतलब ये हुआ कि जितना साइज बड़ा रहेगा उतने साइज में से एच का निकलना आसान होगा, और जो जल्दी एच निकालेगा वो अच्छा एसिड रहेगा। तो एसिडिक ऑर्डर बोलो क्या होने वाला है? एसिडिक ऑर्डर आपका H two T E greater than H two O, ये वाला लॉजिक लगा के चलेंगे आप।
ये ऑर्डर से आप आगे बढ़ने वाले हो। क्या ये बात क्लियर हुआ? क्या ये कंसेप्ट क्लियर है? एसिडिक ऑर्डर समझ में आया? Next next next, thermal stability. Thermal stability, size जिसका छोटा रहेगा थर्मली स्टेबल माना जाता है। मतलब सर कौन? मतलब कि थर्मली स्टेबल की बात करेंगे तो H2O से H2TE का ऑर्डर एकदम परफेक्ट है, तो इसको हम बोलेंगे ये थर्मली स्टेबल होता है। क्या ये कंसेप्ट क्लियर है? क्या ये कंसेप्ट क्लियर है? कोई डाउट कहीं पर भी? नेक्स्ट, पहला एसिडिक ऑर्डर, दूसरा थर्मल स्टेबिलिटी, तीसरा जो आता है और बड़ा इंटरेस्टिंग होता है reducing properties. Reducing property, sir reducing property का ऑर्डर क्या होता है? जल्दी बोलो, रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी का ऑर्डर क्या होता है? जल्दी बोलो बच्चा। रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी, सर रिड्यूसिंग मतलब क्या होता है? देखो रिड्यूसिंग का मतलब है रिडक्शन करना, रिड्यूसिंग का मतलब है रिडक्शन करना। अगर मैं आपको बोलूं कि रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी का मतलब रिडक्शन करना है, रिडक्शन कौन करवाता है? जो H रिलीज करेगा। जैसे मान के चलो कि सामने एक कंपाउंड है, मुझे उसका रिडक्शन करना है। अगर मुझे इसका रिडक्शन करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा? इसको H देना पड़ेगा। भाई तू H ले, तेरा रिडक्शन हो जाएगा। एग्री कर रहे हो कि नहीं? तू H ले, तेरा रिडक्शन हो जाएगा। H कौन दे रहा है? सामने वाला बंदा H दे रहा है। H देने वाला बंदा H रिलीज भी तो करना चाहिए। मतलब जिसका साइज बड़ा रहेगा, जिसका साइज बड़ा रहेगा वो जल्दी रिड्यूसिंग एजेंट नेचर दिखाएगा। मतलब H2TE ज्यादा रिड्यूसिंग रहता है कंपेयर टू H2S, इसमें और रिड्यूसिंग एजेंट का प्रॉपर्टी नहीं दिखा पाता है, ठीक है, साइज छोटा होने की वजह से। तो ये आप बढ़िया से एकदम याद करके चलो। क्या हाइड्राइड ऑफ ग्रुप नंबर 16 कोई ऐसा है जिसको डाउट है कहीं पर भी? कोई डाउट है? अगर मैं हाइड्राइड ऑफ ग्रुप नंबर 17 ले लूं तो 99% चीजें सेम रहने वाली हैं। तो यहां पर देखो जरा, अगर मैंने बोला आपको हाइड्राइड ऑफ ग्रुप नंबर 17 अगर मुझे बताना है तो मोस्ट ऑफ चीजें सेम रहेंगी। देखो यहां पर क्या आने वाला है, अगर मैं बोलूं आपको कि कौन कौन से हाइड्राइड आते हैं, no doubt H F, H C L, H B R, H I. इसमें अगर मैं बोलूं एसिडिक ऑर्डर बताओ तो आपका आंसर बन जाएगा, जरा ध्यान देना यहां पर, एसिडिक ऑर्डर जो होगा वो बाय डिफॉल्ट क्या होगा बोलो, एच आई सबसे ज्यादा, एच एफ सबसे कम। ये पैटर्न फॉलो करेंगे आप, समझ में आया? ये पैटर्न से आप आगे बढ़ेंगे, कोई दिक्कत? अगर मैंने बोला एसिडिक ऑर्डर के अलावा मैं एक और चीज बोलता हूं आपको, थर्मल स्टेबल एक कंटेंट आता है जो आपको पता होगा। मैंने बोला थर्मल स्टेबल बताओ क्या होता है, Same same same. Thermally stable के लिए बंदा क्या आ जाएगा बोलो? एच एफ ज्यादा स्टेबल, एच आई कम स्टेबल। तो ये पैटर्न आप एकदम अच्छे से दिमाग में सेट करके चलना, चलेगा। इसके अलावा रिएक्टिविटी सेम एसिड ऑर्डर के, के साथ में रहेगा। कोई दिक्कत, कोई डाउट किसी को भी कहीं पर भी? क्या ये कंसेप्ट एकदम क्लियर है यहां तक? क्या ये कंसेप्ट एकदम क्लियर है यहां तक? कोई डाउट है बच्चा? कोई डाउट है यहां तक? जल्दी बोलो। कोई कंफ्यूजन है? सर एडमिट कार्ड कब आएगा? तेरा एग्जाम तेरे टाइम पर होने वाला है, तू टेंशन मत ले, एग्जाम पोस्टपोन होने वाली नहीं है। एडमिट कार्ड बाय डिफॉल्ट हर साल दो दिन तीन दिन पहले ही आता है भाई, दो दिन तीन दिन पहले। अभी एक दिन पहले नोटिस आएगी कि इतने तारीख को एडमिट कार्ड आएगा, इतने तारीख को आप डाउनलोड कर सकते हो। फिर जिस दिन डाउनलोड करने का दिन आएगा उस दिन भी सर्वर ऊपर नीचे होता रहेगा, फिर मालूम पड़ा अगले दिन डाउनलोड हो रहा है। तो don't worry, आप एकदम रिलैक्स रहो, बस पढ़ाई पे ध्यान दो, बस पढ़ाई पे ध्यान दो, समझा? बस पढ़ाई पे ध्यान दो। थर्मली का लॉजिक क्या होता है? थर्मली स्टेबल का लॉजिक होता है साइज छोटा होने की वजह से क्या होता है बच्चा, वहां पर हीट ज्यादा कैप्चर करता है, तो थर्मल स्टेबिलिटी वहां पर ज्यादा मिलती है, ठीक है, ये ध्यान देना यहां पर। चलो नेक्स्ट आने वाला है आपके लिए जो अगला कंसेप्ट आता है इसी चैप्टर के अंदर, देख लो जरा, ऑक्सी एसिड ऑफ क्लोरीन, जो काफी इंपॉर्टेंट है। मैं यहां पर सब पूरा चैप्टर नहीं पढ़ा रहा हूं, पहली बात पूरा चैप्टर की उम्मीद में मत रहो, उसका रीजन है क्योंकि चैप्टर तो बहुत बड़ा है, चैप्टर कराएंगे तो कम से कम दो तीन घंटा तो उसी में जाएगा। यस, मुझे करवाना है कि इंपॉर्टेंट कंसेप्ट जो आप एक बार शायद बुक में दिया है लेकिन कंसेप्चुअल नहीं समझ रहा है सर, वो क्या लिखा है पता नहीं चल रहा है, उसको मैं करा रहा हूं। दूसरा जो है, यस, दूसरा जो इंपॉर्टेंट चीज है, दूसरा जो इंपॉर्टेंट चीज है कि सेकंड जो होने वाला है कि वो चीज मैं करा रहा हूं जिसके चांसेस एग्जाम में आने के ज्यादा रहेंगे। समझ में आ रहा है? यस, क्लियर है? चलो यहां देख बच्चे, अगर हमको बोला गया कि ऑक्सी एसिड ऑफ क्लोरीन, तो आपको मैं बता दूं कि टोटल चार ऑक्सी एसिड हैं। पहला कौन सा है सर वो बताओ। पहला है HOCl। एग्जाम में इसमें ऑक्सीडेशन के चांसेस बहुत ज्यादा, एक्सट्रीम चांसेस है, एक्सट्रीम चांसेस है, याद रख लो इस बात को। यस, एक्सट्रीम चांसेस है इसके आने के। HOCl, सर क्या होगा इसका ऑक्सीडेशन? H कितना है भाई? प्लस वन, O कितना होता है? माइनस टू, प्लस Cl कर दिया इक्वल टू जीरो। जब मैंने सॉल्व किया तो मुझे आंसर आ गया प्लस वन, तो फर्स्ट आंसर आ गया प्लस वन। क्या ये बुक में दिया है? नहीं दिया है। HOCl लिखा है लेकिन बुक में कहीं पर भी ऑक्सीडेशन नहीं दिया है। क्लियर है एकदम? चलो नेक्स्ट, दूसरा HClO2, इसका क्या होगा सर? H कितना होता है? प्लस वन, Cl का पता नहीं, O कितना है? माइनस फोर ले लिया, इक्वल टू जीरो, Cl आ गया प्लस थ्री, समझा? तीसरा HClO3, H कितना है? प्लस वन, Zero, C L equal to plus five. क्या ये कंसेप्ट क्लियर हो रहा है? H C L O four, H का प्लस वन, सी एल का पता नहीं, ओ का एट आ गया, सॉल्व करने पे सी एल प्लस सेवन आ गया। एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है कि इन्हीं को एसिडिक ऑर्डर में अरेंज करो, इन्हीं को क्या करो बच्चे, एसिडिक ऑर्डर में अरेंज करो। ऐसा क्वेश्चन आएगा, क्या करोगे, क्या करोगे, ध्यान से सुनो जरा यहां पर। तो एसिडिक ऑर्डर जो होता है ना बच्चा, ये भी एक अच्छा कंटेंट हो सकता है कि सर अगर एसिडिक ऑर्डर आ गया तो हम कैसे करेंगे। जो ज्यादा ऑक्सीडेशन दिखाएगा, जो ज्यादा ऑक्सीडेशन दिखाएगा वो ज्यादा एसिडिक ऑर्डर दिखाएगा। क्या ये बात क्लियर है? क्या ये बात क्लियर है? मतलब सर, मतलब H C L O four ज्यादा एसिडिक है H C L O three से, H C L O two से, एच ओ सी एल से। एकदम क्लियर हो चुका है सब कुछ, एकदम क्लियर हो गया। मतलब मैं ऐसे भी कर देता हूं डायरेक्ट, ये ज्यादा है एच ओ सी एल से। पैटर्न बस याद रखो आप, मतलब ये ऑर्डर में आप, आपको आगे बढ़ना था, ये ऑर्डर में आपको आगे बढ़ना था। क्या ये कंसेप्ट समझ में आया? क्या यहां पर बैठा हर एक बच्चा एकदम क्लियरिटी के साथ जी रहा है? ऐसा ऑर्डर आपके बुक में दिया है क्या? नहीं दिया है। यही तो MHT-CET की खासियत है कि जो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होगा वही आएगा, वही आने वाला है, याद रखना। जो बुक में प्रॉपर दिया नहीं वही आता है आपको लिए। यस, बोलो समझ में आया? यस, क्लियर है एकदम? ओके चलो नेक्स्ट क्या है सर? नेक्स्ट जो कंसेप्ट आता है आपके लिए, देख लो जरा। नेक्स्ट जो कंसेप्ट आपके लिए आता है क्लोरीन वाले चैप्टर में, मतलब क्लोरीन वाले सेक्शन में आपको एग्जाम में आता है कि भाई क्लोरीन के अलग अलग, अगर आप जाके देखेंगे ना, क्लोरीन से बने हुए अलग अलग आपको गैस होते हैं, जिसको हम बोलते हैं टीयर गैस, मस्टर्ड गैस। याद है कि भूल गए? याद है कि भूल गए? यस। तो कभी कभी एग्जाम में उनका फॉर्मूला आ जाता है, जैसे कि मैंने आपको बोला फॉस्जीन गैस क्या होता है। इस बार चांसेस बहुत ज्यादा होंगे इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाने के। तो याद रख लो कि फॉस्जीन का मतलब होता है, फॉस्जीन गैस का मतलब होता है सी ओ सी एल टू। क्या बोलेंगे बच्चे? C O C L two, carbon monoxide के रूप में देखने का, उसमें सी एल टू लगा देने का। समझा? समझा क्या बोल रहा हूं मैं? समझा बच्चे मैंने क्या बोला? कोई दिक्कत, कोई डाउट कहीं पर भी किसी को भी? नेक्स्ट आने वाला है टीयर गैस क्या होता है सर? अरे अश्रु गोले बोलते हैं। अश्रु गोले मतलब क्या? अश्रु गैस बोलो सर। एनओ टू आता है किसके ऊपर? कार्बन के ऊपर। कार्बन के वैलेंसी के लिए तीन क्लोरीन में आ जाता है, मतलब C C L three, C L three C N O two. क्या बोलेंगे? C L three C N O two, मतलब कि सी के ऊपर तीन सी एल है, फिर एनओ टू अटैच होने वाला है। और लास्ट होता है मस्टर्ड गैस। क्या बोलेंगे बच्चे? Mustard gas. Sir mustard gas क्या होता है?
देखो यहां पर मस्टर्ड गैस के लिए क्या बोलेंगे, थोड़ा सा ऊपर लिखता हूं जरा, ध्यान से देखो, ध्यान से देख बच्चे। जब आप मस्टर्ड गैस की बात करते हो, C H two, C H two, S, C H two, C H two S, दोनों साइड में सी एल लगा दो। बोलो समझ में आया? अब मैं आपको बता रहा हूं कि इस साल के पेपर में क्या आ सकता है, क्या आ सकता है, जरा ध्यान से सुनो। सर ये तो इजी है, ये तो बुक में दिया हुआ है। देखो इस साल के पेपर में क्या आ सकता है। How many chlorine atoms are present in mustard gas, how many chlorine atoms are present in mustard gas. तो आपका दिमाग चलना चाहिए कि यार मस्टर्ड गैस में तो कितने होते हैं, एक, दो, अच्छा दो होते हैं। टीयर गैस में कितने होते हैं, तीन होते हैं। फॉस्जीन में कितने, अरे उसमें दो हैं। समझ में आ रहा है क्या बोल रहा हूं मैं? समझ में आ रहा है सबको? एकदम दिमाग में सेट कर लो, चांसेस बहुत ज्यादा होंगे इसके आने के, बहुत ही ज्यादा। नेक्स्ट जो कंसेप्ट आता है आपको वो इसके अंदर जो निकलता है, अगर मैं जनरल कंसेप्चुअल बात करूं, बहुत ज्यादा खास, बहुत खास। उससे पहले जरा मैं एक ले लेता हूं न्यूमेरिकल वाला कंसेप्ट, मतलब है तो काफी इजी, वो ले, मुझे लेना है। मैं ले लेता हूं यहां पर चैरिंग प्रोसेस। आपको पता है चैरिंग क्या होता है? ये क्वेश्चन तो भाई जो पिछला शिफ्ट हुआ था ना, ओहो, ऐसा कोई शिफ्ट नहीं था जिसमें ये क्वेश्चन ना आया हो, ऐसा कोई शिफ्ट नहीं था जिसमें ये क्वेश्चन ना आया हो। समझ लो हर जगह पे दिख रहा था, हर जगह पे दिख रहा था। सर ये चैरिंग प्रोसेस होता क्या है? चैरिंग प्रोसेस का मतलब होता है यहां पर कि आपके पास शक्कर है C twelve H twenty two O eleven, इसको स्ट्रांगली हीट करो, बस इसको स्ट्रांगली हीट करो कॉन्सेंट्रेटेड H plus के साथ। जैसे मैं इसको हीट करता हूं तो ये भाई साहब क्या होते हैं, टूट जाते हैं, बारह कार्बन बनाते हैं प्लस बहुत सारा पानी रिलीज कर देते हैं। क्या ये बात क्लियर है? क्या ये बात क्लियर है? बोलो, कोई डाउट, कोई डाउट, कोई दिक्कत, कोई कंफ्यूजन नहीं सर। सर ये इतना सिंपल क्वेश्चन आएगा, ये नहीं पूछते हैं यार, इसके ऊपर तो न्यूमेरिकल निकलता है। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, जैसे कि एग्जाम में क्वेश्चन आएगा आपके लिए, देख लो जरा यहां पर 17.1 ऐसा क्वेश्चन ले लो, 17.1 ग्राम ऑफ शुगर कितना मोल, ये जो इतना शुगर है आपको कितना पानी देगा? चलो कितना ग्राम पानी देगा, ग्राम में बताओ। 17.1 ग्राम ऑफ शुगर जो है जब आप हीट करेंगे तो कितना ग्राम पानी देगा? एक बच्चा बोल रहा है कि सर ग्लूकोज और फ्रुक्टोज बनना चाहिए ना सर, ये क्या बना दिया? अवधूत बोल रहा है। यस, देख बच्चे यहाँ पे, बच्चा यही तो खास बात, इसलिए मैं इस क्वेश्चन दिखा रहा हूं। जब भी आप सुक्रोज को कॉन्सेंट्रेटेड H plus के प्रेजेंस में हीट करते हैं ना, पानी बाहर जाता है और कार्बन बहुत सारा बनता है, जिसको बोलते हैं शुगर चारकोल, ब्लैक शुगर बोलते हैं। आया समझ में? आया समझ में? ये ध्यान देना एकदम अच्छे से। तो सर ये सत्रह पॉइंट वन, seventeen point one gram of sugar कितना पानी देगा? ऐसे क्वेश्चन को टैकल करने के लिए ना आपका एक दिमाग चलाना है कि आई इस समय, इस समय जो शुगर है वो कितना है, पहले ये पता लगाना है। तो इस समय जो शुगर है ना बच्चा वो 342 ग्राम है। सर ये कैसे पता चला? चल ध्यान दे बच्चे, यहां पर मैं आपको दिखा रहा हूं कैसे पता लगाते हैं। तो C twelve H twenty two O eleven को अगर मैं सॉल्व करूंगा तो ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व हो जाएगा, वन इंटू ट्वेल्व हो जाएगा, प्लस इलेवन इंटू माइनस टू हो जाएगा, इक्वल टू जीरो रख दो, इक्वल टू जीरो भी मत करो, ठीक है, बस सॉल्व कर दो। माइनस टू क्यों ले रहा हूं मैं, रुक जा भाई, मैं ऑक्सीडेशन निकालने लग गया। Twelve into twelve plus one into twenty two plus sixteen into eleven, ऐसे करना है। एक सौ चौवालीस प्लस बाईस प्लस ये जरा मल्टीप्लाई करके देख लो, तो सिक्सटीन इंटू वन वन, ये आ गया सिक्सटीन, ये आ गया सिक्सटीन, वन सेवेंटी सिक्स आ गया सर। अब सबको ऐड करो, छह चार दस दो बारह को दो कैरी गया वन, सात आठ नौ दस, दस चार चौदह को चार कैरी गया वन, एक दो तीन, थ्री फोर्टी टू ग्राम पर मोल आ गया। मैं इसी की बात कर रहा हूं, ये थ्री फोर्टी टू आ गया। अब दिमाग चला बच्चे, ये सिर्फ इस चैप्टर में इंपॉर्टेंट नहीं है, चैप्टर नंबर वन क्लास इलेवन में भी हो सकता है। तो थ्री फोर्टी टू ग्राम में आपको अभी पानी कितना मिल रहा है, इलेवन एच टू ओ मिल रहा है। अगर मैं इसको सॉल्व करूं सही तरीके से तो इलेवन इंटू एटीन होगा। सर एटीन कैसे आ गया? तो एच टू ओ को अगर मैं सॉल्व करता हूं तो two into one plus sixteen will give eighteen, will give eighteen. समझ में आ रहा है? ये इस तरह से दिमाग चलाने का, ठीक है। तो इसको सॉल्व करो, कितना आ गया। यहां पर मैं रफ वर्क कर लेता हूं, यहां पर मैं रफ वर्क कर लेता हूं, देख लो जरा रफ वर्क में क्या है मेरे पास, अठारह इंटू ग्यारह, आठ एक कट कुट, फिर आठ एक, वन नाइनटी एट आ रहा है। कितना आ रहा है बच्चा? One ninety eight, 198 ग्राम आ रहा है। क्या ये कंसेप्ट एकदम क्लियर है? मतलब अब यहाँ से आपको दिमाग चलाना है कि यार अगर 342 में 198 आ रहा है, चलो इसको जरा हटा देता हूँ मैं, अब आपको समझ में आ गया तो अब कोई दिक्कत नहीं है। फिर से देखो, फिर से देखो बच्चे, क्या बोलेंगे बोलो? हम बोलेंगे अगर 342 में 198 ग्राम पानी आ रहा है तो बताओ कि 17.1 ग्राम अगर हमने ले लिया तो कितना ग्राम पानी आएगा। समझा कैसे सॉल्व करना है? समझा सबको कैसे सॉल्व करना है? कोई डाउट? यस और नो? यस। ध्यान दे बच्चे, अब ये x into three forty two equal to cross multiply करो, 71 इंटू 198, तो ये x का वैल्यू हो जाएगा आपके लिए कुछ इस तरह से, divide by 342 into ten into ten कर दिया, ऊपर आ जाएगा 171 इंटू 198 डिवाइड बाय 342, सत्रह दूनी चौंतीस, दो बार जाएगा, दो से कट किया, दो नौ अठारह, दो नौ अठारह, लगभग 99 ग्राम के आसपास आ रहा है। आप लोगों को कितना मिला? आप लोगों को कितना मिला? अरे 99 मिला कि कुछ और मिल गया? अरे सर हमको तो कुछ और मिल गया, 9.9 नहीं रे बच्चा, 99 आएगा, 99 ग्राम, समझा? क्योंकि ये सिर्फ इसका नहीं, 90 नहीं, एक मिनट जरा, अच्छा नीचे 10 भी था ना, सॉरी नीचे 10 था, नीचे 10 था तो डिवाइड कर दो, 9.9 ग्राम, 9.9 ग्राम, क्योंकि हमने 10 से मल्टीप्लाई किया ना, 9.9 ग्राम आ गया, 9.9 ग्राम। रिपीट चेयरिंग प्रोसेस फिर से, अरे बच्चा चेयरिंग बहुत खास है, ऐसा कोई शिफ्ट नहीं जहाँ पर नहीं आया हुआ है, चाहे कोई भी ईयर का पेपर उठा लो, ये इस बार भी छपने वाला है, इस बार भी छपने वाला है, क्लियरली बोल रहा हूँ। फिर से देख बच्चे, चेयरिंग एक ऐसा प्रोसेस है जहाँ पर आप सुक्रोज को हीट करते हो कॉन्सेंट्रेटेड H plus के प्रेजेंस में, तब आपके कार्बन जो है कि बाहर जाते हैं, पानी बाहर निकलता है। अब जरूरी नहीं कि पानी ही पूछेंगे, एग्जाम में कार्बन भी आ सकता है, एग्जाम में कार्बन भी आ सकता है, एग्जाम में कार्बन भी आ सकता है कि भाई अगर हमने इसको सॉल्व किया हमको मिल गया 342 ग्राम शुगर में हमको 198 ग्राम पानी मिल रहा है, तो बताओ कि 71.1, 17.1 ग्राम में कितना पानी मिलेगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करो आंसर आ जाएगा। समझा क्या चेयरिंग का कंसेप्ट हर एक बच्चे को समझ में आ गया? कोई दिक्कत, कोई डाउट किसी को भी कहीं पर भी? अब लास्ट कंसेप्ट इस चैप्टर के अंदर मैं बताने वाला हूँ, जो है इंटर हेलोजन कंपाउंड, जो है इंटर हेलोजन कंपाउंड। सर इसके अलावा तो ये चैप्टर बहुत बड़ा है सर, तो आप ये कैसे बोल सकते हो कि लास्ट कंपोनेंट है? मैं फिर से बता रहा हूँ, मैं इस चैप्टर में क्या सिखा रहा हूँ आपको वो नहीं समझ में आ रहा है। मैं इस चैप्टर में आपको सिखा रहा हूँ कि भाई एक्चुअल में कौन सी चीजें आपको पता होनी चाहिए जो बुक में नहीं दी गई सही से। क्या ये आपको न्यूमेरिकल बुक में दिया है? कोई बताएगा मुझे? कोई बताएगा मुझे क्या न्यूमेरिकल बुक में दिया है? नहीं दिया है बच्चा, बट सर एग्जाम में आएगा, बिल्कुल आएगा। अब समझ में आ रहा है जो अब मैं बताने जा रहा हूँ, बहुत खास, बहुत ज्यादा खास। क्या है सर? इंटर हेलोजन कंपाउंड। ध्यान से देखो जरा यहाँ पर, inter halogen compound. इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज है ना वो है आपके लिए हाइब्रिडाइजेशन। क्या है बच्चा? हाइब्रिडाइजेशन। बोलो समझ में आ रहा है? बोलो समझा मैंने क्या बोला? हाइब्रिडाइजेशन। सर ये हाइब्रिडाइजेशन क्या, क्या होता है? जैसे एग्जाम में क्वेश्चन आ गया कि एक्स एक्स डैश के लिए कौन सा हाइब्रिडाइजेशन यूज होता है। मैं एक समझाऊंगा, उसके बेस पे आप सब कर लोगे, बस आपको थोड़ा सा दिमाग चलाना रहेगा, ठीक है। दिमाग चलाओ, आंसर बताना, ये वाली हालत रहेगी। देखो मैंने बोला आपको क्लोरीन है, जैसे क्लोरीन का नंबर 17 होता है, लिखते कैसे है? लिखते कैसे है? Neon one S two, two S two, two P six, one S two, two S two, two P six, three S two, three P five, दस दो बारह पांच सत्रह। अब इसको हमने क्या किया, ये मेरा थ्री एस हो गया, ये मेरे पास थ्री पी है और ये मेरे पास थ्री डी आ जाएगा। समझा? समझा? अब देखो यहां पर, अब देखो बच्चे थ्री एस थ्री पी, दिमाग चलाओ आंसर पाओ। सर थ्री एस में दो इलेक्ट्रॉन, यस, थ्री पी में पांच है, एक दो तीन चार पांच। तो बताओ कितने अनपेयर्ड बच गए? एक ही अनपेयर्ड बचा, एक ही अनपेयर्ड बचा, एक ही अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बचा हुआ है। अच्छा एक ही अनपेयर्ड बचा है, जी हाँ। तो वो एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जो है यहां पर एक ही बॉन्ड बनाएगा। देखो यहां पर कितना बॉन्ड बन रहा है, एक ही बॉन्ड बन रहा है। मतलब कि सर इसमें एस और पी का ऑर्बिटल यूज हो रहा है बॉन्ड बनाने के लिए। तो हम क्या बोलेंगे, इसके अंदर सिर्फ sp3 hybridisation use हुआ। समझ में आया? अगर मैंने बोला आपको कि चलो अगर मैंने ले लिया एक्स एक्स डैश थ्री, तब क्या होगा सर? तब हम बोलेंगे कि यार इसका एक इलेक्ट्रॉन जो है ना यहां से यहां जंप करेगा और आंसर बन जाएगा एक दो तीन, मतलब यह आंसर बन जाएगा sp3d। समझा? लेकिन आप फिर आप बोलेंगे सर हमारे सिलेबस में ना शायद से एक्स एक्स डैश फाइव भी दिया हुआ है, तो मैं बोलूंगा ऐसी बात है तो कुछ मत करो, ये इलेक्ट्रॉन भी जंप करा दो यहां पर। जैसे वो यहां पे जंप करेगा तो आंसर आएगा sp3d2। क्या आएगा बच्चे? sp3d2। क्या बोलेंगे? sp3d2। समझ में आया? एकदम बढ़िया समझ में आया sir. Next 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 sir, एक और बंदा बनता है एक्स एक्स डैश फाइव। तब मैं बोलूंगा एक लास्ट ऑप्शन है हमारे पास, इसको भी शिफ्ट कराओ, इसको भी शिफ्ट कराओ, यहां से यहां भेज दो। मतलब हमारा राइट आंसर जो होने वाला है एकदम एट द एंड S P three D three. This will be the final answer and this will be the end of the synopsis, a quick synopsis of element of group number 16, 17, 18. दो स्लाइड के अंदर बढ़िया तरीके से एकदम, मतलब बोलते हैं ना कि वसूल वाला एकदम। आप देख सकते हो, आपको देख के लगेगा कि सर ये स्लाइड नहीं है, ये हमारे जिगर का टुकड़ा है, इसको चिपका लो सीने से। समझ रहे कि नहीं, समझ रहे कि नहीं समझ रहे हैं? यस और नो? यस। तो देख लो जरा फटाफट, जरा देख लो एक बार, गो थ्रू कर लो ये कंसेप्ट और ये कंसेप्ट, एक क्विक रिवीजन जैसा आपको आना चाहिए पूरा। बाकी चैप्टर तो पढ़ना ही है, चैप्टर पढ़ना, ये वो चीज बताया मैंने जो चैप्टर में क्लियरली नहीं मेंशन किया हुआ है। क्लियर है? Are you ready for the MCQ? जल्दी से चैट बॉक्स में बोलो यस सर, चैट बॉक्स में बोलो भाई, क्योंकि शुरू होने वाला है। चैट बॉक्स में बोलो आर यू रेडी, टणंग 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 टणंग, जल्दी बोलो बच्चा। शेप एंड ज्योमेट्री सब बुक में दिया है रे बच्चा, ये भगवान मैं क्या सिखा रहा हूं इस चैप्टर में, जो एग्जाम में आता है इंपॉर्टेंट है, लेकिन तुमको पता नहीं है, तुम बुक में पढ़ते हो तुमको मालूम नहीं है, बुक में कहीं पर भी ये हाइब्रिडेशन मेंशन ही नहीं किया है। जाके उठा लो बुक, कोई भी उठा लो बुक, आपको क्लियरली मेंशन नहीं किया है, क्लियरली मेंशन नहीं किया है बुक के मतलब ये हाइब्रिडेशन के बारे में कहीं पर भी डायग्राम ये आपको शेप आ, ये मेंशन कहीं पर नहीं किया है। कौन सा न्यूमेरिकल कहीं पर मेंशन नहीं किया है, कहीं पर भी आपको हाइब्रिडेशन मेंशन नहीं, ये नहीं मेंशन किया, ऑक्सीडेशन, और इसकी वजह से ऑक्सीडेशन ये होता है, ये मेंशन किया है बट थोड़ा ऊपर नीचे है, तो उसका वो मैंने आपको दिखा दिया शॉर्टकट में एकदम। चलो यहां से हम शुरू करते हैं। Most expected question, most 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 expected question चल रहा है। ये क्या चल रहा है भाई, कौन सा सीजन चल रहा है ये इस समय? मोस्ट मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस, यहां से उसकी बौछार यहां, यहां से शुरू हो रही है। एवरीवन गेट रेडी, ये क्विक रिवीजन हो जाएगा आपका एकदम। आपको लगेगा कि सर हाँ सर हमको समझ में आ रहा है। चेयरिंग का क्वेश्चन हमने यहां पर लिया हुआ है, टेंशन मत लो, आपको खुद ही देख के लगेगा कि सर वसूल हो गया एकदम। Which among the following metal halide is weakly in ionic in nature? कौन है जो वीकली आयोनिक होने वाला है? कौन है जो वीकली आयोनिक होने वाला है? मैं सिंपल बोलूंगा, कौन है जो इलेक्ट्रॉन जल्दी लूज कर देगा, वो बताओ पहले। कौन है जो इलेक्ट्रॉन जल्दी लूज करेगा? तो आप बोलेंगे सर आयोडीन जल्दी लूज करता है। जो इलेक्ट्रॉन जल्दी लूज करेगा, साइज बड़ा होता है, वो ज्यादा ऑक्सीडेशन बनाएगा। ज्यादा ऑक्सीडेशन वाले लोग जो है ना आयोनिक कम बनाते हैं। आयोनिक क्या करते हैं बच्चे? कम बनाते हैं। ध्यान देना यहां पर, ये पूरा जो कंसेप्ट मैंने बताया ना वही सब आपको आगे पीछे घूमता घूमता मिलेगा। तो राइट आंसर हो गया number B is the totally correct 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 answer. Next question, Next question, which among the following halogen acid having lowest acidic strength? अभी कराया मैंने, अभी कराया मैंने। क्या होता है बच्चा, आपको पता होना चाहिए। यस, लोवेस्ट एसिडिक स्ट्रेंथ बोला है, लोवेस्ट एसिडिक स्ट्रेंथ बोला है, बोलो बच्चा, लोवेस्ट एसिडिक स्ट्रेंथ बोला है, बोलो। अरे सर लोवेस्ट बोले हो तो फिर एचएफ को मार्क करो, एचएफ को मार्क करो। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग है। देखो एटॉमिक साइज के ऊपर क्वेश्चन आ गया, गारंटी है 99% बच्चे इसमें गलत करने वाले, लिख लो पेपर पर, 99% बच्चे इसमें गलत करेंगे। अब बताओ राइट आंसर क्या होने वाला है, अब पता चलेगा, अब पता चलेगा, अब आएगा मजा, अब आएगा मजा। बोल बच्चे, बोलो, अरे बोलना मेरे भाई, ओ मेरे भाई, अरे बोल मेरे भाई, जल्दी से बोल, यहां पे राइट आंसर क्या है? Yes yes yes, A answer की डी आंसर, ए आंसर की डी आंसर। चलो समझाता हूं मैं आपको। जनरली आपने पढ़ा होगा पीरियड में जो डी ब्लॉक एलिमेंट होता है, डी ब्लॉक एलिमेंट जो आज मैं बताने वाला हूं आपको, science teacher very crazy man फेकोनिक्यूजी, 30 तो हो गया, लेकिन 30 के आगे ना 31, 32, 33 ऐसे आगे आगे जाते हैं। और हमने पढ़ा है कि पीरियड में जब हम आगे बढ़ते हैं ना तो साइज कम होता है। हमको क्या पूछा है, स्मॉलेस्ट साइज बोला है, मतलब डी ब्लॉक में जो एलिमेंट दिया है उसके आगे भी नंबर होते हैं, जिसका नंबर होता है, जिसका नंबर होता है ब्रोमीन का। लेकिन सर क्रिप्टॉन भी तो आ सकता है। क्रिप्टॉन इनर्ट गैस होने की वजह से इसके अंदर क्या होता है बच्चा, क्या होता है, इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन होता है। क्या होता है बोलो, इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन दिखाएगा। क्या दिखाएगा ये, क्या दिखाएगा, इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन दिखाएगा। क्या ये कंसेप्ट क्लियर है एकदम? क्या ये कंसेप्ट क्लियर है? सबको समझा? डी बोलने वाले सही है, बी बोलने वाले, सी बोलने वाले समझ जाओ जरा, समझ जाओ, कंसेप्ट के साथ खेलना है बच्चे अपने को। यस, चलो अगला क्वेश्चन आपके लिए, which of the following is most electronegative? Which of the following is most electronegative? वो कौन सा बंदा है जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, उड़ा दो यार, ऐसे क्वेश्चन को क्यों टाइम वेस्ट करवा रहे हो? सर आपने सामने से बोला था, सामने से बोला क्या था, इलेक्ट्रोनेगेटिव बोले तो डॉन, कौन सा डॉन? ऑक्सीजन। फ्लोरीन के बाद ऑक्सीजन आता है सीधा सीधा, याद रखना। Identify metallic element present in carnallite, ये आपको पूछा गया है, अकरेंस से पूछा गया है। कार्नालाइट में कौन से लोग मिलते हैं, कौन से लोग मिलते हैं, दिमाग चलाओ, आंसर बताओ। कार्नालाइट में कौन से लोग मिलते हैं, कौन से लोग होते हैं जो आपको लग रहा है कि हाँ यार कार्नालाइट में मिलते हैं? कुछ याद है फॉर्मूला आपको? मैं लिख दूं, ऐसा कुछ आपने पढ़ा था कि नहीं कहीं पर? जिंदगी एक सफर है सुहाना, यहां कल क्या हो किसने जाना, ये आपने पढ़ा था कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में शायद से, यहां पर आ चुका है, ये दिखाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है, बस KCl MgCl2, तो मतलब राइट आंसर क्या हो गया, राइट आंसर क्या हो गया, जल्दी बोलो। Yes yes yes, number D, number D, number D, आपकी फरमाइश पर नंबर डी यहां पर करेक्ट होता हुआ, एकदम सही जवाब, एकदम सही जवाब, क्या बात है, क्या बात है। अगला क्वेश्चन आपके फरमाइश पर, ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है, यस ये क्वेश्चन है कि भाई अगर हमने कोल्ड, कोल्ड डाइल्यूट NaOH ले लिया, रिएक्ट विद क्लोरीन, कुछ कुछ याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है? याद दिलाओ, याद आ रही है मुझे, याद आ रही है, कुछ याद आ रहा है? देखो NaOH अगर कोल्ड वर्ड आ गया, उसमें Cl2 मिलाना है, तो आपने अल्डिहाइड में पढ़ा था हैलोफॉर्म रिएक्शन, बिल्कुल सही पढ़ा था, NaCl प्लस NaOCl आएगा। लेकिन अगर ये आप थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग ले लेते हो तो ये बंदा बन जाता है क्या, सोडियम क्लोरेट NaClO3 बन जाता है। तो फिलहाल तो यही बनेगा। तो ये आंसर कहां पे दिख रहा है आपको, ये आंसर कहां दिख रहा है सर? बी वाला दिख रहा है, तो मार्क करो यार, मार्क करो, राइट आंसर है, कोई दिक्कत नहीं है, अरे कोई कंफ्यूजन नहीं है यार, क्या इतना टेंशन ले रहे हो। अगला क्वेश्चन देखो, which among the following compounds is black coloured, which among the following compounds is black coloured solid, black coloured solid at normal temperature. बोलो बच्चे, ब्लैक कलर्ड सॉलिड कौन होता है? ब्लैक कलर्ड सॉलिड क्या होता है? ट्रिक बताऊं आपको मैं, एकदम सिंपल सा। सर हमको ये पता है कि आई वाला सॉलिड होता है, ये हमको पता है, ये पता है कि आई वाला सॉलिड होता है। ब्लैक कलर्ड, अरे बी से ब्लैक याद रखने का, बी से ब्लैक याद रख, बी से ब्लैक याद रख, मतलब सर बच्चा आई वाला तो ब्लैक होता ही है, लेकिन यहां पर बी से ब्लैक याद रखने का मतलब बी आर वाले को मार्क करना है, एकदम सही। नंबर बी, बी से ब्लैक फॉर ब्लैक कलर्ड। समझा? समझा क्या बोला मैंने? कोई डाउट कहीं पर भी, किसी को भी कोई कंफ्यूजन? अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, आपकी फरमाइश पर, जल्दी बोलो, what will be the right answer, what will be the right answer, which pair of the element from the following is not present in fluorapatite. Fluorapatite का फॉर्मूला मुझे ऐसा लग रहा है कि एकदम याद है यार, पता नहीं क्यों ऐसी फीलिंग आ रही है मुझे, क्यों सर? खुद से पूछो, अकरेंस, अकरेंस, अकरेंस का खेल है भाई। कैफ two, C A thrice, P O four twice, ऐसा कुछ लेते थे? हाँ सर ऐसा तो लेते थे। क्या यही फॉर्मूला था? यस सर, कुछ कुछ तो लग रहा है यही फॉर्मूला था। मतलब इसमें कौन सा एलिमेंट नहीं दिख रहा है? फास्फोरस और फ्लोरीन दिख रहा है, ऑक्सीजन भी दिख रहा है, कैल्शियम भी दिख रहा है, मैग्नीशियम और सल्फर दिखाई नहीं दे रहे, दूर दूर तक दिखाई नहीं दे रहे हैं। राइट मार्क कर दो नंबर ए, दूर दूर तक दिखाई नहीं दे रहे हैं। समझ में आया? अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, which among the following element does exhibit anomalous behaviour with its group? कौन वो बंदा है जो अपने ग्रुप में एनामोलस बिहेवियर दिखाता है? एनामोलस कौन दिखाता है भाई? डॉन। कौन दिखाता है? डॉन दिखाता है, डॉन। समझा? डॉन कौन है? ऑक्सीजन। अरे डॉन इसलिए क्योंकि उसके बिना जिंदगी नहीं है, समझेगी नहीं? ये जो मिली तुमको उधार की जिंदगी ऑक्सीजन की देन है। Thank you बोलेगा उसको रोज। आगे चलो जरा, Identify the element having lowest ionization enthalpy. Lowest ionization enthalpy from the following. नीचे दिए गए ऑप्शन में से किसका आयोनाइजेशन एंथैल्पी एकदम कम होता है? मतलब किसका है जिसका आपको लग रहा है कि यार इलेक्ट्रॉन जल्दी निकल जाएगा, चुटकियों में निकल जाएगा। दिमाग चलाओ आंसर बताओ, दिमाग चलाओ आंसर बताओ, दिमाग चलाओ आंसर बताओ, जल्दी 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 जल्दी। इधर भी लोग फंसेंगे, ये मोस्ट एक्सपेक्टेड वाले क्वेश्चन में आ सकता है। देखो होता क्या है, मैं बताता हूं। हमने एलिमेंट पढ़ा हुआ है, सोडियम से चालू करता हूं मैं। ये हमारा एलिमेंट होता है। अब हमको दिया है फॉस्फोरस 15 नंबर, 16 नंबर, 17 नंबर, 18 नंबर। मुझे पता है कि आगे जाने पे साइज छोटा होता है, मतलब बाय डिफॉल्ट ये दोनों तो नहीं आएंगे क्योंकि साइज छोटा है इनका। अब बचा 15 16 जो कि जल्दी इलेक्ट्रॉन निकालने के फिराक में है, ये दोनों जल्दी इलेक्ट्रॉन निकालेंगे। इसका साइज क्या हो गया? छोटा। इसका साइज क्या हो गया? बड़ा। तो बड़ा वाला जल्दी इलेक्ट्रॉन निकालेगा, ऐसा हमने पढ़ा था। लेकिन कहानी में एक ट्विस्ट आ जाता है, क्या? कि फॉस्फोरस बोलेगा भाई मैं 15 नंबर हूं, तो मैं जो है कि one S two, two S two, two P six, three S two, three P three लेके चलता हूं, जबकि सल्फर जो है 16 नंबर है, one S two, two S two, two P six, three S two, three P four लेके चलता है। ये 4 इलेक्ट्रॉन अनस्टेबल, ये 3 इलेक्ट्रॉन स्टेबल, तो जो अनस्टेबल वो जल्दी इलेक्ट्रॉन निकालेगा। मतलब लोवेस्ट बोला तो सल्फर को एकदम हाई प्रायोरिटी पे आप रख सकते हो। समझ में आया? सल्फर को एकदम हाई प्रायोरिटी पे आप रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। जो बच्चा बोल रहा है फॉस्फोरस लोवेस्ट बोला, एक मिनट को जरा देखने दो मुझे, हाँ बराबर, लोवेस्ट आयोनाइजेशन एंथैल्पी बोला है। कौन जल्दी इलेक्ट्रॉन निकालेगा? फॉस्फोरस नहीं आ सकता बच्चा, क्योंकि फॉस्फोरस स्टेबल है तो वो नहीं निकालेगा। आप समझ रहे हैं, वो नहीं निकालेगा। सर ये लोग क्यों नहीं निकालेंगे, ये लोग भी तो अनस्टेबल है, बिकॉज ये लोग का साइज छोटा है तो ये लोग का इलेक्ट्रॉन बहुत ज्यादा अट्रैक्शन दिखा रहा है। तो बचा कौन? एक ही बंदा बचा, नंबर बी। यस, समझ में आया? समझ में आया मैंने क्या बोला? कोई दिक्कत किसी को भी कहीं पर भी? अरे कोई कंफ्यूजन है क्या मेरे भाई? अगला क्वेश्चन तो देख जरा, अगला क्वेश्चन तो जरा देख। अगला क्वेश्चन क्या है सर? अगला क्वेश्चन क्या है? Which among the following compound contains highest number of chlorine atom in the single molecule? Oh my god, what is this? ऐसा क्वेश्चन मैं आपको बोल रहा था कि क्लोरीन एटम करके पूछा जा सकता है, तभी आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि सर ये क्या पूछा जा रहा है। देखो आ गया वैसा क्वेश्चन, आ गया ऐसा क्वेश्चन, बताओ है कि नहीं मजेदार? एकदम है कि नहीं मजेदार? Phosgene, phosphine, tear gas, mustard gas. Mustard में तो दो सीएल होते हैं, टीयर वाले में, आ, टीयर वाले में तीन होते थे, सीएल थ्री एनओ टू वाला याद है कि नहीं? और फॉस्फीन वाले में दो, फॉस्फीन तो पता ही नहीं, फॉस्फीन तो पीएच थ्री होता है। मतलब राइट आंसर हो गया हमारा number number C, number number C correct, number number C correct. Formula लिख दूं मैं, तीन CL, that is the correct answer. समझा? समझा? कोई डाउट? अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, जिसकी हमें तलाश थी वो तलाश यहां पर पूरी होती हुई। शेयरिंग वाला क्वेश्चन आपके नजरों के सामने। यस, ये लो बच्चे, आपके नजरों के सामने, आपके नजरों के सामने ये सवाल हाजिर है। क्वेश्चन पढ़ो, आंसर दो। क्या पूछा है? What is the quantity of dehydrated water, मतलब चैरिंग प्रोसेस ऑफ व्हेन 3.2 है वो, थ्री माइनस थर्टी फोर मत समझना, ये 3.2 है, ठीक है, कंफ्यूज मत होना। ये क्या लिखा है बच्चा? 3.2 लिखा हुआ है। यस यस यस, नहीं 3.2 नहीं, 34.2 लिखा है, sorry, 34.2 gram cane sugar is treated with concentrated H2SO4 under normal condition. बताओ बताओ बताओ, what is the quantity of hydrated water? पानी का अमाउंट कितना होगा? क्या ग्राम में पूछ रहा है कि मोल में पूछ रहा है? इधर फॉर्मूला देखने का, इधर फॉर्मूला देखने का, दिमाग चलाने का। चलो दिखाते हैं, चलो दिखाते हैं। इधर देखो, C twelve H twenty two O eleven को अगर मैंने स्ट्रांगली हीट कर दिया तब ये भाई साहब हमको पता है ये 342 ग्राम होते हैं, जिसमें से 12 कार्बन प्लस 11 एच टू ओ बनते हैं। ये मैंने पीछे सॉल्व कराया था, 11 इंटू एटीन कितना आया था भाई? 198 आया था सर, तो 198 ग्राम आ गया। मतलब 342 पे, 342 पे 198 ग्राम पानी आ रहा है। तो ये आपसे पूछ रहे हैं कि चलो बताओ 42.34 क्या है, 34.2 ग्राम में कितना पानी आएगा, ऐसा क्वेश्चन है। सर ये तो मैं उड़ा दूंगा, गारंटी मैं उड़ा दूंगा सर। मैंने बोला कैसे? बस उड़ा दूंगा, बस पूछो मत सर। आप इसको कट करेंगे 10 आ गया, डिवाइड किया 19.8 ले लो सर। आंसर क्या आ गया भाई जरा बोलो। सर आंसर मेरा ए आया, ए आया बच्चा, तो सी बी क्यों कर रहा था फिर इसके पहले? आंसर जब ए आ रहा है तो इसके पहले सी और बी क्यों कर रहा था सर? तभी मेरा कंसेप्ट क्लियर नहीं था, अब क्लियर कर, अब क्लियर कर तेरा concept. Which of the following conversion is carried out by using charcoal catalyst? वाह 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 वाह, चारकोल कैटलिस्ट की मदद से कौन सा होता है भाई? इसमें से, इसमें से कौन सा बंदा है जो चारकोल कैटलिस्ट की मदद से होता है? एडिशन रिएक्शन। ये दोनों चारकोल हो नहीं सकते क्योंकि ये दोनों डिकम्पोजिशन दिखा रहे हैं। मीचा, मिला ये दोनों, ये दोनों में से कोई एक चारकोल होगा, लेकिन जो नीचे वाला है ना वो वी टू ओ फाइव के प्रेजेंस में होता है, फॉर योर काइंड इंफॉर्मेशन। तो बचा कौन? एक बंदा बचा जिसका राइट आंसर रहेगा नंबर सी। ये है चारकोल के प्रेजेंस में होने वाला रिएक्शन, दिमाग में सेट कर लो। ये वी टू ओ फाइव के प्रेजेंस में होने वाला रिएक्शन ये भी एग्जाम में आ सकता है, ये भी एग्जाम में आ सकता है, इस बार के पेपर में ये आ सकता है आपके लिए। Which of the following interhalogen compound is not obtained by action of, मतलब वो बनाया ही नहीं जा सकता, मतलब बना ही नहीं सकते हम, कुछ भी कर लो। Action of fluorine with bromine, हम कितना भी हाथ पैर मार ले वो बनेगा ही नहीं, वो बनेगा ही नहीं। बोलो कौन है वो, कौन है वो, कौन है वो, कहां से है आया? इधर देख बच्चे, I F seven को छोड़ के और कोई एक्स एक्स सेवन बनाता नहीं है। मतलब अगर डॉन की बात करेंगे I F seven, बाकी कोई F C L B R ये सब नहीं बनाते हैं सेवन तक, इतना हाईएस्ट ऑक्सीडेशन नहीं दिखाते हैं। चलो, तो इस तरह से हमारा जो पी ब्लॉक चैप्टर था, मतलब elements of group number 16, 17, 18 हमारा ऑफिशियली यहां पर खत्म हो गया। ठीक है, एक क्विक सिनॉप्सिस जिसको बोलते हैं, एक क्विक रिवीजन जिसको हम बोल सकते हैं, वो यहां पर आपको देखने के लिए मिल रहा है मजेदार तरीके से, एकदम धमाकेदार तरीके से, है कि नहीं? यस और नो? यस यस सर। चलो अब हम लेने वाले हैं एक नया कंटेंट जिसका नाम है transition and inner transition elements. Transition and inner transition element, एक और जबरदस्त चैप्टर की शुरुआत।
बहुत जबरदस्त, बहुत जबरदस्त। आप देखो तो सही, और जैसा पढ़ा रहा हूं ना बस वैसा ही दिमाग में सेट कर लेना, आपको आगे कुछ भटकना ही नहीं पड़ेगा, आपको जिंदगी बड़ी आसान लगने लगे, सब, सब समझ में आ गया एकदम। इस बात का ध्यान देना। क्वेश्चन और रखा है बच्चे, टेंशन मत ले। सबसे पहला क्वेश्चन है सर डी ब्लॉक या ट्रांजिशन एलिमेंट क्या होता है? ट्रांजिशन एलिमेंट किसमें आते हैं? तो हम बोलेंगे ट्रांजिशन एलिमेंट जो होते हैं ना वो एक्चुअल में डी ब्लॉक एलिमेंट माने जाते हैं। और डी ब्लॉक कौन से होते हैं? जिनका last electron enters to N minus one D subshell. ठीक है, लास्ट इलेक्ट्रॉन कहां जाता है बच्चे? N minus one D subshell में जाता है। फिर क्वेश्चन आता है कि सर ये जो एन माइनस वन डी आप जो बोल रहे हो, क्या हो रहा है भाई? हाँ ठीक है, एन माइनस वन डी जो आप बोल रहे हो, ये एन माइनस वन डी तो चलो समझ में आ गया, लेकिन ये ट्रांजिशन क्या होता है? ट्रांजिशन किसको बोलते हैं? तो जो ट्रांजिशन का मतलब होता है ना, इसका मतलब होता है incompletely filled d orbital. Incompletely filled d orbital को हम बोलते हैं ट्रांजिशन एलिमेंट। तो अगर मैं आपको बोलूं कि सर फिर नॉन ट्रांजिशन कौन से होंगे, नॉन ट्रांजिशन कौन से होंगे, तो कोई ऐसा भी होगा जो नॉन ट्रांजिशन है, yes, completely filled d orbital, specially zinc, H G, cadmium. ये क्यों लिख रहा हूं? क्योंकि इसमें से चांसेस बहुत ज्यादा आने के, इन तीनों में से छपेगा पेपर में, गारंटीड क्वेश्चन है। अगर ऐसा कुछ आया तो इसमें से आएगा। नेक्स्ट देखते चलो, देखते चलो, कंसेप्ट खत्म होता जाएगा आपका धीरे धीरे। फिर हम बात करेंगे कि सर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, या फिर पहले बात करेंगे इलेक्ट्रॉन एलिमेंट कौन से होते हैं, तो कितने सीरीज होते हैं बेसिकली। तो ट्रांजिशन एलिमेंट के अंदर ना अलग-अलग सीरीज पाई जाती है। या पहले ये देख लेते हैं कि कौन से पोजीशन ऑफ डी ब्लॉक क्या होता है। ध्यान दे बच्चे, पोजीशन ऑफ डी ब्लॉक कहां पर होता है? तो between S and P, between S and P orbital होगा। पहला condition between S and P होगा, सही बात है, यस सर। दूसरा ग्रुप 3 से 12 होगा और पीरियड चार से सात होगा, जो काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, देख लो, जो काफी इंपॉर्टेंट है समझना। क्या ये कंसेप्ट एकदम क्लियर है सबको? क्या ये कंसेप्ट एकदम क्लियर है? कोई डाउट हो रहा है किसी को तो बोलना, कोई कंफ्यूजन है किसी को तो बोल दो। यहां तक एकदम क्लियर है सब कुछ? यस सर। अब आने वाले कि एक्चुअल में एलिमेंट कौन कौन से हैं, एलिमेंट कौन से वो तो बताओ। यहां देख बच्चे, जो एलिमेंट्स हमको पढ़ना है एंट्रेंस के लिए वो पढ़ना है थ्री डी सीरीज के एलिमेंट है सब। कौन से एलिमेंट है? थ्री डी सीरीज, जिसको हम बोलेंगे फोर्थ पीरियड में आते हैं, सीरीज थ्री डी पीरियड फोर्थ। क्या बोलेंगे इनको? क्या बोलेंगे? Science teacher very crazy man फेकोनी, फिर नीचे बोलने का क्यों जी। ये एलिमेंट एकदम याद कर लो अच्छे से। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया क्या बोला मैंने? कोई दिक्कत, कोई डाउट? क्या ये कंसेप्ट यहां तक क्लियर है बच्चा? दो पेज में पूरा चैप्टर करवाऊंगा, बस तू ध्यान से देख एकदम। ट्राई करूंगा मैक्सिमम कंसेप्ट लेने का, बढ़िया कंसेप्ट लेने का, ताकि तेरे को कोई दिक्कत ना आए ज्यादा। समझे कि नहीं समझे? यस चलेगा। जो बच्चा चैप्टर को नहीं समझा आज तक, टेस्ट ट्रस्ट कर ले, ये लेक्चर भी तू देख लिया ना, तेरे को लगेगा यार क्या बात है, ये तो मजा ही आ गया एकदम। सीक्वेंस में याद करना जरूरी है क्या? बिल्कुल जरूरी है, तभी तो आपको एटॉमिक नंबर और ये सब चीजें पता चलेंगी। ये समझा बच्चा? यस सर। अब हम बात करेंगे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अब टेबल दोबारा नहीं बताऊंगा क्योंकि टेबल आप सीख चुके हो। तो अब हम बात करेंगे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ एलिमेंट, और उसी के बेस पे आपका डी ब्लॉक आगे बढ़ता है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जिसमें आएगा science teacher very crazy man फेकोनी क्यू जी। Science teacher very crazy man फेकोनी क्यू जी। अब देख बच्चे यहां पर, अब हम क्या करने वाले हैं सर, अब यहां से सिलसिला शुरू होने वाला है पूरा कंप्लीट इंफॉर्मेशन का। पूरा चैप्टर इसी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के ऊपर टिका हुआ है और आपका इंतजार कर रहा है। ये समझ लो कि तुम आओगे, मेरे स्टूडेंट्स आएंगे, मुझे पढ़कर ले जाएंगे, है कि नहीं? वैसी हालत है। चलो देख लो, बोलो क्या होने वाला है। यहां पर आएगा आर्गन, Three D one four S, four S two, argon three D two four S two. कैसे आ रहा है सर ये सब? सिंपल है, इसका नंबर होता है 21, तो 18 2 20 1 21, इस तरह से देखने का। 18 इसका होता है, फिर ये दो जोड़ने का 20 और ये 21। पैटर्न बड़ा सिंपल है कि थ्री डी फोर एस के रूप में लिखने का इसको। सर फोर एस आगे लिखा तो चलेगा, हाँ वो भी चल जाएगा। Three D three four S two. अब क्रोमियम के केस में चीजें बदल जाती हैं। ये बोलता है कि मैं थ्री डी फाइव बन जाऊंगा, ये फोर एस वन बन जाएगा। मतलब ये वो बंदा है जो एकदम अलग नेचर दिखा रहा है, अलग ही भौकाल है इसका। देख रहे हो कि नहीं क्रोमियम का? देख रहे हो कि नहीं देख रहे हो? यस विनोद देख रहा है, क्रोमियम अलग नेचर दिखा रहा है, देख रहा है कि नहीं देख रहा है? बस वही हालत है यहां पर, समझा? यस, समझ में आया? क्लियर है एकदम? चलो next next next, argon three D five four S two, argon three D six four S two, argon three D seven four S two, argon three D eight four S two, argon three D ten four S one. ये कौन सा बंदा है सर? ये कॉपर वाला बंदा है जो अलग नेचर दिखा रहा है। ये कॉपर वाला बंदा है जो अलग नेचर दिखा रहा है। समझ में आया? समझ में आया? Yes. Next next next, three D ten four S two. क्या ये कंसेप्ट क्लियर है एकदम? सर ये कंसेप्ट नहीं है, ये तो एकदम जलता हुआ बोलते ना, क्या बोल सकते हैं, जलजला था जो हमारे दिमाग में एकदम आ गया, एकदम बस गया, एकदम फुल दिमाग में छप गया एकदम। क्या बोलती पब्लिक, है कि नहीं? अरे यस और नो, क्लियर है ना? यस सर। आप क्या लेने वाले हैं? अब लेंगे ऑक्सीडेशन इसका निकालने का। क्या निकालने का? प्यारा प्यारा ऑक्सीडेशन निकालना है। ये हो गया ऑक्सीडेशन निकालो। कैसे निकालेंगे भाई ऑक्सीडेशन? शुरुआत एस वाले से करने का। कहां से? एस वाले से। मतलब ये भाई साहब बोलेंगे कि मैं बन गया प्लस टू पहले आएगा, फिर एक इलेक्ट्रॉन डी का भी चला गया तो plus one plus two plus three आ गया। फिर से देख बच्चा, फिर से देख जरा, पहले क्या करेंगे, पहले क्या करेंगे, पहले आप एस में से एक निकालेंगे, दो निकालेंगे तो प्लस टू हो गया, फिर डी में से भी एक निकाला तो प्लस टू पहले था, फिर डी में से भी एक निकल गया, मतलब plus two plus one plus three हो गया। समझ में आया? समझ में आया? कोई दिक्कत, कोई डाउट, किसी को भी, कहीं पर भी, यस और नो? आप क्या करेंगे सर? अरे यही चीज तो रिपीट करना है।
प्लस टू, फिर यहां से दो निकल गया, दो मतलब एक और निकालो, प्लस थ्री प्लस फोर। समझा नहीं समझ रहा है? देखिए यहां पर यही कंसेप्ट के साथ खेलना है अपने को, जो ये कंसेप्ट समझ गया ना उसके लिए तो चीजें आसान हो जाएंगी। ये थ्री डी है, ये तेरे पास फोर एस है, यहां से दो निकल गया प्लस टू बन गया। मान के चलो कि डी में ऐसे तीन इलेक्ट्रॉन है, जैसे कि यहां पे दिख रहा है डी में तीन इलेक्ट्रॉन, तो पहले तुम ये निकालोगे तो क्या बन जाएगा, प्लस टू पहले से था, प्लस एक और ऐड हो गया प्लस थ्री, एक और निकाला तो प्लस फोर हो गया, फिर एक और निकाला तो प्लस फाइव हो गया। समझा? समझा? कोई दिक्कत, कोई डाउट? रितेश दिमाग में गया कि नहीं गया बच्चा? आप बता जरा, आप बता जरा, दिमाग में गया कि नहीं गया? तो मतलब मेरा जो राइट आंसर है यहां पर, मेरा जो राइट राइट आंसर है वो ये है। फिर plus two plus three plus four plus five. समझ में आया क्या? ये बात समझ में आई? एक एक चीज दिमाग की नसों में छा रही है बढ़िया तरीके से, कोई दिक्कत नहीं है सर, बिंदास आगे बढ़ो, कोई कंफ्यूजन नहीं। अगला कंटेंट देख बच्चा, अगला पूछा जाएगा कि भाई three D five four S one, तो आप यहां पर जो क्रोमियम है ना उसके टू प्लस से लेना इलेक्ट्रॉन। जनरली जो अभी नया सिलेबस आया है और या कुछ जगह पे दिया भी आपको, हालांकि फोर एस वन दिया है, लेकिन इनको ना ग्राउंड स्टेट में लेके जाने का। ग्राउंड स्टेट का मतलब, ग्राउंड स्टेट मतलब इस तरह से ऐसे लेके सोचने का, यहां से दो चला गया, समझा क्या? और फिर उसके बाद यहां से क्या करने का, जितने अनपेड बचेंगे उसके हिसाब से आगे ऐड कर देने का। क्लियर है? तो मतलब सर आप बोलना चाह रहे हो कि ये प्लस टू, देखो प्लस टू, फिर एक जाएगा plus three, plus four, plus five, plus six तक जाएंगे। समझ में आया? समझ में आया? समझ में आया? मैंगनीज प्लस टू से लेके प्लस सेवन तक जाएगा, बिकॉज पांच पूरा ले लेंगे। Plus two, plus three, plus four, plus five, plus six, plus seven. Highest, highest oxidation दिखाने वाला बंदा। डी में पूछा जाता है कि एमएन का ऑक्सीडेशन कितना है या डी में कितने से कितना जाता है, तो भाई आप टिक मार्क करके आएंगे plus two two plus seven. Fe का देखो यहां से, अब यहां से कहानी में ट्विस्ट आने वाला है। एफई क्या है सर? ये ले बच्चे, एफई का नंबर 26, एफई का नंबर 26, three D six four S two, S में से दो चला गया, थ्री डी में छह बचा, एक दो तीन चार पांच छह, ये पेयर्ड है, ये कभी नहीं निकलेगा, तो कौन निकलेंगे? एक दो तीन चार बंदे निकलेंगे सिर्फ। निकलने वाले बंदे कितने हैं? सिर्फ और सिर्फ चार। मतलब सर आप बोलना चाह रहे हो कि यहां पर आंसर आएगा प्लस टू, फिर plus three, plus four, plus five, plus six, ऐसा। जी हां, दो यहां से चार यहां से निकलेंगे। समझ में आया? समझ में आया? यस यस यस। थोड़ा फास्ट में लूं? अरे ये तो बहुत अच्छी बात है यार, मेरे लिए तो सोने पे सुहागा हो गया, बोलते ना, मजा आ गया मेरे को तो। और फास्ट में लेना तो ये ले बच्चे, plus two, plus three, plus four, इसको प्लस वन प्लस टू दोनों लेने का, ये दोनों दिखाता है। कुछ बोलते हैं ना कि यहाँ पे एक्सेप्शन कैसे गया, प्लस टू वाला प्लस वन वाला दोनों दिखाएगा, और जिंक सिर्फ और सिर्फ प्लस टू दिखाएगा। बोलो समझा? बोलो समझा क्या? यहां पर बैठा हर एक बच्चा एकदम क्लियर है सर, कॉन्सेप्ट में कोई शिकायत नहीं सर, कोई भी शिकायत नहीं है, बिंदास। अरे कोई डाउट ही नहीं है कॉन्सेप्ट में। बोलो समझ में आया? यस और नो? फुल मजेदार, फुल मजेदार, फुल मजेदार। देख लो, देख लो, मिला क्या आंसर? मजा आया? चलो अब जरा देखो, अब यहीं पर थोड़ा सा कंसेप्ट समझना है आपको। अगर हमको पूछ दिया स्टेबिलिटी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन, स्टेबिलिटी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आ गया, तब हम क्या करेंगे? स्टेबिलिटी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आ गया, या फिर आ गया कलरलेस से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन। देखो पहले अगर स्टेबिलिटी से रिलेटेड कुछ आ गया तब एग्जैक्टली हम क्या करने वाले हैं। देखो पहले, अरे ये क्या हो गया भाई, देखो जरा, अगर स्टेबिलिटी से रिलेटेड कुछ आ गया बच्चा, तब आपके दिमाग में क्या करना है। इधर देखो, जैसे क्वेश्चन आ सकता है Fe3+ ज्यादा स्टेबल है कंपेयर टू Fe2+, या which of the following is most stable, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, तो आप स्टेबिलिटी के बारे में बस सुन के रखो। स्टेबिलिटी कब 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 होती है सर? जब हाफ फील्ड होगा या जब फुल फील्ड होगा, जिसको हम कंप्लीटली फील्ड बोलते हैं, या कभी-कभी जब वो इनर्ट गैस बनते हैं, मतलब जीरो के आसपास होता है, बहुत रेयर केस में रहेगा, बट ये दोनों केस पे आपको जनरली स्टेबिलिटी मिलती है। तो अगर आप बोलेंगे कि सर Fe3+ क्या है इस समय, तो Fe3+ को अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो ये आर्गन थ्री डी फाइव ही बनाता है और इसी वजह से ये बहुत बढ़िया स्टेबल हो जाता है। बोलो समझ में आया? बहुत बढ़िया स्टेबल हो जाता है बच्चा। क्या ये कंसेप्ट क्लियर हुआ? क्या ये कंसेप्ट क्लियर हुआ? बोलो यस यस यस। कोई डाउट कहीं पर भी, किसी को भी कोई कंफ्यूजन? पिक्चर क्लियर है? अब आता है इसके बाद कलर के बारे में इंफॉर्मेशन।
कलर सर क्या है? तो अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन किसी के पास है, अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन किसी के पास है तो वो बोलेगा कलर्ड, क्या बन जाएगा? कलर्ड। और किसी के पास अगर पेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तब वो भाई साहब बनाएंगे कलरलेस। क्या बनाएंगे? कलरलेस बनाएंगे। क्या ये बात क्लियर है? एकदम क्लियर हो रहा है सब कुछ? यस और नो? फिर आता है मैग्नेटिक मोमेंट। फिर क्या आता है बच्चा? नया कंसेप्ट मैग्नेटिक मोमेंट, जिसको हम म्यू से दिखाते हैं, mu equal to N N plus two square bracket के अंदर बी एम, इसका यूनिट होता है Bohr's magneton is the unit. Sir निकालते कैसे हैं? अरे निकालते कैसे वो तो नहीं बताया आपने। देखो यहां पर जैसे कोई भी एलिमेंट ले लो, अगर उसका आपको एन मिल गया, एन मतलब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मिल गया, तो आप इस बंदे को निकाल सकते हैं, आप इस बंदे को बड़े आसानी से निकाल सकते हैं। ये जो पेज दिख रहा है डी ब्लॉक का, तुम्हें नहीं लग रहा कि ये पेज नहीं है मेरे भाई, पेज नहीं है, वरदान है, वरदान। देखो एक पेज में सब कुछ बढ़िया से चमचमाता हुआ, एक पेज में सब कुछ बढ़िया से चमचमाता हुआ पूरा दिख रहा है आपको। मैक्सिमम कंसेप्ट मतलब जो आपको डी ब्लॉक में काफी हद तक हेल्प कर देंगे, काफी हद तक हेल्प हो जाएगी आपकी। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? यस? कोई दिक्कत, कोई डाउट कहीं पर भी किसी को भी? बोलो। क्लियर है? एकदम एकदम क्लियर है सर। अब जरा आगे बढ़ते हैं स्लोली स्लोली। अब हम मैग्नेटिक मोमेंट और कलर का एग्जांपल लेके बढ़ेंगे आगे थोड़ा सा। तो अगर मैंने कलर की बात किया है तो कलर के लिए हम बोलेंगे जैसे कि आ गया S C three plus, three plus, S C three plus क्या है? तो हमको इसके लिए क्या करना पड़ेगा, जब भी आप इसको एस सी थ्री प्लस को देखेंगे तो आप क्या करेंगे, पहले स्केडियम को देखो, ये नंबर 21 है, इसको सॉल्व करो, argon three D one four S two बोला है, फिर स्कैडियम थ्री प्लस बोलो। जब तुम इतना करोगे ना तब तुम्हें खुद ही समझ में आएगा कि अरे यार मैं फुकट टेंशन ले रहा हूं। ये देखो ना, थ्री डी जीरो हो गया, फोर एस भी क्या हो गया, जीरो हो गया, मतलब नो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। और नो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन का मतलब होता है कलरलेस। समझा? समझा कैसे करना है?
कोई डाउट किसी को भी कहीं पर भी? यस, कोई कंफ्यूजन? बोलो, क्या ये कंसेप्ट क्लियर है? क्या ये कंसेप्ट क्लियर है? सुमित कुछ भी नहीं आएगा बच्चा, टेंशन मत ले। स्टेबिलिटी का क्वेश्चन तभी निकलेगा जब स्टेबिलिटी रहेगी, अगर स्टेबिलिटी है ही नहीं तो भी स्टेबिलिटी तुम पूछेंगे। सर बताओ A B C D E F में कौन स्टेबल ज्यादा है, ऐसा क्वेश्चन नहीं होता, डोंट वरी। जहां पर स्टेबिलिटी नजर आएगी ना आपको, वही स्टेबिलिटी पूछी जाएगी। Either they will behave as a half filled और, ठीक है, जैसे कि कोई हाफ फील्ड है, कोई फुल फील्ड है, कोई जीरो है, कोई पेयर्ड है, तब आपको स्टेबिलिटी दिखाई देगी। क्लियर है एकदम? चलो अब आते हैं मैग्नेटिक मोमेंट वाला एग्जांपल। ये तो समझ में आ गया होगा आपको अच्छे से। अब ले लो मैग्नेटिक मोमेंट का एग्जांपल। मैग्नेटिक मोमेंट का फॉर्मूला पीछे दिखाया था, यहां पर एग्जांपल ले लेता हूं मैं। जैसे क्वेश्चन आ गया निकल टू प्लस, अब निकल का एक्चुअल नंबर होता है अट्ठाईस, लिखते हैं argon three D eight four S two, two plus बोला है तो निकल टू प्लस में ये भाई साहब बन जाएंगे एक दो तीन चार पांच, इस तरह से बन जाएंगे। मतलब कि एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, मतलब सर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन दो बच रहे हैं। अच्छा, अगर अनपेयर्ड दो बच रहे हैं तो हम क्या करेंगे, हम इन्हीं फॉर्मूले को यूज करके इसको सॉल्व करेंगे। क्या मिल गया, दो, दो प्लस दो, चार दूनी आठ, रूट एट मतलब टू पॉइंट एट नाइन समथिंग आएगा बी एम। बोलो समझ में आया? क्या मैं ये उम्मीद कर लूं कि यार सबको कलर और मैग्नेटिक मोमेंट एकदम छप गया है दिमाग में, उसमें अब कोई दिक्कत नहीं है? बोलो क्लियर है? कोई कंफ्यूजन किसी को भी कहीं पर भी? यस और नो? ये चैप्टर दो से तीन मार्क का, मतलब दो मार्क का भी कई बार आया हुआ है और तीन मार्क का भी आया हुआ है, तो दो मार्क का तीन मार्क का, दो मार्क का तीन मार्क का, दो मार्क का तीन मार्क का, दो मार्क का तीन मार्क, इस तरह से क्वेश्चन इसके बनेंगे। शिफ्ट वाइज चेंज हो सकता है, किसी को तीन मार्क का आ गया चैप्टर, किसी को दो मार्क का आ गया। यस, आगे बढ़े, आगे बढ़े, यस सर, यस सर, आगे बढ़िए। अब इसके अंदर जो है ना थोड़ा सा आपको समझना है, जो एक कंसेप्ट दिया हुआ है आपके बुक में, जिसको हम बोलते हैं, देखो बीच बीच में अगर आप पढ़ेंगे इसके अंदर, मैं आपको बता दूं क्या क्या पढ़ना है इसके अंदर। यूजेस एक जगह दिया हुआ है, बहुत खास है, लाइक टरबाइन कंडेंसर के लिए किसका यूज करते हैं, ठीक है, फिर उसके बाद ब्रास हो गया, स्टेनलेस स्टील हो गया, ठीक है, और बहुत सारे शिप, आ, शिप के लिए जो इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं, पार्ट्स यूज करते हैं, उसमें कौन सा कन-, आ, चीज यूज, यूज होता है, नाइक्रोम, निकल और क्रोमियम से बनता है, तो वो कौन कौन सी चीजों के लिए यूज होता है, ठीक है, वो चीजें पढ़नी बहुत ज्यादा जरूरी है, बहुत ज्यादा जरूरी है। समझ में आया? समझ में आया मैंने क्या बोला? बहुत ज्यादा जरूरी है। तो सर क्या हमको वो एग्जाम्पल्स लर्न कर रहे होंगे? बिल्कुल लर्न कर रहे होंगे।
जो डी ब्लॉक में आपको बढ़िया बढ़िया एग्जाम्पल्स दिया गया है, जैसे कि, अ, एग्जाम्पल के लिए आपको, अ, बोल दिया है कि नाइक्रोम बोल दिया आपने, निकल और क्रोमियम का कॉम्बिनेशन, तो ये याद करना है। या फिर ब्रास बोल दिया आपने, एक सर्टन दो एलिमेंट का कॉम्बिनेशन हो गया, आयरन और क-, अ, कार्बन का कॉम्बिनेशन हो गया। एलॉय के बारे में बात करेंगे, ferrous alloy, non ferrous alloy, ये आपको पढ़ना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा। समझ में आया? समझ में आया? कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है कहीं पर भी, किसी को भी? क्या ये बात एकदम क्लियर है? हर एक बच्चों को एकदम क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करेंगे थोड़ा सा मेटलर्जी के बारे में। जनरली दिक्कत आती है कि सर मेटलर्जी में हम पढ़ें क्या, हमको समझ ही नहीं रहा है मेटलर्जी में हम क्या पढ़ें, मेटलर्जी चैप्टर ही ऐसा है सर। तो मैं आपको बता रहा हूं कि मेटलर्जी में क्या पढ़ के जाना है, कौन सी ऐसी चीज है जो आपको पढ़ के जानी है। यस, समझेगी नहीं मैं क्या बोल रहा हूं? देखो यहां पर, तो अगर आप मेटलर्जी की बात करेंगे तो मेटलर्जी में ना आपको बुक में एक टेबल दिया होगा एंड में, जिसमें सारा टेम्परेचर मेंशन किया हुआ है। जाके देखो, जिसमें टेम्परेचर रेंज मेंशन किया हुआ है, वो अपने को पूरा पढ़ के लेना है, वो पूरा पढ़ के लेना है, क्योंकि अगर आप वो पढ़े रहेंगे तो आपको टेम्परेचर रेंज बताने में बहुत ज्यादा हेल्प होने वाली है। समझे कि नहीं समझे? जैसे एग्जांपल के लिए मैंने बोला कि भाई अगर मुझे लॉस ऑफ मॉइस्चर करना है, अगर मैं कोई भी वात भट्टी मतलब कि जो स्टेनलेस स्टील है अगर वो मैं लिया हूं, उसके अंदर मैं ये गर्मी डाले जा रहा हूं, ये कार्बन डाइऑक्साइड डाले जा रहा हूं, कार्बन मोनोऑक्साइड डाले जा रहा हूं, कार्बन प्लस O2 डाले जा रहा हूं, तो जो उसके अंदर जो ऐश होते हैं उनका जो मॉइस्चर होता है वो किस टेम्परेचर पर जाके उड़ जाता है, ऐसा कौन सा टेम्परेचर है जहां पर वो मॉइस्चर लॉस हो जाता है। तो आप क्या मार्क करेंगे? ब्लैंक रहेंगे आप एकदम। आप बोलेंगे सर मैंने मेटलर्जी तो बहुत पढ़ा लेकिन मुझे पता नहीं सब क्या है, मैंने पढ़ा तो बहुत है मेटलर्जी लेकिन मुझे नहीं पता चल रहा है। टेबल याद कर ले बच्चे, 90% चीजें वहीं से निकलने वाली है। टेबल को घिस के जाओ, क्या बोल रहा हूं, टेबल को घिस के जाओ। तो बोलो पहला टेबल में पॉइंट क्या आएगा? आप बोलेंगे कि यार अगर हमको, अगर हमको लॉस ऑफ मॉइस्चर करना है लगभग 500 केल्विन, कितना बच्चा, 500 केल्विन आपको हीट करना पड़ेगा। कितना हीट करना पड़ेगा? 500 केल्विन हीट करना पड़ेगा। और अगर आपको और का रिडक्शन करना है, बोलो, तब आप बोलेंगे 900 केल्विन हमको क्या चाहिए, टेम्परेचर चाहिए। क्या ये बात समझ में आई? क्या ये बात समझ में आई? पढ़ा दे रहा हूं बच्चे, टेबल पढ़ा दे रहा हूं, तू भी क्या याद रखेगा? कोई डाउट है? यस और नो? अगर हमको डीकंपोजिशन ऑफ लाइम करना हो गया 1200 केल्विन टेम्परेचर। कितना बच्चे? 1200 केल्विन टेम्परेचर, 1200 केल्विन टेम्परेचर। समझ में आया? यस और नो? और अगर हमको रिडक्शन ऊपर वाला ही ले लिया, लेकिन कार्बन की मदद से ले लिया, रिडक्शन ऑफ, चलो और ले लो, लेकिन किसकी मदद से? बाय कार्बन की मदद से, तब यह आता है 1500 केल्विन। कितना आएगा बच्चा? 1500 केल्विन आएगा। क्या ये बात समझ में आई सबको? क्या ये बात समझ में आई? कोई कंफ्यूजन? कहीं पर भी रिएक्शन बैलेंसिंग वैलेंसिंग नहीं आता बच्चा, टेंशन मत ले, रिएक्शन बैलेंसिंग नहीं आएगा, तू एकदम बेफिक्र होकर रह। स्लैग फॉर्मेशन या फ्यूजन बोल सकते हो, या स्लैग फॉर्मेशन बोल सकते हो, 2000 केल्विन। बहुत खास बता रहा हूं मैं इसको, बहुत खास ये कंटेंट है। टेम्परेचर के चांसेस बहुत ज्यादा होंगे, इस बात को ध्यान से सुन लो, ये एकदम अच्छे से समझ लो। टेबल टेम्परेचर वाला एकदम याद करके जाओ, ये टेबल टेम्परेचर वाला बच्चे याद करके जा, समझा? समझा क्या बोल रहा हूं मैं? कोई डाउट किसी को भी कहीं पर भी? अब इसके बाद आपके लिए आने वाला है एक और टेबल दिया हुआ है, एक और टेबल दिया हुआ है, देखो जरा ध्यान से, एक और टेबल दिया हुआ है। सर कौन सा? अरे हमको क्यों नहीं मिल रहा है सर? ये इतने सारे टेबल दिए हैं बुक में, हमको, हमको मिल क्यों नहीं रहा है वो टेबल? कहां है वो टेबल? हमारे नजरों से दूर कैसे, कैसे हमारे नजरों से दूर चला गया? देख बच्चा, टेबल दिया है कि आपको आयरन और उसके मिनरल्स के बारे में, अगर आप सही से टेक्स्ट बुक रीड करेंगे तो आपको ये सब दिखाई देगा टेक्स्ट बुक के अंदर। मैं यहां पर वो चीजें बता रहा हूं जो यहां से निकल जाती हैं, दिमाग में रहती नहीं, और जिसके चांसेस बहुत ज्यादा है आने के। मैं बार-बार बोल रहा हूं, बहुत ज्यादा है आने के, एक्सट्रीम लेवल के चांसेस हैं, समझ लो ये। तो सर अगला जो कंसेप्ट आने वाला है इसके अंदर वो है कि मैं कौन सा एलिमेंट ले रहा हूं और उसमें कौन से मिनरल्स पाए जाते हैं। जैसे कि मैं, मेरे पास जनरली मैं आपको बता दूं कि डी ब्लॉक के अंदर जनरली हमारे पास तीन ही एलिमेंट है, ज्यादा एलिमेंट नहीं है। ऐसा नहीं कि बहुत सारे सर हमारे पास 118 एलिमेंट है, सर 118 एलिमेंट का पढ़ना है क्या? नहीं, सिर्फ तीन एलिमेंट पढ़ना है, आयरन, कॉपर, जिंक। क्या क्या पढ़ना है? आयरन, कॉपर, जिंक। फिर से बता रहा हूं, आयरन, कॉपर, जिंक, ये तीन एलिमेंट ही पढ़ना है। इन तीन एलिमेंट के ही आपको क्वेश्चन निकलेंगे। तो सर अगर ऐसी बात हो तो फिर कौन कौन से यहां पर आने वाले हैं? पहला मैं लेने वाला हूं आयरन। ये आयरन है जिसके अंदर बहुत सारे मिनरल्स रहेंगे, बहुत सारे मिनरल्स रहेंगे। हम एक एक करके देखते हैं मिनरल्स को, बहुत धमाल होने वाला है, एकदम मजा आने वाला है। ये समझ लो कि काफी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट होने जा रहा है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। ये ध्यान ले लो एकदम अच्छे से, ठीक है, एकदम अच्छे से ध्यान दो।
हेमेटाइट जो है ना आपका, वो फर्स्ट है आपका मिनरल्स आयरन के अंदर। कौन सा कंसेप्ट बोल रहा हूं बच्चा? हेमेटाइट। फॉर्मूला क्या होता है? F E two O three. क्या बोलेंगे? F E two O three. क्या बोलेंगे? F E two O three. तो एग्जाम में सर क्या आएगा? एग्जाम में आएगा कि which of the following is a minerals for iron, और चार अलग-अलग ऑप्शन रहेंगे जहां से एक ऑप्शन हेमेटाइट हो सकता है। चार अलग-अलग मतलब तीन अलग-अलग रहेंगे लेकिन एक हेमेटाइट रहेगा, तो बोलेंगे हाँ आयरन का मिनरल होता है ये। समझा? समझा? दूसरा वाला बोलो क्या है? दूसरा वाला क्या है बच्चे, जल्दी बोलो। दूसरा वाला सर सबको पता है मैग्नेटाइट। क्या बोलेंगे सर? फॉर्मूला सेम है क्या? थोड़ा सा changes. F E, F E three, F E three O four, फिर से सुन लो, F E three O four. क्या बोल रहा हूं मैं? F E three O four, ये मेरा होने वाला है मैग्नेटाइट। समझ में आया? समझ में आया? कोई डाउट है किसी को कहीं पर भी? कोई कंफ्यूजन? यस और नो? कोई डाउट? नेक्स्ट क्या है सर? लिमोनाइट। नाम सुना है कि नहीं सुना है? नहीं सर, पहली बार पढ़ रहा हूं मैं ये सब। अरे सर ये सब तो पहली बार पढ़ रहा हूं, बस तू समझ ले तेरा भला होने वाला है। यहां पर अगर मैं ले लेता हूं F E two O three plus three H two O, check करो F E two O three और थ्री एच टू ओ, ये फॉर्मूला है लिमोनाइट का। एग्जाम में आएगा कि भाई लिमोनाइट कहां पर मिलता है, आप टिक मार्क करेंगे आयरन के मिनरल में मिलता है, ऐसा भी आ सकता है क्वेश्चन। समझा? समझा? कोई डाउट किसी को भी? कोई कंफ्यूजन? अरे कहीं का भी है तो बता दे मेरे भाई। क्लियर है एकदम? यस सर। अगला आपके लिए आयरन पैराइट्स तो मेरे ख्याल से हमने पी ब्लॉक चैप्टर में भी आपने देखा होगा शायद से। आयरन एफ ई एच टू, ये शायद आपने पढ़ा होगा आयरन पैराइट्स, याद है कि भूल गए? आयरन पैराइट्स बोलते हैं एफ ई एच टू को बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एफ ई एच टू को बोलते हैं। चलेगा? यस और नो? नेक्स्ट लास्ट बोल सकते हैं siderite, F E C O three ferrous carbonate को बोलेंगे सीडराइट। ये क्या हो गया मेरे लिए? आयरन का कंप्लीट इंफॉर्मेशन हो गया। सर ये छपेगा 101% है, तो शिफ्ट निकाल के देखना, तेरा शिफ्ट में तेरा देखना ये क्वेश्चन को दिखाई देगा। अरे सर आपने जब बोला था ना कि जो मैं छोड़ने वाला था, जो मैं नहीं पढ़ने वाला था, वही सब आया था, वही सब छप गया था सर, क्या करूं मैं? वैसे का वैसे ही आ गया था सर। अगला क्या लेने वाला हूं मैं? कॉपर, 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 समझा? क्या लेने वाला हूं? कॉपर लेने वाला हूं। देखो यहां पर देख बच्चे जरा, पहला मैं क्या लूंगा, जनरली ये पैराइट दिख रहा है, इस पैराइट को आप कॉपर के साथ में मर्ज कर दो, मतलब हम बोलेंगे कैल्कोपैराइट बोलेंगे। क्या बोलेंगे बच्चा? कैल्कोपैराइट। क्या बोलेंगे? कैल्कोपैराइट। सर फॉर्मूला भी मर्ज होगा? यस, थोड़ा बहुत एफ ई एस टू रहेगा, लेकिन उसमें सी यू लगा दो, F E S two pyrite, उसमें सी यू लगा दो, बन जाएगा कैल्कोपैराइट्स। क्या बन जाएगा? कैल्कोपैराइट्स बन जाएगा। कोई दिक्कत, कोई डाउट किसी को भी कहीं पर भी? यस यस यस, बोलो। क्या यहां पर बैठा हर एक बच्चा एकदम क्लियरिटी में जी रहा है? कोई कंफ्यूजन कहीं पर भी किसी को भी? यस यस यस। अगला क्या है सर? बोलो। क्यूप्राइट नाम सुना है? क्यूप्रस एसिड नाम सुना है? क्यूप्रस नाम सुना है? तो वो आपका सॉल्ट यहां पर यूज होगा, क्यूप्राइट। मतलब सीयू यहां पर वन प्लस का काम करेगा। सीयू क्या करेगा बच्चा? वन प्लस का काम करेगा। अगर सीयू को देखेंगे ना तो ये वन प्लस हो गया, ओ टू माइनस का काम कर रहा है। इस तरह से देखना है आपको। चलेगा चलेगा। अब आने वाला है जिंक, अब आने वाला है जिंक। दिमाग चलाओ, आंसर बताओ। अब आने वाला है जिंक। जिंक के कुछ कंटेंट ना आपने पी ब्लॉक वाले में भी सीखे होंगे, जैसे जिंक ब्लेंड हो गया है कि नहीं। तो जिंक वाले में सबसे पहला जो एलिमेंट है आपके लिए, या पहला जो आने वाला है, मेरे ख्याल से जिंक ब्लेंड ले सकते हैं हम लोग यहां पर। चलो कलर चेंज करते हैं। जिंक सल्फाइड जनरली जो होता है, जिंक सल्फाइड को हम जिंक ब्लेंड बोलते हैं। चलेगा? यस और नो? जिंक की साइड ले लूं मैं यहां पर, एक और कंपाउंड जगह नहीं मिल रहा है, चलो जिंक, जिंक की साइड को लिख लेते हैं हम लोग। जिंक की साइड जो होने वाला हमारा बेसिक जिंक ऑक्साइड, आपने पढ़ा होगा शायद कैल्सिनेशन और रोस्टिंग, तो उसके बाद ये लोग बनते हैं जिंक की साइड। और यहां पर एक और ले लेता हूं छोटा सा, ज्यादा बड़ा नहीं है, जिंक सीओ थ्री, शॉर्टकट में डाल दे रहा हूं जिंक, ठीक है। लास्ट वाला है कैल्सिसाइड से रिलेट करेगा, ठीक है, चलेगा। कोई डाउट? रुक जाओ जरा, जगह बना लेते हैं पहले, रुक जा बच्चे। देखो चलो देख लो। यस यस यस, कैलामाइन करके बोलते हैं इसको, कैल्सिनेशन के प्रोसेस में यूज किया जाता है, जिंक कार्बोनेट बनता है। जब आप रोस्टिंग करते हो तो जिंक ऑक्साइड बनता है, और जब आप कैल्सिनेशन करते हो तब आपका क्या बन जाता है, जिंक कार्बोनेट बन जाता है। तो ये अंदर की बात है, बट आपको ये फॉर्मूले जो हैं, ये जो टेबल दिख रहा है इस समय, ये आपने लर्न नहीं किया। अरे तो क्या किया भाई इस चैप्टर में? सर ये छोड़ के हमने बाकी सब किया, तो तू कुछ नहीं किया मतलब, फिर तूने इस चैप्टर में कुछ नहीं किया, वो भी बता रहा हूं तेरे को, ओपनली बोल रहा हूं। यस क्लियर है एकदम। यही खास बात है इस लेक्चर का, एक एक चीज एकदम हम याद दिला रहे हैं आपको जो आपने छोड़ दिया होगा शायद। क्लियर है? चलो अब आते हैं एफ ब्लॉक की तरफ, जिसमें छोटा सा कंसेप्ट समझना आपको। एफ ब्लॉक जो होता है उसको बोलते हैं inner transition element. Inner transition element, inner transition element जो होता है, इनर ट्रांजिशन एलिमेंट जो होता है जनरली अगर आप उसको ध्यान से देखेंगे, जैसे उसमें फोर एफ और फाइव एफ दो बंदे आते हैं। फोर एफ जिसमें होगा ना उसको हम बोलेंगे ये लेथेनॉइड को फॉलो करते हैं जनरली, ठीक है। और जो फाइव एफ वाले रहेंगे एक्टिनॉइड को फॉलो करेंगे। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की अगर मैं बात करूं, फोर एफ के बाद फाइव डी सिक्स एस लेने का, इधर टू होता है, इधर जीरो टू वन होता है, और इधर आप वन टू फोर्टीन बता सकते हैं या जीरो टू फोर्टीन बता सकते हैं। जबकि इसकी बात करेंगे तो ये फाइव एफ होता है, zero to fourteen, six to zero to one और सेवन एस टू कंफर्म रहेगा। ये इसका होता है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। ये अपने दिमाग में सेट कर लो, ये अपने दिमाग में सेट कर लो, चलेगा। अब देख बच्चे यहां पर ये क्या बोल रहा है भाई, चलो इससे अच्छा तो इंटीग्रेशन के फॉर्मूले क्या बोल रहा है, इससे अच्छा तो मिर्च के फॉर्मूले, हाँ ना मेरे भाई, वही तो देखो ना जरा यार क्या बोलने का। चलो अब दूसरा चीज आता है कि सर इनर ट्रांजिशन के अंदर और क्या है, तो एक आता है कंसेप्ट लैथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन। देखो ये जो कॉन्ट्रैक्शन वाला हिसाब किताब है ना वो सब दिखाते हैं, लैथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन, एक्टिनॉइड कॉन्ट्रैक्शन मतलब होता क्या है सर, तो याद रखना कि एटॉमिक नंबर बढ़ेगा और उसी समय साइज कम होगा, उसी को बोलते हैं लैथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन। खत्म, शॉर्टकट में समझने का। समझा क्या बोल रहा हूं मैं, क्या ये कंसेप्ट क्लियर हो रहा है एकदम? अगला कंसेप्ट, अगला कंसेप्ट लैथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन में आ गया, यस सर। अगला कंसेप्ट जरा देखो, अगर मैं बोलूं कि बेसिसिटी मुझे देखना है, ध्यान दे बच्चे, लैथेनम से लेके लुटेटियम तक जब आप जाते हो तो जनरली जो साइज होती है वो कम होती है। अच्छा, अगर साइज कम होगी तो इसका मतलब हुआ कि L A O H thrice ज्यादा बेसिक दिखाएगा compare to L U O H thrice. क्या ये बात समझ में आई? ये क्या लिखा सर आपने ब्रैकेट में? ये मैंने लिख दिया बेसिक ऑर्डर। अब ऐसा क्यों हुआ, रीजन समझो, क्योंकि एल ए का साइज बड़ा है, एल यू का साइज छोटा है। जिसका साइज छोटा होता है वो ओ एच को रिलीज नहीं करेगा, अट्रैक्शन बना के रखेगा, अट्रैक्शन बना के रखेगा, तो साइज रिलीज नहीं होने वाला है। समझ में आया? समझ, मतलब ये ओ एच को रिलीज नहीं करेगा, इसीलिए बेसिसिटी क्या होती है तुम्हारी, यहां पर एल ए ओ एच की ज्यादा होगी, एल यू ओ एच की कम हो जाएगी। नेक्स्ट, लैथेनॉइड के अंदर, लैथेनॉइड के अंदर पीएम एक ऐसा मात्र एलिमेंट होता है जो जनरली रेडियो एक्टिव नेचर दिखाता है, जबकि एक्टिनॉइड के अंदर all are radioactive nature दिखाएंगे। समझा? लैथेनॉइड एंड एक्टिनॉइड दोनों एफ ब्लॉक के होते हैं एलिमेंट, सिमिलरिटी टाइप में समझ लो। समझा? अगर मैं बोलूं कि सर लैथेनॉइड और एक्टिनॉइड ये दोनों एफ ब्लॉक एलिमेंट है, यस दोनों एफ ब्लॉक एलिमेंट है, दोनों के दोनों को हम बोलते हैं कि ये काफी ज्यादा रिएक्टिव रहते हैं, दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी लो होती है, ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी नहीं रहती है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, इलेक्ट्रो, ठीक है। और अगर मैं डिफरेंसेस की बात करूं, अगर मैं डिफरेंसेस की बात करूं एल ए और ए सी में, वो भी देख लो। जैसे कि एल ए जो होता है ना बच्चा, वो सिक्स्थ पीरियड में मिलेगा, ये भाई साहब सेवंथ पीरियड में मिलेंगे। ये बहुत सारे केसेस में लेस ऑक्सीडेशन दिखाता है, इसका ऑक्सीडेशन ज्यादा नहीं होता, लेकिन ये मोर ऑक्सीडेशन दिखाएगा। तो ये सारी चीजें आपको क्या होनी चाहिए, एकदम दिमाग में छपनी चाहिए। एक बार रीड कर लेना जाके घर पे, लास्ट वाला पेज, उसमें से क्वेश्चन निकल सकते हैं। ट्रांजिशन और इनर ट्रांजिशन, पूरा एक्सप्लेनेशन, मोस्ट ऑफ एक्सप्लेनेशन आपके एकदम सामने है।
देख ले बच्चे, मोस्ट ऑफ चीजें आपके सामने हैं, मोस्ट ऑफ चीजें आपके सामने हैं। नजरें एकदम स्क्रीन पर आपको लगेगा सर क्या बात है, दो दो पेज में चैप्टर खत्म हो रहा है, मतलब क्या ही बात हो रही है फिर तो। यस, दो पेज उड़ा नहीं रहा हूं बच्चा, समझा के ले रहा हूं। देख लो यहां पर क्लियर है, एकदम क्लियर है, कोई कंफ्यूजन कहीं पर भी किसी को भी। अब क्या आने वाला है सर? मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन आएगा, और क्या आएगा? मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस आपके सामने हो रहे हैं। ये रहा क्वेश्चन नंबर वन। यस, जल्दी से देखो, जल्दी बोलो बच्चा, जल्दी बोलो। What is the general electronic configuration of fourth transition series? बहुत से लोग डाउट में, बहुत से लोग डाउट में, सर ये पहला ट्रांजिशन सीरीज सुना था मैंने, आप तो सीधा बोल रहे हो फोर्थ ट्रांजिशन सीरीज। अब ये फोर्थ ट्रांजिशन सीरीज क्या होता है सर, ये कैसे पता चलेगा? इधर देख बच्चा, जनरली क्या होता है, स्कैंडियम वाला जो ग्रुप होता है ना, स्कैंडियम वाला जो नंबर हम लेते हैं, स्कैंडियम वाला जो नंबर लेते हैं उसको हम बोलते हैं three D series. Three D series है जो कि अपने आप में ये फर्स्ट माना जाता है। ये है थ्री डी सीरीज लेकिन फर्स्ट बोलेंगे। समझ में आया सर? इसके बाद क्या आएगा? इसके बाद फिर सेकंड सीरीज आती है जो बाय डिफॉल्ट फोर डी लेके चलता होगा। थर्ड आएगा जो बाय डिफॉल्ट आपको फाइव डी लेके चलेगा। हमको पूछा है फोर्थ वाला, तो बाय डिफॉल्ट ये सिक्स डी लेके चलेगा। अब हमको टिक मार्क करना है सिक्स डी वाला आंसर, वही आंसर राइट रहेगा। बोलो समझा? यहां पर बहुत सारे आंसर बच्चे बोल रहे हैं बी सी बी सी, मैं समझ सकता हूं कंसेप्ट नहीं क्लियर है तो उड़ेंगे आप ऐसे एग्जाम में, लेकिन अगर कंसेप्ट क्लियर है ना कि सर बोल क्या रहा है ये, what is the general electronic configuration of element of fourth, एक दो नहीं बोला है, one two three four, three D four D five D six D. अच्छा सिक्स डी वाला आंसर राइट है। सिक्स डी कहां पे आया सर? डी वाला आया, तो राइट आंसर डी हो गया।
मजा आया? मजा आया? ऐसा लगा अरे सर अच्छा हुआ ये क्वेश्चन बता रहे हो, हम तो उड़ जाते थे एकदम, हम तो सीधा गायब। Which of the following, which among the following pair of element is not regarded as a transition element? कौन है जो ट्रांजिशन एलिमेंट के रूप में हम उसको नहीं देखते हैं? Not, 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 not regarded as a transition element. हम उसको ट्रांजिशन एलिमेंट मानते हैं यार, तो ट्रांजिशन है ही नहीं रे भाई, तू हटा यहाँ, हटा, सामान की घटा वाली हालत है एकदम। बोलो क्या आंसर है, जल्दी बोल बच्चे, जल्दी बोलो, जल्दी जल्दी बोल भाई, जल्दी जल्दी बोल। पक्का पक्का यही आंसर है? यस, क्लास में करवाया था, पीछे लिखाया भी है आंसर में, जाके देख लो। अगला question, which from the following metal ion exhibits highest value of magnetic moment? वो कौन से भाई साहब हैं जो एकदम हाईएस्ट मैग्नेटिक मोमेंट दिखाते हैं? कौन से बंदे हैं वो यार, वो बंदे कौन से हैं, वो कहां से आते हैं ये बंदे? देखो जरा ध्यान से। हम क्या करेंगे, हम ट्राई करेंगे ऑक्सीडेशन, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ढूंढने का, जिसके पास ज्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन वही right answer. Science teacher, teacher 22 होते हैं, आर्गन three D two four S two, बोला है थ्री प्लस, मतलब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन सिर्फ एक ही बचेगा। C R three plus, argon three D five four S one, एक यहां से गया फिर यहां से दो जाएगा, मतलब यहां पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन तीन बच सकता है। सी ओ टू प्लस बोला है, पेकोनी, अच्छा इसमें एम एन टू प्लस बोला है, तो एम एन का तो मुझे पता ही है कि M N argon three D five four S two, तो बाय डिफॉल्ट अनपेयर्ड पांच मिल गया, पांच से ज्यादा हो भी नहीं सकता, तो राइट आंसर मार्क कर दो M N, M N is the correct answer. समझ में आया? बोलो समझ में आया? कोई दिक्कत? यस, कोई कंफ्यूजन? अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, what is the number of unpaired electron present in d orbital of nickel in ground state? दिमाग चलाओ, आंसर बताओ। ग्राउंड स्टेट निकल मतलब क्या? निकल मतलब चल निकल, 27 होता है कि 28 होता है? 28, 28, 28, 28। क्या करेंगे? आर्गन एट है ना बच्चा डी में, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आंसर आ गया दो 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 दो, आंसर आ गया दो, right answer number two, D answer एकदम correct. Next question, what is the number of electron present in D subshell in plus one oxidation state if atomic number is 24? दिमाग चलाओ, आंसर बताओ। अगर हमने प्लस वन ले लिया, जिसका नंबर 24 है, हमने प्लस वन ले लिया, मान के चलो कि हमने प्लस वन ले लिया, यार मान लो हमने प्लस वन ले लिया, क्रोमियम का नंबर 24 होता है sir, argon three D five five four S one, यहां से वन चला गया, डी में कितने बचे, यही क्वेश्चन है, एक दो तीन चार पांच, एन इक्वल टू फाइव, मतलब डी में पांच बच गए, डी में पांच बच गए। बोलो समझ में आया, बोलो समझ में आया। Next, identify the element its observed electronic configuration is represented as this one. याद आया, पीछे कराया था मैंने, याद आया? Yes sir, argon three D ten four S one, मतलब कौन है भाई ये? सर कॉपर लग रहा है, क्योंकि कॉपर का नंबर होता है 29, ये 29 दिखा रहा है। Next, what is the number of unpaired electron present in Z? बोलो, number of unpaired electron in zinc, zinc का नंबर 30, yes sir, argon three D ten four S two, कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, जीरो लिख दो, राइट आंसर हो गया जीरो। चेक कर बच्चा, बी आंसर कोई तो बोल रहा है, कोई तो बी आंसर बोल रहा है, ये जल्दबाजी में दिया हुआ गलती आंसर हो जाएगा आपका। अनपेड पूछा है बच्चा, अनपेड पूछा है, ध्यान से पढ़ो जरा। Next, position of titanium in modern periodic table, दिमाग चलाओ, आंसर बताओ। टाइटेनियम बोलो। ये क्वेश्चन मैंने छांटा है, ये 2022 के क्वेश्चन है। जिन बच्चों को लग रहा है कि सर बहुत ईजी, कुछ कुछ लग भी रहा होगा सर ये बहुत ईजी है, देखो ये न्यूमेरिकल तो है नहीं, ये ना टेक्स्ट बुक की लाइन ही आएगी, थोड़ा सा घुमा के आ सकता है, थोड़ा सा आगे पीछे करके आ सकता है। ये जो क्वेश्चन मैंने लिया है वो 2022 के लिए मैंने, और उस 2022 में भी मैंने सेलेक्ट किया कि कौन से किस टाइप के आ सकते हैं, कौन सा कंसेप्ट तुमको आना जरूरी है, समझा? बोलो टाइटेनियम कहां पे होता है सर? साइंस टीचर, शुरुआत कहां से होती है? थर्ड नंबर से, फिर क्या आता है फोर्थ नंबर, और पीरियड हमारा बाय डिफॉल्ट फोर्थ होता है।
तो राइट आंसर आएगा four four, four four right answer आएगा, नंबर ए करेक्ट आंसर। देखो नंबर बी लिखा आप लोगों ने, गलत हो गया। यही होने वाला है कि आप अभी यूट्यूब पर दे रहे हो ना, कुछ भी टाइप कर दे रहे हो, तो आपको कोई डर नहीं है, कोई भय नहीं है, कोई मार्क्स जाने का खौफ नहीं है। जब एग्जाम में बैठोगे तो वो खौफ रहेगा, यार ए करूं कि बी करूं, बी करूं कि ए करूं, ए करूं कि बी करूं, तब वहां पे उस खौफ में आप जियोगे और इसीलिए तब ना वो डिफिकल्ट बन जाता है, वो इजी पेपर भी डिफिकल्ट फील होने लगेगा। Identify the element forming stable species in plus four oxidation. Plus four में कौन स्टेबल बन जाएगा, ऐसा क्वेश्चन है। आपको एटॉमिक नंबर दिया हुआ है, यहां से दिमाग चलाना है, प्लस फोर में कौन स्टेबल हो सकता है। चलो देखते हैं। ये सब लैंथेनॉइड के अंदर है, मतलब अगर इलेक्ट्रॉन की बात करेंगे तो four F five D six S two वाली हालत है। चलो यहां पर दो पहले से रख दिया है, स्टेबल बोला है तो ऑब्वियस है ये यहां पर सात होना चाहिए, क्योंकि कोई भी चौदह वाले तो पहुंचने के कैटेगरी में नहीं लग रहा है, कोई भी चौदह तक पहुंचने के कैटेगरी में नहीं लग रहा है, तो कॉमन सी बात है कि प्लस सेवन तक ही आएंगे, बहुत ज्यादा मतलब सात तक ही आएंगे। अब यहां पर अगर दो आ गया और यहां पर सात हमको चाहिए आंसर में, इसका मतलब कि अगर हमको दो निकालना है तो यहां पर मैक्सिमम नौ हो सकता है, जिसकी वजह से यहां से दो जाएगा, यहां से दो जा सकता है, मतलब कि नौ दस ग्यारह, और इसके पहले आता है जेनॉन, जेनॉन चौवन प्लस ग्यारह करो, कितना आ रहा है भाई, चौवन पचपन छप्पन, कितना हो गया भाई जरा देखो, सिक्सटी फाइव हो रहा है क्या? नहीं, कितना बोला है, प्लस फोर बोला है, सिक्सटी फाइव है क्या? नहीं, रुको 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 रुको, जरा गड़बड़ हो रहा है क्या? सिक्सटी फाइव वाला नंबर तो दिख ही नहीं रहा है, रुक बच्चा, हमको उल्टा जाना पड़ेगा, मतलब जैसे कि एस एम सिक्सटी टू है तो सिक्सटी टू में से मैंने चौवन यहां ले लिया, ये four F five D six S बचा, ठीक है। एक मिनट, ये सिक्सटी वाला भी हो सकता है, उल्टा भी तो हो सकता है, मतलब ये जरूरी नहीं कि हाफ फील्ड होगा, जीरो भी हो सकता है, तो जीरो वाला भी चांसेस है बच्चा, मतलब जीरो वाला भी ले सकते हैं, जैसे पी आर हो गया। एक बार देखने दे जरा, रुक जा बच्चे, जरा देखने दे मुझे, क्योंकि यहां पर जरूरी नहीं कि हाफ फील्ड होगा, पूरा का पूरा गायब भी हो सकता है। चलो एक एक करके देखते हैं। Fifty four plus two, fifty six, fifty six plus six, sixty two, ये किसी काम का नहीं है, इसमें प्लस फोर करके कोई मतलब ही नहीं है, ये नहीं आएगा। Fifty nine, fifty four plus two, fifty six, fifty six plus three, ये हो सकता है, ये भी नहीं है, यहां से दो जाएगा, यहां से दो जाएगा, कोई मतलब नहीं है, यहां से दो जाएगा, यहां से दो जाएगा, और एक इसके ऊपर भेज के शायद ये स्टेबल हो सकता है। पीआर के ऊपर एक चांस हम ले सकते हैं, बाद में होल्ड करके देखते हैं, बाद में हम जरा होल्ड करके देखते हैं कि क्या हो सकता है। फिफ्टी एट, समझ रहे हैं बच्चे मैं क्या बोल रहा हूं, आप समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूं? फिफ्टी एट देखो जरा, यहां पर दो, यहां पर दो, फिफ्टी ये कितना हो गया? 54 प्लस फोर। हाँ ये परफेक्ट आंसर दिख रहा है, एक ही बार में बन जाएगा। राइट आंसर हो गया नंबर सी। बोलो समझ में आया? राइट आंसर हो गया नंबर सी। कोई दिक्कत, कोई डाउट, कहीं पर भी किसी को भी कोई कंफ्यूजन है तो बोलो पहले। कोई डाउट है बच्चे? कोई ऐसी चीज जो तुम्हें तकलीफ दे रही है जरा बोलो, कोई डाउट है? राइट आंसर है एक्स सी ई, जिसका नंबर है 58। लॉजिक समझा? लॉजिक समझा? दिमाग के ऊपर से गया। इधर देख बच्चा, इधर देख जरा, इधर देख जरा, फिर से देख, फिर से देखो, डोंट वरी यार, मैं हूं ना इधर पे। अरे जब नहीं रहूंगा तब बोलना दिमाग के ऊपर से गया। इधर देख जरा, हमें क्या करना है, हमें यह देखना है कौन वो बंदा है जो प्लस फोर वाले केस में फोर एफ के ऊपर जीरो या सेवन या फोर्टीन दिखाएगा, ये देखना है हमको। अब हमको पता है कि सेवन और फोर्टीन की तो पॉसिबिलिटी नहीं बन रही है, पॉसिबिलिटी नहीं बन रही है, कोई डाउट ही नहीं है, पॉसिबिलिटी ही नहीं बन रही है, पॉसिबिलिटी नहीं बन रही है। देख बच्चा, जिसको नहीं समझा उसको दोबारा बता रहा हूं मैं। यस, फिर से देख, चौदह और सात इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, ऐसी पॉसिबिलिटी नहीं बन रही है। तो बचा कौन? Four F, four F zero बचा। कैसे करेंगे देख जरा यहां पर, अगर मैंने सीई ले लिया जिसका नंबर 58 है, मैंने बोला एक्स ई लगा दो, इसका नंबर हो गया 54। फिर आता है four F five D six six S, S में दो इलेक्ट्रॉन, डी में जीरो, एस में दो इलेक्ट्रॉन। अब इसका अगर मैं प्लस फोर ले लूं, कृष्णा ध्यान दे बच्चे, अगर मैं इसका प्लस फोर ले लूं, मतलब यहां से दो निकाल दूं, यहां से भी दो निकाल दूं, तो बताइए सी कितना हो गया सर? सी प्लस फोर हो गया। और उस समय फोर एफ कितना बचा सर? जीरो बचा। तो क्या बोलूंगा मैं, प्लस फोर में ये ज्यादा स्टेबल है। समझ में आया? समझ में आया बच्चा? यस। जो जिस बच्चों को लग रहा है कि सर बड़ा इजी हो रहा है, बच्चा तू कल का लेक्चर देखा नहीं लग रहा है, तो आज तेरा पहला दिन है तो टेंशन मत ले, तो आराम कर, चिल मार जरा। यस है कि नहीं? यस और नो? भाई हर एक चैप्टर के अंदर दो चीजें पाई जाती हैं। एक होता है कि टेक्स्ट बुक की रीडिंग वाली चैप्टर है, अगर तुमने टेक्स्ट बुक का चैप्टर रीड किया है तो तुमको लगेगा अरे सर तो सीधा लाइन का क्वेश्चन आ गया, ऑन द स्पॉट काम खत्म, ऑन द स्पॉट काम खत्म। और बच्चा तू रीड नहीं किया रहेगा, काम खत्म, तमाम। जैसे ये क्वेश्चन, जैसे मैंने थोड़ा सा डिफिकल्ट लेवल लिया, आधे बेहोश हो गए, आधे बेहोश हो गए। समझा? समझा बच्चा? अभी क्लियर है? यहां से दो, यहां से दो, चार हो गया और एफ जीरो बन गया, मतलब ये क्या हो गया? हाईली स्टेबल हो गया। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, ये लो, ये लो, ये लो, नया नया है क्वेश्चन आया, ये लो, ये लो। Which among the following statement is not true about actinoid? Actinoid के लिए कौन सा स्टेटमेंट आपको लग रहा है कि यार एकदम सही नहीं है, मैचिंग का नहीं लग रहा है, जैसा होना चाहिए वैसा मैच नहीं कर रहा है, नॉट ट्रू बोला है। दिमाग चला आंसर बता, दिमाग चला आंसर बता। Most of these elements are not found in nature, तो एक्टिनॉइड के लिए ये सही बात है क्योंकि ये रेडियो एक्टिव होते हैं। क्या होते हैं? रेडियो एक्टिव होते हैं। अगला, these are more reactive than lanthanide, गलत, रिएक्टिविटी लगभग लगभग दोनों की सेम होती है। Number B correct answer, number B correct answer. Next question, which among the following having largest atomic size in, in four three plus oxidation? क्या है भाई फोर थ्री प्लस ऑक्सीडेशन? नहीं, फोर थ्री प्लस ऑक्सीडेशन थोड़ा डाउट लग रहा है। फोर थ्री प्लस ऑक्सीडेशन है क्या? फोर तो नहीं आएगा, प्लस थ्री आना चाहिए शायद, मुझे लग रहा है। एक मिनट जरा देखने दो। Which among the following element have largest ionic size in plus three होगा, फोर प्लस थ्री आ गया, प्लस थ्री ऑक्सीडेशन ऐसा रहेगा। कौन है जिसका ionic size plus three oxidation में ज्यादा रहेगा? दिमाग चलाओ, आंसर बताओ। देखने में तो बड़ा इजी लग रहा होगा, सर बड़ा इजी लग रहा है, इतना भी इजी नहीं जितना तुम समझ रहे हो। बताओ जल्दी से आंसर पहले फटाफट। फोर पॉइंट थ्री नहीं, प्लस थ्री होना चाहिए, वहां पर ऐसा होगा एक्चुअली, और उसने सिस्टम ने कैसा ऐसा ले लिया होगा, अब दिखाई दे रहा है ऐसा ले लिया होगा सिस्टम ने, दिखाई दे रहा है, तो वो प्लस थ्री रहा होगा। चलो प्लस थ्री वाला बताओ जरा, बोल बच्चा, विच अमंग द फॉलोइंग। अरे जल्दी बोलना यार, इतना टाइम क्यों लगा रहा है, इतना टाइम क्यों लगा रहा है मेरे भाई, इधर देख जरा, इधर देख जरा। सर हम शुरुआत करते हैं एल ए से, जाते हैं एल यू की तरफ, यहां से जब हम आगे बढ़ते हैं तो साइज क्या होता है, डिक्रीज होता है। मतलब अगर मैं बोलूं कि सबसे बड़ा साइज किसका है, सर एल ए का है, तो एल ए थ्री प्लस का साइज भी तो बड़ा होगा, समझा। अगर हम बोलेंगे नॉर्मल एल ए आपका बड़ा है एल यू से, तो आयनिक रेडिया अगर अब बच्चा अगर आपका नॉर्मल रेडिया अगर आपका बड़ा है, मतलब कि अगर आपका एटॉमिक रेडियस बड़ा है तो आयनिक रेडिया भी क्या होता है, बड़ा होता है, समझा। दोनों सेम पैटर्न दिखाते हैं तो राइट आंसर हो गया एल ए। समझ में आया? Next question, which among the following is not true about lanthanide. अब आ गया लैथेनॉइड के बारे में इंफॉर्मेशन देने के लिए। नॉट ट्रू अबाउट लैथेनॉइड, बोलो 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 बोलो, नॉट ट्रू अबाउट लैथेनॉइड। दिमाग चलाओ, आंसर बताओ, कौन सी बात है जो लैथेनॉइड के लिए सही नहीं है? जल्दी बोल बच्चा। Hydroxide of these are basic in nature, बिल्कुल सही, आपने पढ़ा भी था।
L N O H जो होते हैं जनरली हम बोलते हैं बेसिक नेचर के होते हैं, एकदम सही बात है। दूसरा, basicity of hydroxides of lanthanoid increases as atomic number in, एक मिनट रुको जरा, basicity of hydroxides of lanthanoid increases, गलत बात, क्योंकि जैसे जैसे आप आगे बढ़ते हो ना बेसिसिटी कम होती है, तो राइट आंसर आ गया नंबर बी, नॉट बोला है, नॉट, तो ये आपका इंफॉर्मेशन एकदम करेक्ट हो जाएगा। अगला question, which among the following element has the smallest ionic radii है, घुमा दिया क्वेश्चन को, स्मॉलेस्ट बोला है इन प्लस थ्री में, तो क्या बोलेगा, लुटेटियम बोलेगा, क्या बोलेगा, लुटेटियम। लेकिन सर इधर तो लुटेटियम है ही नहीं, इधर तो लुटेटियम है ही नहीं, अब क्या करूं मैं? तब बोलेगा कि भाई ये एलिमेंट कहां कहां है, क्या आपको एलआर से कुछ याद आ रहा है, लॉरेंसियम याद आ रहा है? लॉरेंसियम नाम सुना था, कहां पर आता है सर लॉरेंसियम? एक्टिनॉइड वाले सीरीज में आता है, एक्टिनॉइड से लेके लॉरेंसियम तक बात होती है, मतलब 89 से लेके 103 तक बात होती है। तो ये भाई साहब का साइज एकदम छोटा रहेगा। राइट आंसर हो गया ए ए ए। समझ में आया, समझ में आया? Next, which statement is not correct, कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है? Which statement is not correct, जल्दी बोलो कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है। Which statement not correct? D orbital atom are less penetrating. दूसरा बोला है आपके लिए effective nuclear charge decreases as atomic number increases in period for a transition element. वापस जरा पढ़ो, effective nuclear charge decreases, doubt लग रहा है थोड़ा सा, ये दोबारा पढ़ना पड़ेगा। Electron from D orbital offer small, ये तो सही है। Atomic radii decreases with gradually left to right, ये भी सही है। बी वाला आंसर दोबारा पढ़ते हैं। ये बोल रहा है कि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज डिक्रीजेज, मतलब अगर आप स्कैंडियम से जिंक की तरफ जाते हैं तो बोल रहा है कि 21 से 30 नंबर डिक्रीज होता है, गलत बात है। न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता है बच्चे, 21 से 30 बढ़ रहा है ना मेरे भाई, अरे 21 से 30 बढ़ रहा है ना, तो न्यूक्लियर चार्ज बढ़ रहा है जैसे जैसे हमारा एटॉमिक नंबर बढ़ता है। तो हमको नॉट बोला है तो right answer number B, number B एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। समझा? कोई डाउट कहीं पर भी? अगला chapter coordination, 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 coordination. क्या आपको 5 मिनट का ब्रेक दिया जाए? क्या आपको 5 मिनट का ब्रेक दिया जाए? बहुत सारे बच्चे डाउट में कि सर क्या आज हमारा टॉपर बैच का लेक्चर होगा? टॉपर बैच का 7:30 बजे वाला लेक्चर शायद आज नहीं होगा, 9:30 वाला लेक्चर रहेगा। देखते हैं लेक्चर कब तक जाता है। अगर 9-10 बजे तक लेक्चर जाएगा तो कुछ कर ही नहीं सकते, ठीक है, बट पूरा खत-, खत्म करके मानेंगे, हम छोड़ने वाले नहीं है, हम तो करवा के लेंगे पूरा। मतलब आपको लगेगा, ऐसा फील आएगा कि सर मजा आ गया एकदम, मजा आ गया एकदम, देख कैसा लग रहा है, वाह वाह वाह। ब्रेक टाइम 10 मिनट का ब्रेक दे रहा हूं, क्योंकि अभी हो रहा है 6:20 यहां पर हो रहा है हमारे यहां पर 6:20, तो 6:30 बजे तक परफेक्ट टाइमिंग रहेगा।
चलेगा? चलेगा सबको? एकदम चलेगा? यस, ब्रेक दे दिया है बच्चा मैंने। एक बात जरा ध्यान से सुन लो, जो बच्चा इस महा रिवीजन में मेरे साथ पूरे के पूरे चार दिन जुड़ गया है ना, मैं ये बोल सकता हूं केमिस्ट्री में उसको तीस के ऊपर ही मिलने वाले हैं, तीस के ऊपर ही मिलेंगे, क्योंकि यही सब आने वाला है पेपर में, इसी में से निकलेगा, इन्हीं सब में से निकलेगा। ध्यान देना इस बात को, इन्हीं सब में से निकलेगा, ठीक है। चलो कहीं जाना नहीं, मतलब ऑब्वियस है, नाश्ता वास्ता ले लो थोड़ा सा जाके जरा बाहर, वड़ा पाव, समोसा पाव, जलेबी और क्या क्या खाते हो, मंचूरियन, ठीक है, या घर में पकौड़े वकौड़े बना के थोड़ा सा चिल हो जाओ दस मिनट के अंदर, और फिर जल्दी से जो है कि एकदम अलर्ट मोड में जो है कि बढ़िया से आ जाओ फटाफट, ठीक है। चलो फटाफट आ जाओ, फटाफट आ जाओ।
Hello everyone, yes this is Sovind sir, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस बहुत ही खूबसूरत से चैनल में। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड चैप्टर की शुरुआत होने जा रही है। दो चैप्टर हमारे दो घंटे में, या आप बोल सकते हैं हाँ लगभग दो घंटे में, सवा दो घंटे में खत्म हो चुके हैं। तो सर छह चैप्टर हैं सर। अरे आगे के कुछ चैप्टर छोटे भी हैं यार, वो तो देखो पहले पॉलीमर छोटा है, ग्रीन केमिस्ट्री छोटा है, बायोमोलिक्यूल छोटा है, तो इसके बाद छोटे चैप्टर आ जाएंगे। ठीक है जी, है कि नहीं? यस और नो? पहले तो भाई जल्दी से आ जाओ, जो बच्चे ब्रेक पर गए थे आ जाओ, और जो नहीं गए थे उनको ब्रेक की जरूरत नहीं है। वो भाई बोलते हैं ना फुल एनर्जी, फुल एकदम, सारा एनर्जी से फुल एकदम, हमें ब्रेक चाहिए नहीं था पहली बात, है कि नहीं? यस यस यस, क्या बात है। चलिए शुरू करते हैं एक और प्यारे से कंटेंट को, एक प्यारे से लेक्चर को। बहुत जबरदस्त होने वाला है, बहुत मजा आने वाला है। आपको ऐसा लगेगा भाई कोऑर्डिनेशन कंपाउंड दिमाग की नसों में छप रहा है सर, उतर रहा है एकदम, उतर रहा है, जलजला है कि नहीं? जो भी यहां पे करवा रहा हूं, एक पहली बात तो सिनॉप्सिस के ओरिएंट में देखना इसको, डिटेल लेक्चर जैसा मत समझना। कोई भी टीचर आपको महारिवीजन में ऐसा नहीं कि मतलब हाँ टेक्स्ट बुक की लाइन अगर रीड करने को तो मैं कर सकता हूं, लेकिन मुझे लग रहा है कि वो आपको नहीं चाहिए, जो मुझे ऐसा लग रहा है। टेक्स्ट बुक की लाइन अगर रीड करनी तो मैं वो भी रख सकता हूँ, टेक्स्ट बुक ऐसा पीडीएफ पूरा मार देता हूं, ये टप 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 टप, लेकिन वो नहीं चाहिए, वो आप घर पे बैठ के कर सकते हो। आपको चाहिए कंसेप्ट कि सर ये निकालते कैसे हैं, ये आता कैसे है। इसीलिए आपको यहां पर मैं कंसेप्ट दे रहा हूं कि जो बुक में होने के बाद भी नहीं समझा होगा शायद, या समझा होगा ध्यान से निकल गया होगा, इस बात का ध्यान देना। समझा समझा? इतना करने के बाद तुरंत टेक्स्ट बुक रीड करेंगे, आपको ज्यादा समझ में भी आएगा। और टेक्स्ट बुक रीडिंग इसके अंदर मस्ट है, एक बात क्लियर समझ लो। अगर कोई ऐसा लग रहा है कि सर ये करके जाऊं सिर्फ चलेगा, तो मैं ओपनली बोल रहा हूं नहीं चलेगा। सिर्फ ये करके जाएंगे तो नहीं चलेगा। उसका रीजन है क्योंकि बच्चा आपको टेक्स्ट बुक रीड करना कंपलसरी होता है, कंपलसरी होता है। चलेगा सर? कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में कितना टाइम लगेगा पता नहीं, पता नहीं यार। यस बट देखते हैं, शायद एक घंटा तो लगेगा, लगेगा कम से कम। चलिए कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के अंदर भी वही सेम चीज जो आपको मालूम होना चाहिए, जिसके ऊपर क्वेश्चन ज्यादा पूछे जाते हैं। पहला कि सर कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है क्या?
कोऑर्डिनेशन कंपाउंड जब मैं बोलता हूं ना, एक्चुअल में दिमाग में क्या आना चाहिए? दिमाग में कुछ ऐसे स्ट्रक्चर्स घूमने चाहिए। F E C N six है, बाहर के फोर लिख दिया, ऐसा कुछ घूमना चाहिए। ऐसे स्ट्रक्चर को हम बोलेंगे, ऐसे कंपाउंड को हम बोलेंगे या कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है। अब कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के अंदर हमको क्या क्या मिल रहा है, तो एक तो मिलता है कि कोऑर्डिनेशन, कोऑर्डिनेशन बॉन्ड मिलता है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड जिसको बोलते हैं। सर कोऑर्डिनेट बॉन्ड क्या होता है? देखो यहां पर जब मैं बोलता हूं कोऑर्डिनेट बॉन्ड, तो आप बोलने वाले कि जो इलेक्ट्रॉन होता है ना, इलेक्ट्रॉन, ये दोनों इलेक्ट्रॉन डोनेटेड बाय लिजेंड, और उसके बाद जो बनेगा bond that is called as coordinate bond. उसके बाद जो बॉन्ड बनता है that is called coordinate bond. फिर क्वेश्चन आता है कि सर ये लीजेंड जो आपने वर्ड यूज किया वो लीजेंड क्या होता है? लीजेंड हम किसको बोलते हैं? कुछ तो होगा लीजेंड। यस, लीजेंड जो होता है वो एक्चुअल में एक ऐसा स्पीसीज है which is bonded to metal atom, जो मेटल एटम से बॉन्ड बनाएगा। जैसे एग्जांपल के लिए C O N H three six time है, तो यहां पर हम बोलेंगे कि जो एन एच थ्री है वो लीजेंड है। एक एक चीज मेरे ख्याल से दिमाग के नसों में उतर रही होगी एकदम बढ़िया तरीके से, अच्छे से, एकदम कोई डाउट नहीं है। अगला कंटेंट टाइप ऑफ लीजेंड। ध्यान दे बच्चे, टाइप ऑफ लीजेंड क्या होता है सर? टाइप ऑफ लीजेंड क्या होता है? तो टाइप ऑफ लीजेंड में हम बोलेंगे कि हमारे पास एक आता है मोनोडेंटेट, मोनोडेंटेट जिसका मतलब होता है कि भाई एक ही donor atom, only one donor atom होना चाहिए, only one donor atom. Simple logic समझने का, एक ही डोनर एटम। और फिर हम बोलेंगे poly, polydentate more than one donor atom.
More than one donor atom. Sir more than one में कितने आ सकते हैं, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो बच्चे। सर मोर देन वन में बहुत सारे आ सकते हैं, बट हमको जो सिलेबस में दिया हुआ है बेसिकली दो तो हमको दिया हुआ है, डाइडेंटेट या बाइडेंटेट बोलो, दूसरा एक हमको दिया है हेक्साडेंटेट। बाइडेंटेट में कौन से लोग हैं सर? तो इन टर्म्स ऑफ अगर बुक के हिसाब से जाऊं तो मुझे एक मिल जाएगा इन इथिलीन डायमाइन सी टू ओ फोर, ये दो हमारे सिलेबस में दिए हुए हैं। हेक्साडेंटेट में ईडीटीए, चेक कर बच्चा पहले, क्या यहां तक हर बच्चे को क्लियर है? कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का ये कंसेप्ट यहां तक क्लियर है? बोलो सर ऑर्गेनिक स्किप क्या तो चलेगा बच्चे, तेरा सिलेक्शन नहीं हुआ तो चलेगा, अगर वो चलेगा तो ये भी चलेगा, टेंशन नहीं, टेंशन लेने का नहीं। अच्छा कॉलेज नहीं मिला तो चलेगा, तो ये जो तूने लिखा है ना बच्चा वो भी चलेगा, टेंशन मत ले। आगे देखो जरा, आगे एम्बीडेंटेट। पहले MHT-CET में लोग सब्जेक्ट छोड़ते हैं, अरे सर मैं फिजिक्स नहीं कर रहा हूं, फिर क्या बोलेंगे, अरे सर मैं केमिस्ट्री नहीं कर रहा हूं, मैथ्स नहीं कर रहा हूं। अब जो सब्जेक्ट कर रहे हो, फिजिक्स तो ऐसे नहीं कर रहे होंगे तुम लोग, बहुत सारे बच्चे, अब जो कर रहे हो ना उसमें भी सर मैं केमिस्ट्री में ये नहीं कर रहा हूं, अरे मेरे भाई तो कर क्या रहा है तू, कर क्या रहा है? 9 मार्च से एग्जाम खत्म हुई तब से लेके अब तक क्या कर रहे हो? केमिस्ट्री और मैथ्स पे भी अगर तुमने अच्छे से कमांड बना लिया, क्योंकि फिजिक्स में थोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल रहता ही है, जो सच है वो बता रहा हूं, फिजिक्स से डिफिकल्ट रहता ही है, तो उसमें गलती आपकी नहीं है, गलती फिजिक्स की भी है जो डिफिकल्ट हो जाता है, है कि नहीं? क्योंकि उसके अंदर हर एक सिचुएशन में न्यूमेरिकल ही बनते हैं, हर एक क्वेश्चन में न्यूमेरिकल ही बनते हैं, इसीलिए वो डिफिकल्टी लेवल बढ़ जाती है उसकी। यस, समझा, समझा, आगे बढ़े, आगे बढ़े। एक बच्चा बोला सर कब तक होगा लेक्चर? अपना आंसर एक ही होता है, क्या अपना आंसर एक ही है, लेक्चर कब तक है? तो अपन क्या बोलेंगे, जब तक है जान, जब तक है जान, जब तक है जान, जब तक अपने शरीर में जान है, क्या बोलती पब्लिक, तब तक लेक्चर की आन है। तुम देखते चलो जरा, आप यहां पे देखते रहो, मजा आएगा एकदम। एम्बीडेंटेट क्या होता है सर? एम्बीडेंटेट का मतलब होता है कि जहां पर इन टर्म्स ऑफ एग्जांपल बोल सकते हैं, जैसे कि आपको ले लिया S C N अब इसमें एन मेटल से जुड़ा है, बट ऐसा भी हो सकता है कि एन सी एस हो जाए, ये भाई साहब मेटल से जुड़े, मतलब कि जनरली ये बोलना चाह रहा है कि दो डोनर एटम होंगे बट बॉन्ड कोई एक बनाएगा, बॉन्ड कोई एक बनाएगा। समझ में आ रहा है? इस तरह को हम बोलेंगे एम्बीडेंटेट। क्या बोलेंगे? एम्बीडेंटेट बोलने वाले। नेक्स्ट हम बोलेंगे कि सर इसके अंदर कुछ टाइप्स आते हैं, जैसे कि हमको पूछा गया कुछ टर्म्स आते हैं, टाइप्स नहीं कुछ टर्म्स आते हैं, जैसे ऑक्सीडेशन नंबर, ये क्या होता है? तो हम जनरली बोलते हैं चार्ज ऑफ मेटल, ये आपको ऑक्सीडेशन नंबर का काम करेगा। और ऑक्सीडेशन नंबर जब भी निकालना हो टेक्स्ट बुक में, टेक्स्ट बुक में पेज नंबर 196, मुझे पेज नंबर भी याद हो गई है, टेक्स्ट बुक पेज नंबर 196 ओपन कर लेना, और उस 196 पे आपको क्या मिलेगा? एक टेबल मिलेगा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का। घी से डालना, घी से डालना, घी से डालना, नहीं तो उड़ जाओगे। मतलब सर आपके बोलना क्या चाह रहे हो? मैं ये बोलना चाह रहा हूं कि चार्ज ऑफ मेटल अगर आपको निकालना है, मतलब आपको ऑक्सीडेशन निकालना है, तो आपको लिजेंड के आयन के बारे में पता होना चाहिए। कहां से मिलेंगे? टेक्स्ट बुक से मिलेंगे, जो अपने को लर्न करके लेना है। तब उसके बाद सर तरीका क्या होता है, एग्जांपल दो जरा हमको। जैसे मैंने ले लिया आपके लिए, चांसेस बहुत ज्यादा होंगे ऐसे क्वेश्चन आने के। मैंने ले लिया A L F six three minus, ऐसा ले लिया मैंने, और हमको बोला गया चलो बताओ ए एल का ऑक्सीडेशन बताओ, तो हम क्या करेंगे, ए एल एफ का माइनस वन होता है, minus one into six minus six equal to minus three, minus three plus six, मतलब आंसर आ गया। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया क्या बोल रहा हूं मैं? कोई कंफ्यूजन है, कोई डाउट है कहीं पर भी किसी को भी? एक और क्वेश्चन देख बच्चा, एक और देख जरा चमचमाता हुआ। जैसे मैंने ले लिया, थोड़ा सा डेंजर ले लेते हैं, PT C L four N H two के बाहर दे दिया है सी एल, और बोल रहा है इसमें पीटी का ऑक्सीडेशन निकालो। बहुत ध्यान से सुनो, पीटी का ऑक्सीडेशन निकालो, पीटी का ऑक्सीडेशन निकाल बच्चा, कैसा करेगा? ये रहा PT, C L minus one into four minus four plus zero, C L का minus one equal to zero, क्या हो गया PT minus five equal to zero, ये मिल जाएगा PT equal to plus five. अब जो आया वो आया, हालांकि प्लस फाइव आता नहीं जनरली, पर ठीक है जो आ गया सो आ गया, ठीक है, आंसर आ गया प्लस फाइव। कोई डाउट कहीं पर भी किसी को भी? क्या मैं ये उम्मीद करके चल सकता हूं कि यहां पर बैठा हर एक बच्चा ऑक्सीडेशन निकालने जान गया होगा, ऑक्सीडेशन निकालने जान गया होगा कैसे निकालते हैं ऑक्सीडेशन? कोई डाउट कहीं पर भी? बिल्कुल नहीं सर। आगे देख बच्चा, आगे देख जरा, अब मैं आगे बढ़ने वाला हूं अगले कंसेप्ट की तरफ, जिसके अंदर अब हम बात करने वाले हैं कि टाइप्स ऑफ कॉम्प्लेक्सेस कैसे होते हैं, जो हमारे कॉम्प्लेक्स होते हैं वो किस तरह से पाए जाते हैं। टाइप्स ऑफ कॉम्प्लेक्सेस जनरली दो टाइप के होते हैं। पहला होता है कि based on ligand, based on ligand. कैसे सर? जैसे मैंने ले लिया, देख बच्चा यहां पर, अरे देख रहा मेरे भाई, मैंने बोला होमोलेप्टिक। होमोलेप्टिक का मतलब C O N H three six time है, स्क्वायर ब्रैकेट के बाद थ्री प्लस आ गया, मतलब सेम सेम लीजेंड होने चाहिए, बार बार सेम सेम रिपीट होने चाहिए, सेम सेम लीजेंड होने चाहिए। समझ में आया? यस, समझा बच्चा? दूसरा हेट्रोलेप्टिक, ये ले लिया मैंने हेट्रोलेप्टिक। बोलो ये बात समझ में आ रही है? जहां पर लीजेंड आपके अलग अलग रहेंगे, दो तीन चार कितने भी हो सकते हैं, बट अलग अलग दो तो रहेंगे, अलग अलग दो तो रहने वाले हैं। समझ में आया? यस, मोटिवेशन फॉर स्टूडेंट्स बोले सर फास्ट पढ़ाओ। बच्चा ट्राई कर रहा हूं, लेकिन अपने को कंसेप्ट समझा रहा हूं बच्चा, कंसेप्ट समझा रहा हूं तो थोड़ा सा जरा कंसेप्ट में थोड़ा रुकना पड़ जा रहा है, अदरवाइज मैं फास्ट लेके जा सकता हूं। चलो देखो यहां पर, इधर देखो बच्चा, इसके बाद दूसरा जो क्लासिफिकेशन इसी के अंदर, दूसरा जो क्लासिफिकेशन है जो होने वाला है बेस्ड ऑन, बेस्ड ऑन चार्ज। जैसे मैंने बोला केटाइनिक, केटाइनिक का मतलब है जिसके पास नेट चार्ज प्लस रहेगा, नेट चार्ज पॉजिटिव होना चाहिए, उसको बोलेंगे cationic. Sir net charge positive का मतलब नहीं समझा मुझे। नेट चार्ज पॉजिटिव का मतलब तो आपको यह समझना है कि जो सामने से पॉजिटिव बन जाए तो अच्छी बात है, अगर पॉजिटिव नहीं बना तो सर, अगर पॉजिटिव नहीं बना तो वो पॉजिटिव जैसा दिखना चाहिए, मतलब कि हाइड्रोलिसिस के बाद वो पॉजिटिव बनाना चाहिए। जैसे कि, जैसे कि C O C L two N H three two, एक सी एल ले लो, एन एच थ्री फोर कर दो, एन एच थ्री फोर ले लो, एन एच थ्री फोर और एक सी एल ले लो। अब मुझे पता है कि इसको जब मैं हाइड्रोलिसिस करूंगा ना, C O C L two N H four के बाद ये ए जी सी एल बाहर निकल जाएगा और ये होल कंपाउंड प्लस बन जाएगा। इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं केटाइनिक। आगे देख बच्चे, आगे देख जरा, आगे देख। अब आने वाला एनायनिक। एनायनिक में क्या बोलेंगे? बढ़िया एग्जांपल, या तो सीधा सीधा नेगेटिव चार्ज होगा, नेट चार्ज नेगेटिव होगा, मतलब एनायनिक का मतलब यह नेट चार्ज होना चाहिए आपका नेगेटिव, नेट चार्ज नेगेटिव, या हम बोल सकते हैं कि सीधा सीधा वो क्या होगा, हाइड्रोलिसिस करने के बाद नेगेटिव रिलीज करना चाहिए, हाइड्रोलिसिस करने के बाद नेगेटिव रिलीज करना चाहिए। समझ में आया? समझ में आया? यस यस यस, बोलो समझ में आया? Next neutral, no net charge, example के लिए नो नेट चार्ज, इस तरह के लोग रहेंगे एग्जाम्पल में। समझा? समझा बच्चा? नेक्स्ट क्या आने वाला है आपके लिए? नेक्स्ट आने वाला है आपके लिए कि भाई आईयूपैक नेम किस तरह से लिखा जाता है। दिमाग चलाओ, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आईयूपीएसी का पैटर्न समझना है। आईयूपीएसी जानने के लिए अगेन पेज नंबर 196 रट्टा मार डालो एकदम, घिस डालो एकदम। जब तक घिसाई नहीं होगी उस, उस वाले पेज की, तब तक ये चैप्टर में डर बना रहेगा, खौफ बना रहेगा, खौफ बना रहेगा, याद रखना इस बात को। चलेगा? यस। तो अब क्या करेंगे सर, आईयूपैक का रूल क्या है? पहले केटायन का नाम लिखने का, केटायन के बाद क्या है सर, फिर उसके बाद लीजेंड का नाम लिखने का। लीजेंड रहेगा कैसे? विथ प्रीफिक्स, विथ प्रीफिक्स। फिर, फिर मेटल का नाम लिखने का विथ ऑक्सीडेशन, वो भी किसमें? रोमन में। और लास्ट में एनायन, अगर कोई रहेगा लास्ट में तो एनायन लिखने का। इसके अलावा और क्या है सर इंफॉर्मेशन? एक इंफॉर्मेशन ऊपर दे देता हूं आईयूपैक के लिए कि जब कभी भी ईन, जब कभी भी ईन या ईडीटीए आ गए इन दोनों कंपाउंड के लिए, दो को बोलेंगे बिस तीन को बोलेंगे ट्रिस और चार को बोलेंगे टेट्राकिस। क्या ये बात समझ में आई? क्या ये बात समझ में आई? मैंने क्या बोला, समझ में आया बच्चा? मैंने क्या बोला, क्या ये बात समझ में आई? बोलो। अरे कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है? इन मतलब इथिलीन डायमाइन बीस, तीन मतलब ट्रिस, चार मतलब टेट्राकिस। क्या ये कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर है? यस सर। तो हम यहां पर बोलने वाले हैं कि भाई ये हमारा आंसर हो गया। अब हम क्या करेंगे, इस आईयूपैक के रूल को नीचे यूज करके देख लेंगे एक दो एग्जांपल में। जैसे हमको आ गया, हमको आ गया PtCl4 NH3 twice, ऊपर ले लिया माइनस, ऐसा कुछ डाल दिया। बोला इसका आंसर बताओ। पता है मुझे तुम्हें ट्रिस क्रिस में ही मजा आ रहा है। इधर देख बच्चा, क्या करोगे? NH3 का आईयूपैक नेम अमाइन। सर कहां से पता चल रहा है? पेज नंबर 196। एक ही पेज है जो आपको बढ़िया से घिसना है बैठ के, उसको घिस लो, आपको आधा ज्यादा टेंशन दूर। समझा? समझा? ओ भाई अपने हालात अपने जज्बात को जरा कंट्रोल करो तुम लोग, ठीक है? अपने इरादे यहां जाहिर मत करो। यहां देखो जरा, क्या बोलेंगे? डाई अमाइन का स्पेलिंग भी इंपॉर्टेंट है। टेट्राक्लोरो, सर माइनस लगा हुआ है, अगर माइनस लगा तो क्या करने का? अगर माइनस लगा तो क्या करने का? प्लेटिनेट बन जाता है ये, प्लेटिनेट ब्रैकेट के बाद आ जाएगा थ्री। समझा कैसे थ्री किया? ये फोर माइनस होगा, वहां जाके प्लस बन जाएगा, और ये माइनस वन है तो माइनस वन प्लस फोर मतलब प्लस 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 थ्री आ जाएगा। समझा? कोई डाउट किसी को भी कहीं पर भी? यस और नो? क्या ये कंसेप्ट एकदम क्लियर है? क्या ये कंसेप्ट एकदम क्लियर है? यस सर एकदम क्लियर है। तो मैं अब ये नहीं कि सर आईयूपैक हमको दस एग्जांपल करा के दिखाओ, कोई मतलब नहीं, क्योंकि आईयूपैक हम उतना करेंगे नहीं, कोई मतलब नहीं। आप एग्जांपल में जब आएगा तो देख लेना, चलेगा। यस और नो, कोई क्लियर, कोई डाउट है? एक और ले लूं, जगह बचा थोड़ा सा, थोड़ा सा जगह है। अगर मैंने ले लिया यहां पर C O E N twice H two O twice, ऊपर आ गया थ्री प्लस। अब बोलो इसका आंसर क्या होगा? चलो तुम भी क्या याद रखोगे, तुम भी क्या याद रखोगे सर पेज को क्या भरपूर यूटिलाइज कर रहे हैं एकदम, ऐसा लग रहा है फुल एकदम गरीबी में आटा गीला बोलते ना, ऐसा गरीबी में सर जी रहे हैं एकदम। अरे सर पेज आगे ऐड करो, खुशियां मनाओ, आपके इतना चिंता चिंता लिख रहे हो। अरे यार ये महा रिवीजन चल रहा है जहां पर आपको चैप्टर का सिनॉप्सिस क्विक तरीके से बता रहा हूं मैं, ठीक है, एकदम बढ़िया तरीके से चलेगा। बोलो क्या आएगा सर? पहले तो आएगा डाई एक्वा फिर आएगा बिस, ब्रैकेट में लिखने का ethylene diamine, ethylene diamine, bracket close, बोलने का कोबाल्ट, ब्रैकेट के बाहर three. That is the correct answer. समझ में आया? समझ में आया कैसे किया मैंने? कोई डाउट किसी को भी कहीं पर भी? यस, कोई कंफ्यूजन है? कोई डाउट? आगे बढ़ा जाए। Mind map, yes yes yes, kind of mind map ही हो रहा है तुम्हारे लिए। अगला देखो जरा यहां पर, आईपैक खत्म, अब आने वाला है E A N, Ian. Sir Ian बोलता क्या है? इयान हमको ये बोलता है, इयान हमको ये बोलता है कि जो इयान है ना वो बोलता है कि Z minus X plus Y कर दो। क्या कर दे बच्चे? Z minus X plus Y कर दो। क्या कर दो? Z minus X plus Y कर दो। क्लियर है? तो सर Z होता क्या है? Z को बोलेंगे एटॉमिक नंबर, X को बोलेंगे ऑक्सीडेशन नंबर, Y को बोलेंगे इलेक्ट्रॉन डोनेटेड बाय लिजेंड। तो इलेक्ट्रॉन डोनेटेड, इलेक्ट्रॉन मिला उसको लिजेंड से। कोई डाउट? अब एग्जांपल देखो जरा, एग्जाम में क्वेश्चन आ गया, यही क्वेश्चन ले लो, K four F E C N six, ऐसा क्वेश्चन आ गया, बोलेंगे इयान निकालो, या कभी कभी बोलते हैं कि इयान कौन फॉलो कर रहा है वो बताओ। दोनों का मतलब एक ही हुआ। इयान निकालो मतलब सिंपल सॉल्व करके लेना है, कौन इयान फॉलो कर रहा है उसमें भी सॉल्व करना है, लेकिन फॉलो वही करता है जिसका फाइनल नंबर इनर्ट गैस के बराबर आ जाए, इनर्ट गैस के बराबर आ जाए। जैसे इसको सॉल्व करेंगे, अब ये नहीं बोल रहा है कि फॉलो कर रहा है कि नहीं कर रहा, बस इयान निकाल के दिखाओ। इयान निकालने का कंडीशन क्या है बच्चा, ऊपर दिया है मैंने, एफई का ऑक्सीडेशन आपको ना चुटकी में निकालने आना चाहिए। अब ऑक्सीडेशन के लिए इतना टाइम वेस्ट मत करो, ये के वन प्लस फोर प्लस हो गया, यहां पर सिक्स माइनस टू आ गया, तो चुटकी में करने का E A N equal to Z minus X plus Y. Sir Z क्या है? जेड क्या है बच्चा? 26 बोलते हैं। एक्स कितना आया? 2। सर वाई निकालने नहीं आता हमको बच्चा, जितना भी यहां पर लीजेंड रहेगा और जितना नंबर दिया उसका, उसका डबल करो, 6 दिया तो 6 दूनी 12, समझा? अगर मोनोडेंटेड है, डाइडेंटेड है तो अलग नेचर हो जाएगा। फिर 24 प्लस 12 आ गया 36। क्या ये इयान रूल को फॉलो भी कर रहा है? तो आंसर है यस, बिकॉज ये इनर्ट गैस के बराबर आया। बोलो ये बात समझ में आई? क्या ये बात समझ में आई? बोलो क्या ये बात समझ में आई?
कोई कंफ्यूजन किसी को भी कहीं पर भी है तो बोलो। पिक्चर क्लियर हुआ कि नहीं हुआ बोलो। पिक्चर क्लियर हुआ? यस सर। तो मैं ये समझ के चलूं कि भाई इयान आपको एकदम बढ़िया से समझ में आ चुका है। एक और एग्जांपल लूंगा ताकि आप थोड़ा सा बोलते हैं ना, ज्यादा अलर्ट मोड में रहो, ज्यादा क्लियरिटी में जियो आप लोग, है कि नहीं, रेदर देन जस्ट ऐसे तुक्केबाजी करने से अच्छा। देखो इयान के अंदर जो और कंसेप्ट आ सकता है, जनरली आपको घुमा घुमा के यही पूछेंगे हर बार कि भाई आप बताओ इयान को कैसे सॉल्व करना है। एक, एक और एग्जांपल ले रहा हूं मैं, PT N H three four C L two plus one. चलो देखते हैं कि इसका आंसर कैसे निकालेंगे आप लोग। सर क्या, क्या होता है फॉर्मूला? तो हम बोलेंगे इयान का फॉर्मूला सेम है बच्चा, फॉर्मूला तो चेंज हुआ नहीं आज तक। Z minus X plus Y, यहां पर z equal to seventy eight होता है for your kind information. Sir x कितना होगा? तो ये हो गया माइनस टू, वहां जाके बन जाएगा plus two, plus two plus one plus three हो गया। वाई का आंसर देखो, ये हो गया आपका चार दूनी आठ और दो, चार दूनी आठ और चार बारह, वाई इक्वल टू बारह। इयान का फॉर्मूले में पुटअप करो, सेवेंटी एट माइनस तीन प्लस बारह, सेवेंटी फाइव प्लस बारह, एटी सेवन। एटी सेवन नहीं चलेगा, इयान तो मिला मुझे आंसर, लेकिन eighty seven is not correct, eighty seven is not correct, eighty seven is not perfect Ian rule को फॉलो करने वाला बंदा, समझा? यस, कोई डाउट, कोई डाउट कहीं पर भी, किसी को भी कोई कंफ्यूजन कहीं पर भी? क्या ये कंसेप्ट सबको ऐसे ही मिल रहा है एकदम? एटी सेवन सबको ऐसे ही मिला, बहुत बढ़िया। अगला कंसेप्ट अब यहां से शुरू होने वाला है, अब यहां से शुरू होने वाला है आइसोमेरिज्म। आइसोमेरिज्म, आइसोमेरिज्म क्या होता है? अगर हम सिंपल बोले तो same molecular formula, same molecular different structural को हम बोलते हैं आइसोमेरिज्म। मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम रहेगा लेकिन उससे निकलने वाला स्ट्रक्चर क्या रहेगा बच्चा आपका, अलग-अलग रहेगा, तब हम बोलेंगे आइसोमेरिज्म। स्टेबिलिटी कैसे पहचाने, मतलब अगर ये इनर्ट गैस के बराबर होगा तो बाय डिफॉल्ट वो इयान को फॉलो कर रहा है बच्चा, तब वो इयान को फॉलो कर रहा है। एटॉमिक नंबर, बड़े वाले का एटॉमिक नंबर एग्जाम में दिया जाएगा, बड़े नंबर वाले का दिया जाएगा, चलेगा, बड़े वाले का देंगे एग्जाम में, डोंट वरी, टेंशन मत लेके बैठो। यहां देख बच्चे, अब ये दो तरह से डिवाइड होता है, तो हम पहला डिवाइड ले लेते हैं, दो तरीके से डिवाइड है, हम समझते हैं पहले के डिवाइड को। पहला है आपके लिए स्टीरियो आइसोमेरिज्म, और दूसरा होता है स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म। जो स्टीरियो आइसोमेरिज्म उसको हम जरा आगे लेके चलेंगे तो हमको ऐसा लगेगा कि जो स्टीरियो आइसोमेरिज्म है वो जनरली आपको अरेंजमेंट ऑफ एटम के बारे में बता रहा है। किसके बारे में बात करेगा? अरेंजमेंट ऑफ एटम के बारे में बात करेगा। फिर से सुन लो, फिर से सुन लो, क्या बोल रहा हूं। जो स्टीरियो आइसोमेरिज्म है वो अरेंजमेंट ऑफ एटम के बारे में बात करेगा। जो स्टीरियो आइसोमेरिज्म है वो अरेंजमेंट ऑफ एटम के बारे में बात करेगा। क्लियर है? Yes sir, arrangement of atom के बारे में बात करेगा। इसके अंदर दो बंदे आते हैं जनरली, एक आता है ज्योमेट्रिकल जिसके अंदर सीस और ट्रांस निकलता है, और दूसरा आता है ऑप्टिकल जिसको कहीं ना कहीं इनंशियोमर आपने सुना होगा, जो इनंशियोमर पैटर्न दिखाता है। फिर आता है स्ट्रक्चरल वाला बंदा, तो ये तो यहां पे खत्म हो गया। अब आएगा स्ट्रक्चरल वाला बंदा। स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म में अलग अलग मिलने वाले हैं, अलग अलग मिलेंगे। देखते चलो पहले, जैसे स्ट्रक्चरल में मैंने पहला ले लिया, जो फर्स्ट मिलने वाला है मुझे, सुना होगा आप लोगों ने लिंकेज आइसोमर, लिंकेज आइसोमर। दूसरा लेने वाला हूं मैं जहां पर आपका कोऑर्डिनेशन नंबर के ऊपर रहेगा कोऑर्डिनेशन आइसोमर। तीसरा होता है आपके लिए आयोनाइजेशन आइसोमर बोल सकते हैं, काइंड ऑफ आयोनाइजेशन मतलब ब्रेकिंग होने की बात कर रहा है। चौथा सॉल्वेट या हाइड्रेट ऐसा कुछ होता है, सॉल्वेट आइसोमर बोल दो, ठीक है। लिंकेज आइसोमर क्या होता है सर, हमको जरा लिंकेज के बारे में बताओ पहले। लिंकेज आइसोमर क्या होता है, क्योंकि हमको ये नहीं पता कि लिंकेज बोलते किसको है। देखो जब मैं लिंकेज बोलता हूं ना तो ये बोल रहा है कि कैसे लिंक हो रहा है। जैसे कि आप एग्जांपल के लिए एम्बीडेंटेट पकड़ लो, एम्बीडेंटेट मेरे पास कोई है, मानते चलो कि मेरे पास एक एस सी एन है, दूसरा एन सी एस है। अब दोनों सेम है लेकिन एक एन से अटैच है, दूसरा एस से अटैच है। क्या करोगे, उसको बोलेंगे कि यार ये लिंकेज का इश्यू हो रहा है इसके अंदर। क्या हो रहा है बच्चा, लिंकेज का इश्यू हो रहा है, मतलब ये लिंकेज आइसोमर है। कोऑर्डिनेशन के अंदर हम क्या बोलेंगे कि भाई लीजेंड इंटरचेंज हो जाएंगे, जो लीजेंड है ना वो इंटरचेंज हो जा रहे हैं। क्या हो जा रहे हैं, इंटरचेंज हो जा रहे हैं। आयोनाइजेशन में आपका जो ब्रेकिंग होती है वो केटायन एनायन अलग हो जा रहा है। एक बार SO4 समझो, मान चलो बाहर है, फिर SO4 अंदर आ गया, Br बाहर चला गया, कोई भी प्लस माइनस आपका अंदर बाहर हो जाएगा, कोई भी प्लस माइनस आपका अंदर बाहर हो जाएगा। समझ में आया? Yes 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 yes, समझा बच्चे? कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन? चलो आगे बढ़े, सॉल्वेट हो चुका है बच्चे। अब आगे देख बच्चा, अब आगे देख जरा, अब जरा आगे देख, देख लो। अब बढ़ते हैं अगले कंसेप्ट की तरफ, जो बोल सकते हो कि इस चैप्टर के अंदर का लास्ट कंसेप्ट बोल सकते हो, काइंड ऑफ इंपॉर्टेंट तो होता है बहुत ज्यादा, valence bond theory. Valence bond theory, दिमाग चला बच्चा, ओ मेरे भाई, वैलेंस बॉन्ड थियरी। सबसे पहला question, high spin low spin, क्या आपने पढ़ाई किया घर पे? हाई स्पिन लो स्पिन, क्या आप लोगों ने हाई स्पिन का जो है उसको अच्छे से पढ़ लिया कि नहीं पढ़ लिया है? लो स्पिन वाले कंपोनेंट को अच्छे से पढ़ लिया कि नहीं पढ़ लिया है? जैसे कि हाई स्पिन में कौन आता है? हैलोजन एटम ज्यादा आते हैं, F C L B R I. Low spin में जैसे सी एन आ गया, एन एच थ्री आ गया, और क्या ले सकते हैं, इथिलीन डायमाइन आ गया, दिखाई दे रहा है। तो हाई स्पिन क्या करता है सर? हाई स्पिन क्या करता है जरा बताओ, हाई स्पिन का काम क्या है? हाई स्पिन क्या करेगा? तो हाई स्पिन जो है ना बच्चा, वो अपने लिजेंड को वैसे का वैसे ही पकड़ के रखेगा, अपने लिजेंड को वैसे का वैसे ही पकड़ के रखेगा। क्या बोला मैंने? हाई स्पिन जो होते हैं do not get paired, do not get paired, जबकि लो स्पिन वाले गेट पेयर्ड। लो स्पिन वाले क्या होंगे? Get paired. समझ में आया? यस, हाई स्पिन बच्चे ने लिखा है, जरा देख लो, S C N, S C N, C two O four extra जो दिया है, एस सी एन भी है, सी टू ओ फोर ऑक्सिलेटो भी आता है इसके अंदर, बहुत बढ़िया। लो स्पिन का भी बुक में जरा देख लो और क्या क्या एक्स्ट्रा दिया हुआ है, वो सब पढ़ के लेना है, वो सब पढ़ के लेना है, ठीक है। अब जो इंपॉर्टेंट चीज हमारे लिए आ रही है कि सर हम देखते कैसे हैं, जैसे कि एग्जांपल के लिए क्वेश्चन आ गया, सी ओ सी ओ क्या था, सी एन ले ले, चलो सी एन ले लेते हैं, सी ओ सी एन फोर टाइम्स ऊपर डाल दिया टू प्लस, ऐसा कुछ तो हमने डाल दिया, ठीक है, ऐसा कुछ तो कंपाउंड हमने ले लिया, बराबर है। कंपाउंड जरा देख लेते पहले, नहीं टू प्लस नहीं टू माइनस आना चाहिए, अब सही है। तो इसका हम वैलेंस बॉन्ड थ्योरी निकालते कैसे, एग्जाम में क्वेश्चन क्या आता है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बड़ा फेमस है, तो पहला क्वेश्चन जो आता है, बोलो जरा, जो पहला क्वेश्चन आता है अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बताओ। दूसरा क्वेश्चन जो पूछा जाएगा पैरामैग्नेटिक डायमैग्नेटिक बताओ। तीसरा जो क्वेश्चन आएगा हाइब्रिडेशन बताओ, उसके बेस पे ज्योमेट्री आती है। समझ में आया? समझ में आया मैंने क्या बोला? फिर से देख बच्चा, पहला क्वेश्चन जल्दी बोलो, पहला क्वेश्चन फटाफट बोल बच्चा, जल्दी बोल बच्चे, जल्दी बोल जरा। अरे पहला बोलना मेरे भाई कौन है?
यस यस यस, जल्दी बोलो, बोलोगे? First paramagnetic, diamagnetic, second unpaired electron, तीसरा ज्योमेट्री आ सकता है, चौथा हाइब्रिडेशन आ सकता है। ये चार पांच कंसेप्ट इसके अंदर से निकलते ही निकलते हैं, गारंटीड कंसेप्ट होते हैं। क्या करोगे बोलो? तो पहला काम है कि सीओ का जो नंबर है, जो भी सत्ताईस अट्ठाईस होता है, वो याद होना चाहिए। एग्जाम में दे भी सकते हैं, नहीं भी दे सकते। तीस तक का नंबर याद होना जरूरी है, तीस तक का नंबर याद होना जरूरी है, तीस तक का नंबर याद होना जरूरी है। समझ में आया? तीस तक का नंबर याद होना जरूरी है। क्लियर है एकदम? अब इसका नंबर सत्ताईस है, इसका सॉल्व किया तो कितना आ गया? सीओ टू प्लस आ गया। सीओ क्या आ गया? टू प्लस आ गया। अब क्या करेंगे? Argon, argon three D seven four S two, इस तरह से ले लो। Three D seven four S two ले लिया बच्चा आपने, चलेगा? यस सर, बिल्कुल चलेगा। यहां पर आ गया टू प्लस गायब, थ्री डी सेवन बच गया, एक दो तीन चार पांच छह सात, ठीक है। देख लो यहां पर, अब ये बन गया आपके पास थ्री थ्री बच चुका है जो आपको दिखाई दे रहा है, और यहां पर एस आएगा और यहां पर पी आ गया। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? यस और नो? यस और नो? चेक कर बच्चा पहले। तो ये आपको मिल गया इस तरह से, यहां पर हम बोलेंगे थ्री डी सेवन, ये फोर एस और ये मिल चुका है आपके लिए फोर पी। हमको कितना घर खाली करवाना है? घर कितने खाली चाहिए सर? हमको चार ही घर खाली करवाना है, तो चार घर तो यहां से मिल सकता है बड़े आराम से, कोई दिक्कत नहीं लग रही है। ये पीछे शिफ्ट हो सकता था लेकिन हो नहीं पाएगा बिकॉज ये अनपेयर्ड पैटर्न में जा रहा है। तो हमारे पास जो हाइब्रिडेशन यहां पर निकल कर आएगा वो बन जाएगा एस पी थ्री का पैटर्न मिल रहा है। अगर ये स्ट्रॉन्ग वाला होता, मतलब अगर ये हाई स्पिन वाला होता, हाई स्पिन वाला होता तो ये अपनी जगह पे बाय डिफॉल्ट ही रुक जाता। अभी लो स्पिन है, चाकर भी नहीं रुक पा रहा है, ठीक है। तो ये पीछे शिफ्ट होगा, लेकिन क्या ये आपको कैसे दिख रहा है? ऑड नंबर वाले दिख रहे हैं। कैसे दिख रहे हैं बच्चे? ऑड नंबर वाले दिख रहे हैं। तो ऑड नंबर होने की वजह से और एक्स्ट्रा ब्लॉक भी नहीं चाहिए। देखो दो ऑप्शन होता है ऑड नंबर वाले में, ऑड नंबर है आपके पास लेकिन आपको ज्यादा घर चाहिए, तब इसके बंदे ना स्विच होते हैं और एक्स्ट्रा बंदा उस डी के पास पी के पास चला जाता है जब जरूरत लगेगी तो। लेकिन अभी इसकी जरूरत नहीं होने वाली है बिकॉज यहां पर कुछ ऐसा डिमांड ही नहीं है। चार ही तो घर चाहिए, चार घर चाहिए तो आपके पास ऑलरेडी है। अब अगर ये आपका एस पी थ्री है तो क्या ये पैरा हो सकता है? यस। तो बहुत सारे बच्चे मुझे बोलते हैं कि सर अगर लो स्पिन है तो क्या मैं आंख बंद करके लिख दूं कि वो डायमैग्नेटिक होगा? मैंने बोला नहीं, ऐसा कभी नहीं करना, ऐसा कभी मत करना, क्योंकि कभी-कभी ऐसा हो जाएगा तुम्हारे साथ धोखा। समझ में आ रहा है? अगर यही क्वेश्चन ऐसा आया होता, अब ये सेम क्वेश्चन जस्ट अजम्पशन के लिए ले लो, ये सेम क्वेश्चन इस तरह से आया होता, समझो आ, निकल के रूप में आया होता, nickel C L four two minus ले लिया, इस तरह से दे दिया, बोलेंगे इसको सॉल्व करो, निकल टू प्लस बन गया, argon three D eight four S two, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ। अब यहां पर ये क्या हो गया आपके पास, थ्री डी बचा, यहां पर फोर एस इस तरह से बच रहा है, दिख रहा है, यहां पर फोर एस है, फोर पी है। अब ये हाई स्पिन है बच्चा, ये हाई स्पिन है, क्यों? क्योंकि सीएल आ गया। लेकिन सर ये पेयर में है, ये पीछे जा सकता है सर, इसमें तो मजबूरी थी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की, क्योंकि यहां पर ऑड नंबर थे, ये तो इवन नंबर है, ये तो जा सकता है पीछे, सर ये क्यों नहीं जा रहा है? अरे मेरे भाई ये सीएल क्या है, सीएल क्या है सर? सीएल तो हाई स्पिन है। हाई स्पिन में क्या लिखा है आगे, do not get paired, pairing नहीं बनेगी, मतलब यहां पर आप किसको देखने वाले हो, सीएल को देखेंगे, और उसके बेस पे आप क्या लेने वाले हो, डिसीजन। क्या डिसीजन आपका कि भाई यहां पर एस और पी मिलके क्या हो जाएंगे, एसपी थ्री बन जाएंगे। तो ये वाले बंदे एसपी थ्री होगा टेट्राहेड्रल, और आपका यहां पर आंसर आएगा कि ये जो आंसर होगा ये क्या होगा आपके लिए, ये हम बोलेंगे बाय डिफॉल्ट पैरामैग्नेटिक आ जाएगा। समझा? तो ये होता है वैलेंस बॉन्ड थियरी, ये होता है वैलेंस बॉन्ड थियरी। क्या बोलेंगे, वैलेंस बॉन्ड थियरी। इसके बाद क्या है सर, इसके बाद जरा देख लो यहां पर बेसिक सी चीजें हैं। सीएफटी, क्रिस्टल फील्ड थियरी, कुछ है नहीं उसके अंदर, डरो मत। बहुत से लोगों को लग रहा है कि सर हमको वही नहीं समझा है, अरे वो कुछ था ही नहीं तो, तो समझेगा क्या उसके अंदर, समझने के लिए कंटेंट होना चाहिए, कुछ कंसेप्ट था ही नहीं तो, तो समझेगा क्या? यस, एक बच्चा बोला सर कंसेप्ट नहीं समझ रहा है, कंसेप्ट अच्छे नहीं समझ रहा है क्योंकि तुमने ये डिटेल में पढ़ा ही नहीं होगा तुमने। ये कौन सा लेक्चर चल रहा है, एक सिनॉप्सिस का क्रैश कोर्स जैसा चल रहा है। यहां पर मैं बहुत स्प्लिट करके नहीं बता रहा हूं, यहां पर मैं रफली वो बता रहा हूं कि जो बच्चा पढ़ा होगा उसको समझ रहा होगा कि भाई हाई स्पिन बोले तो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, ये लोग ये याद करने का है, ये याद करने का। हाई स्पिन क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन अपनी जगह पे ही रखते हैं। हाई स्पिन क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन अपनी जगह पे रखेंगे, चलेगा। हाई स्पिन वाले कभी भी अपना इलेक्ट्रॉन पीछे नहीं सरकाते हैं, लेकिन जो लो स्पिन वाले हैं वो अपना इलेक्ट्रॉन पीछे शिफ्ट करते हैं। तो ये कुछ लो स्पिन वाले हैं, ये कुछ हाई स्पिन वाले हैं, इनको इलेक्ट्रॉन पीछे करने की नौबत आ जाती है, लेकिन अभी फिलहाल नहीं कर रहे क्योंकि ऑड नंबर में बिलोंग कर रहे हैं। तो ये आपको समझना पड़ेगा। समझ में आया? कोई डाउट कहीं पर भी, किसी में भी कोई कंफ्यूजन है, कोई डाउट है, कोई डाउट है बच्चा? यस। अरे बच्चा ये सीएन वाला जो है ना, अगर समझो कि मैंने उसको उठा के एक यहां डाल दिया, जस्ट, जस्ट एग्जांपल के लिए मैंने उठा के एक यहां डाल दिया समझो, तो ये वाला दो बंदे खाली हो गए मेरे, ये दोनों बंदे खाली हो गए। तो ये आप बोल रहे हो कि डी एक ले लो, एक एसपी ले लो, ऐसा एक मिनट रुको जरा, ये पॉसिबिलिटी अच्छा डी एस पी टू बन सकता है क्या? ये तो देखा ही नहीं मैंने। एक मिनट रुको बच्चा, यहाँ पे डी एस पी टू मुझे लगा कि शायद एक दो तीन चार, कितना बोला है? चार ना, हाँ तो एक अगर मैंने यहां से ले लिया डी दो तीन चार, हाँ यार यहाँ पे बन सकता है, मुझे लगा कि पी खाली नहीं हो रहा है, यहां पर तो एक पॉसिबिलिटी है, देखो यहां पर, यहां पे बन जाएगा बच्चा। ये क्या है बोला, चेक लो जरा, ये लो स्पिन है, लो स्पिन वाला क्या करेगा, ऑड नंबर होने के बाद भी पीछे ट्राई करेगा, इसका एक इलेक्ट्रॉन चला जाएगा पी में। हमेशा याद रखना एक इलेक्ट्रॉन बच्चा कहां जाएगा, पी में जाएगा। क्यों सर? क्योंकि वो शिफ्ट होता है पीछे की तरफ, जब ये पीछे शिफ्ट होगा ना तो जगह नहीं मिलेगी। देखो आप जरा देखो, ऐसे दिमाग चलाओ, एक दो तीन चार पांच छह सात, अब ये वाला बंदा यहां आ गया, ये घर खाली हो गया, ये वाला बंदा यहां आएगा। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? तो आप क्या बोलेंगे कि सर ये जो बंदा है ना, ये जो इलेक्ट्रॉन दिख रहा है, अगर मैं, अगर मैं ऐसा कर दूं कि ये वाले इलेक्ट्रॉन को जंप करा के यहां पे लेकर आ जाऊं, मतलब इस तरह से, और ये जो इलेक्ट्रॉन है मेरा, ये मेरा घर खाली कर देता है। अगर ये मेरा घर खाली कर देता है, देख बच्चे यहां पर, अगर ये मेरा घर खाली कर देता है, इसमें दो तरह के पैटर्न है, मुझे लगा शायद सेकंड वाला दिया है, मैं वो देख रहा था। आजा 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 आजा, रुक जा भाई, रुक जा जरा, मैं आपको वो वाला भी दिखा देता हूं। अब सही है, चलो इस वाले को मैंने यहां डाल दिया, मैं नीचे बनाऊं थोड़ा सा जगह आपके लिए, यहां पे तो छोटा सा बनाऊं एक छोटा सा यहां पर डी के लिए, जो बनेगा वो दिखा रहा हूं मैं। एक दो तीन चार पांच छह सात, मतलब अब जो है ये पेयरिंग करेगा इसके साथ, एक डी एक एस और पी का सिर्फ दो ही यूज होगा, डी एस पी टू बन जाएगा हाइब्रिडेशन, एस पी थ्री नहीं बनेगा, एस पी थ्री नहीं आएगा इसके अंदर क्योंकि ये आपका पैटर्न अलग हो चुका है। ये बन जाएगा आपके लिए, मैं दिखा देता हूं एक मिनट जरा, छोटे छोटे जगह में रखने पे मिटाने पर भी पूरा मिट जा रहा है एक्चुअली। चलो देख लो जरा, देख ले बच्चे, ये मिल गया फोर एस, ये मिल गया फोर पी। अब ये आपका ये शिफ्टिंग करेगा तो ऊपर वाला आंसर बन जाएगा, देखो D S P two answer बन जाएगा इस तरह से। मैं जो आपको बता रहा था ना, जो मैं बता रहा था कि वो कहां पे सिचुएशन होने वाला है, वो एग्जांपल जरा मुझे देख रहे हो तो एक मिनट जरा। कभी अगर ऐसा हो गया, देखो जरा यहां पर, अगर कभी ऐसा हो गया one two three four five six, रुको जरा, सिक्स सेवन ले लिया मैंने, आ, सेवन ले लिया, शिफ्ट हो रहा है और मुझे छह की जरूरत है। सोचो अगर मुझे छह की जरूरत होती, अजम्पशन लो जरा यहां पर, अगर मुझे यहां पर छह की जरूरत होती, फिर से देख बच्चे ये सेम एग्जांपल, लेकिन अगर मुझे छह की जरूरत पड़ती और ये शिफ्टिंग भी करेगा, शिफ्टिंग कर पाएगा क्या? जरा चेक करो, एक शिफ्टिंग किया, दो शिफ्टिंग किया सर, लेकिन घर तो एक ही खाली मिल रहा है, लेकिन मुझे छह चाहिए, एक दो तीन चार पांच नहीं हो पाएंगे, क्या करूंगा मैं? यही चीज तुम्हें समझाना था कि तब इस केसेस में ये जो बंदा है जंप करके आगे चला जाएगा डी वाले में, और यहां से दो डी खाली होंगे तब D to S P three हमारे आंसर आ जाएंगे। उस तरह का पैटर्न देखने के लिए मिलता है जब अगर आपको लोन, लो स्पिन वाला बंदा दिया हुआ है और अटैचमेंट छह जैसे लोग हो रहे हैं। अभी फिलहाल कितना अटैचमेंट बता रहा है वो? सिर्फ चार बता रहा है। कितना बता रहा है? चार बता रहा है। तो मैंने क्या किया, एक दो तीन चार पांच सात होने की वजह से छह सात, तीन अनपेड बच गए। अब ये लो स्पिन है, पीछे सरकाएगा अपने आप को, जैसे ये भाई साहब पीछे सरकाएंगे ये वाला उठ के यहां चला जाएगा, ऐसा बन जाएगा, और ये अकेला ऐसा बन गया। अब एक जगह खाली हो गई, एक जगह ये, एक जगह एस और ये दो जगह पी का, दोनों मिलेंगे डी एस पी टू बन जाएगा, जो कि स्क्वायर वाला आंसर बन जाता है, स्क्वायर प्लानर वाला आंसर बन जाता है। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? अब नीचे देख बच्चा, नीचे वाले में परफेक्ट एसपी थ्री आएगा जिसमें टेट्राहेड्रल बोलेंगे। चलेगा। क्रिस्टल फील्ड थियरी के लिए क्या बोलना है, एक तो पहले डी जनरेट याद रखो आप, टेक्स्ट बुक के अंदर जाके देखो आपको डी जनरेट दिया होगा, जहां पर डी ना दो पार्ट में डिवाइड होगा, डी दो पार्ट में डिवाइड होगा, D X Y Y Z, Z X, D X square और जेड स्क्वायर। तो लो एनर्जी ये रहेगा, हाई एनर्जी वो रहेगा। इस तरह से क्या करना है आपको, डिवाइड करना है। क्रिस्टल फील्ड थियरी में ये भी बताना है कि हाई स्पिन में लो स्पिन में कौन से लोग आते हैं। ये क्रिस्टल फील्ड थियरी का ही देन है, ये वीबीटी का देन नहीं है, क्रिस्टल फील्ड थियरी का ही देन है। समझ में आया? समझ में आया? कुछ डाउट है? ये कोई कंफ्यूजन? चलो अब यहां से शुरू हो रहा है आपके लिए मोस्ट, देख लो देख लो, what type of ligand is ethylene diamine? जल्दी जल्दी बोलो, इथिलीन डायमाइन किस टाइप का लिजेंड है? सर ये तो बायडेंटेट होता है, सबको पता है, इतना क्या हम टाइम पास करेंगे, बायडेंटेट होता है। देख बच्चा ध्यान से, identify a pair that represents linkage isomer. देखो ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा चांसेस हैं, इस तरह के क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज्यादा, जितना बोला जाए उतना ज्यादा चांसेस के रहेंगे। फटाफट दिमाग चलाओ, आंसर बताओ, what will be the right answer for this question? बोलो, देख लो एक बार, अब सही है, चेक कर बच्चा, चेक करो जरा आंसर क्या होने वाला है। लिंकेज बोला है, लिंकेज मतलब क्या होना चाहिए? लिंकेज मतलब क्या मैं बोल सकता हूं कि ए आंसर हो सकता है क्या? कितने लोग इस बात से एग्री करेंगे सर ए आंसर होगा? क्यों? बिकॉज एन, एन और ओ ये आपको लिंकेज दिखा रहा है। ये क्या दिखा रहा है? लिंकेज दिखा रहा है। ध्यान देना अच्छे से। अगला question, which among the following compound has lowest Oxidation states of iron, फोड़ दो, फोड़ दो, इससे इजी नहीं मिलने वाला बच्चा, इससे इजी नहीं मिलेगा। बस तेरे को थोड़ी सी मेहनत करना है, थोड़ी सी मेहनत करना है। बोल जरा आप, अरे यार दिमाग चलाना जल्दी से, दिमाग चला जल्दी से। मुझे तो फील आ चुका है कौन सा सबसे अच्छा आंसर आने वाला है, चमचमाता हुआ। आपको भी फील आ गया होगा, आपको भी फील आ गया होगा। जल्दी बोलो। आपको पता है कार्बोनिल कितना ऑक्सीडेशन दिखाता है? पेज नंबर 196 पे ये क्या लिखा हुआ है आगे? न्यूट्रल लिखा है सर, मतलब कि F E C O five को अगर मैं सॉल्व करूंगा, F E plus zero into five equal to zero, मतलब एफ ई इक्वल टू जीरो आ जाएगा। क्या ये बात समझ में आई? क्या ये बात समझ में आई? बिल्कुल समझ में आई। अगला कंटेंट, अच्छा उसमें मार्किंग किया कि नहीं किया? नहीं, मार्किंग नहीं किया। Right answer number A. Next अगला question, what is the ion of central atom in this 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 compound? जल्दी बोलो। Ion Z minus X plus Y, Z चौबीस, एक्स तो सीधा जीरो हो जाएगा, वाई बारह, आंसर आ गया thirty six. Right answer number B. समझा? एक बच्चा बोला सर इनर, इनर वाला ऑर्बिटल, इनर और, और आउटर क्या होता है? इनर मतलब बच्चा जो मैं डी यूज कर रहा था ना पीछे, एस वाला, एस के पीछे, वो इनर था। और अगर तुम पी के आगे वाला जो यूज करोगे, पी के आगे वाला जो यूज करोगे उसको हम बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे आउटर। समझ में आया? समझ में आया? अभी identify complex which form following that involve an ambident ligand. Ambident किसके अंदर होता है? एम्बिडेंट लिजेंड किसके अंदर है, ऐसा पूछ रहा है वो। देखो जरा पढ़ो पहले, एम्बिडेंट किसके अंदर पाया जाता है? थायोसाइनेट के अंदर होता है कि नहीं एम्बिडेंट? बोलो, थायोसाइनेट के अंदर हो सकता है कि नहीं? जैसे यहां पर हेक्सासाइनो नहीं होगा, ट्राई ऑक्सिलेटो इसमें भी नहीं होगा, ट्राई अमाइन थायो इसमें होगा, पेंटामाइन एक्वाकोबाल्ट। तो राइट आंसर हो गया नंबर सी। हमको पूछा क्या, पढ़ो पहले क्वेश्चन पढ़ो, क्वेश्चन पढ़ो बच्चे पहले। पूछा कि एम्बीडेंटेट वाले को पहचानो, बस यही बोला है। यस, एम्बीडेंटेट वाले को पहचानो, यही बोल रहा है बच्चा, और कुछ नहीं बोल रहा है मेरे भाई, टेंशन क्यों ले रहे तू? अगला क्वेश्चन आपके सामने चमचमाता हुआ, identify the formula of potassium trioxalato aluminate. Difficult है थोड़ा सा, पोटेशियम पहले आ जाएगा, फोर नहीं मतलब के आएगा, बाद में trioxalato C two O four three times aluminate बोला है, तो इतना तो आने वाला है, बट अभी के कितना आएगा वो देखना पड़ेगा, के कितना आएगा वो देखना पड़ेगा।
थ्री बोला है ना यहां पर, अगर मैं इसको थ्री ले लूं तो ये plus three aluminium minus six equal to zero, perfect. ये या ये, यहां पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। C is the correct answer. Next question, identify monodentate ligand from the following. Mono वाले बंदे कौन से? ओ माय गॉड, मोनो वाले बंदे कौन से भाई? Mono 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 mono. Next question, coordination number of cobalt ion hexa. चलो ये बढ़िया क्वेश्चन है। कोऑर्डिनेशन नंबर पूछा जाता है, कई बार लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होता है, कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होता है। कोऑर्डिनेशन नंबर जो होता है ना बच्चे, लिजेंड का नंबर, बट जो डोनर एटम दिखाएगा। तो जैसे यहां पर बोला हेक्सा अमाइन कोबाल्ट और आ गया आयोडाइड, तो इसका तो कोई काम नहीं है। हेक्सा अमाइन मतलब छह आ गया, हेक्सा अमाइन मतलब छह आ गया, सीधा सीधा समझा। Next, what is the value of electron donated by ligand molecule in a complex if EAN is 35 and Fe? मतलब ये क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है कि EAN equal to Z minus X plus Y है। अगर ईआन का नंबर 35 है, सॉरी ईआन का नंबर कितना है, हाँ ईआन का नंबर 35 है बराबर, Z F E का 26 है, X तो हमको पता ही है 3 आ रहा है, तो Y निकालो। कितना आ रहा है बच्चा, 12, 12 आ रहा है, कुछ और आ रहा है सर, हमको तो 12 ही मिल रहा है। 5 में से 3 गया 2, 3 में से 2 गया 1। Which of the following statement is not correct about COF6 plus 3? बोलो। मेरे ख्याल से नॉट करेक्ट में तो पहला आंसर ही झोल लग गया मुझे, पहला आंसर ही पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है कि झोल है। क्या बोलती public? COF6, F6 है भाई, F है तो हाई स्पिन आना चाहिए ना, लो स्पिन क्यों दिखा रहे हो? देयर आर 4 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, ये अंदर अंदर सॉल्व करने में मिलेगा, पैरामैग्नेटिक ऑक्टाहेड्रल, ठीक है, पहला ही मिल गया आंसर तो टेंशन नहीं। Which among the following complexes exhibits geometrical as well as optical isomer? तो वो ज्योमेट्रिकल का एक लॉजिक है, क्या होना चाहिए बच्चा ज्योमेट्रिकल में? दो बंदे अलग अलग होने चाहिए, हेट्रोलेप्टिक होने चाहिए। क्या होने चाहिए? हेट्रोलेप्टिक। अगर हेट्रोलेप्टिक है तो ही आपका होने वाला है। NH3, H2O, Cl, ये तो है, लेकिन दो बंदे सेम सेम भी होने चाहिए। यहां पर Cl2 सही दिख रहा है, बट ये थोड़ा सा झोल लग रहा है। यहां पर दो अलग अलग है, ये सही लग रहा है आंसर में। रुको क्या बोला है वो भी देखना पड़ेगा, हमको दो चीज बोला है ना, सिर्फ ज्योमेट्रिकल बोलता तो समझ में आता, ज्योमेट्रिकल एंड ऑप्टिकल बोला है, मतलब उसको मिरर के सामने भी रख के देखना पड़ेगा, और मिरर के सामने अगर रख, रख के सामने देखना है तो आपको ज्यादा अटैचमेंट नहीं करना, चार ही अटैचमेंट होने चाहिए आपके, क्योंकि नहीं तो फिर वो रिपीट होने लगेंगे। तो आपके पास चार अटैचमेंट वाले कौन से हैं? दो यहां पर, दो यहां पर, ये चार हो गए। लिजेंड छह रहेंगे, टोटल छह रहेंगे, बट चार होने चाहिए। ये तो सेम सेम हो गया, ये दोनों भी चार दिख रहे हैं, लेकिन क्या ये, क्या ये ऑप्टिकल दिखाएंगे, वो बड़ा डाउट है।
क्या ये ऑप्टिकल दिखाएंगे? ये कितना है, एक दो तीन चार, ये भी चार, ये भी चार, तो ये चार वाला तो गया, तो आंसर आ जाएगा आपके लिए नंबर बी, क्योंकि ये आपका यहां पर क्या दिखा रहा है, octahedral. Octahedral by default cis and trans दिखाते हैं, पहला कंडीशन, प्लस ऑप्टिकल भी बड़े आराम से दिखाएंगे, ठीक है, ये ध्यान देना। ऑक्टाहेड्रल का इंपॉर्टेंस है, ऑक्टाहेड्रल का इंपॉर्टेंस है, right answer number B. Next, identify type of hybridization in nickel, ये टू लिखा हुआ है, टेंशन मत लेना, जिसका नंबर टू है nickel ion in C N I C L four two minus. यही तो मैंने कराया था यार, अरे यही तो कराया था, टिक मार्क करो सी आंसर, यही कराया था ना मैंने, पीछे कुछ और कराया था, एन आई सी एल वाला ही कराया था ना भाई, एस पी थ्री आया था हमारा। देखो फिर से देख लो एक बार जरा, N I C L four two minus में एन आई मिल गया प्लस टू, आर्गन क्या बोलेंगे three D eight four S two, N I two plus में आर्गन थ्री डी एट, एक दो तीन चार पांच छः सात आठ, ये मिल गया दो अनपेयर्ड, लेकिन सर ये सी एल है तो जंपिंग नहीं करने वाला है, बचा कौन, एस और पी बचा, इसको मर्ज कर दिया, आंसर आ गया एस पी थ्री। समझा क्या? ओ भाई समझा कि नहीं समझा कुछ? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी जल्दी करो सर, पनवेल निकलना है। क्या बात है, क्या बात है। What is number of unpaired electron in CO two three plus? बोल बच्चे, कोई लीजेंड नहीं है, सिर्फ सीओ थ्री प्लस है डायरेक्ट। आर्गन दो यहां से ये गया तो बच गया थ्री डी सिक्स, और थ्री डी सिक्स का मतलब छह, अनपेड मत बोल देना, एक दो तीन चार पांच छह, सर चार आ गया, चार अनपेड आ गया चार। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? Next, which element following is present in cisplatin? क्या बात है, सिस प्लेटिन में क्या प्रेजेंट होता है? सिस प्लेटिन में प्लेटिनम प्रेजेंट रहेगा, बिल्कुल सही। यस और नो? यस और no? Next, four different coordination number A B C D have ion, ion number 18, 36, 54, 35. Identify the compound that does not obey ion rule. क्या क्वेश्चन है भाई, क्या कॉमेडी कर रहे हो हमारे साथ? ये सब इनर्ट गैस है तो ये फॉलो करेंगे, 35 वाला नहीं करेगा, मतलब डी वाला नहीं करेगा, तो राइट आंसर हो गया डी। क्या लिखेंगे आंसर में?
D thirty five is not a inert gas atomic number. चलो आगे बढ़ो। बायोमॉलिक्यूल्स, ये हुई ना बात, बायोमॉलिक्यूल्स की तरफ आ गए। क्या बात है भाई, एक एक चैप्टर जो है कि बढ़ता जा रहा है, टूटता जा रहा है, एकदम रगड़ते जा रहे हैं हम एक एक चैप्टर को। यस, सही बात है, यस और नो। छह आएगा ना, कितना बोल रहा है भाई, बारह डिवाइड बाय छह। एक मिनट बच्चा, बारह डिवाइड बाय छह बोल रहा है। पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन पूछा था कि यहां पर गलती हो सकती है, पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन में फर्क है, पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन या फिर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन। क्या बोला है पढ़ो जरा बच्चा, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पूछा है। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मतलब कितने इलेक्ट्रॉन आएंगे, ये जो बारह नंबर ये बराबर है। अगर पूछ देगा पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन तब आप छह से डिवाइड कर देंगे। आया समझ में? आया समझ में? कोई डाउट किसी को भी कहीं पर भी? अगला क्वेश्चन हो चुका है, आ चुके हैं बायोमॉलिक्यूल्स नामक खतरनाक चैप्टर की तरफ। खतरनाक तो नहीं बोलूंगा, ये अगेन बायोलॉजी से भरा हुआ है। इसका केमिस्ट्री वाला पार्ट आपको समझो मैं यहां पे बताने वाला हूं। बायोलॉजी वाला पार्ट आपको रीड करना है, मैं बार बार बोल रहा हूं क्योंकि रीडिंग में कोई मतलब नहीं है। रीडिंग तो मैंने करवाया है कई बार, ठीक है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है, एकदम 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 इंपॉर्टेंट चीजें आने वाली हैं। सीएफटी में बच्चा क्वेश्चन नहीं है। अरे बच्चा आशुतोष, सीएफटी में क्या पूछे तेरे को बताया मैंने क्लास में। डी जनरेट पढ़ के जा, D X Y Z Y Z इस तरह से पढ़ के जा, और यहां पर आपको D X square minus D X square minus Y square और डी जेड स्क्वायर, ठीक है। और उसके ligand high spin low spin कौन से आते हैं वो पढ़ के जा, बस वही है, तेरे को बोलता रहा हूं मैं कब से। यस बोलो, स्टार्ट किया जाए। पीसीएम वालों का दुश-, दुश्मन, बिल्कुल सही, पीसीएम वालों का दुश्मन ये चैप्टर है। चलो शुरू करते हैं विदाउट एनी डाउट। चैप्टर क्या है सर? बायोमॉलिक्यूल्स। बायोमॉलिक्यूल्स क्या होता है? बायोमॉलिक्यूल्स में पहला आता है कार्बोहाइड्रेट्स। कार्बोहाइड्रेट्स जो है ना, कौन से लोग होते हैं जो ऑप्टिकली एक्टिव होंगे, पॉलीहाइड्रोक्सी अल्डिहाइड, पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन दिखाएंगे। सिंपल, क्या बताएंगे? पॉलीहाइड्रोक्सी अल्डिहाइड, पॉलीहाइड्रोक्सी अल्डिहाइड और पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन बताएंगे, ध्यान देना इस बात को। तो ये बायो हाइड्रो, कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में इंफॉर्मेशन है। कार्बोहाइड्रेट्स को पहले इस रूप में देखा गया C X H two O Y के रूप में, देख लो C X H two O Y के रूप में देखा गया। हालांकि ये सक्सेस नहीं हुआ, तब उसके बाद ये थियरी, ये वाला जो डेफिनेशन वो प्रॉपर आया। फिर बाद में आया classification of carbohydrates, classification of carbohydrates. Carbohydrates में क्या आया बोलो, तो आया कि भाई ये मोनोसेकेराइड होता है। ये क्या होता है बच्चा, मोनोसेकेराइड है। अब जो मोनोसेकेराइड है वो do not decompose into simpler sugar, simple, do not give simpler sugar, do not give simpler sugar on hydrolysis, do not give simpler sugar on hydrolysis. समझ में आया? Do not give simpler sugar on hydrolysis, ये दिमाग में सेट कर लो एकदम, ये बिल्कुल भी हाइड्रोलिसिस के बाद सिंपलर शुगर नहीं देगा। क्लियर है? इसके बाद आता है आपका मोनोसेकेराइड। आगे आप देखेंगे तो फर्दर डिवाइड होता है ये दो पार्ट में, ये फर्दर डिवाइड होगा अल्डोजेस, कीटोजेस। अल्डोजेस जिसके अंदर हम बोलेंगे अल्डिहाइडिक ग्रुप होता है, अल्डिहाइडिक ग्रुप रहेगा जिसके, जिस, जिसके अंदर एग्जांपल्स आ सकते हैं अल्डोट्रायोज, अल्डो टेट्रोज, इस तरह के लोग दिखेंगे। और दूसरा आता है कीटोज, कीटोजेस, जिसके अंदर आपको मिल जाएगा कीटोनिक ग्रुप मेजरली। बट अगर हम आगे की बात करेंगे तो वापस सेम कीटोट्रायोज, कीटोटेट्रोज, ऐसे लोग मिल सकते हैं। क्या ये बात समझ में आई? एकदम बढ़िया सही। क्लासिफिकेशन आपका सिर्फ ये मोनो वाला बताया मैंने। अब हम बात करने वाले हैं ऑलिगोसेकेराइड। नेक्स्ट आने वाला है आपके लिए ऑलिगोसेकेराइड। देखो जरा ध्यान से, नेक्स्ट क्या है बच्चा आपके लिए ऑलिगो, ऑलिगोसेकेराइड। ऑलिगोसेकेराइड का मतलब है which give 2 to 10 Monosaccharide which gives two to ten monosaccharide. Condition apply है, दो से दस ही मिलने वाला है। इसके अंदर फर्दर आपको हो सकता है शायद से, जैसे कि डाइसेकेराइड, ट्राइसेकेराइड, टेट्रासेकेराइड, ये इंपॉर्टेंट भी है। डाई के अंदर जो है सुक्रोज, ग्लूकोज प्लस फ्रुक्टोज का कॉम्बिनेशन, ट्राई के अंदर raffinose, glucose fructose plus galactose का कॉम्बिनेशन, टेट्रोज के अंदर स्टैचोज, स्टेचोज, स्पेलिंग नहीं पता चल रहा है क्या है भाई, देख लो जरा तुम लोग। Glucose fructose plus two galactose, stachyose क्या होता है स्पेलिंग देख लेना एक बार, समझ में आया। ओलिगो के बाद आता है पॉली, फिर आता है बच्चा आपके लिए पॉलीसेकेराइड, देखो यहां पर, फिर आपके लिए आता है पॉली, पॉलीसेकेराइड, दिख रहा है? यस सर। पॉली वाले में क्या बोलेंगे? पॉली वाले में क्या बोलेंगे? Which give large number of monosaccharide, which gives large number of monosaccharide, simple एकदम, टेंशन ही नहीं। एग्जाम्पल स्टार्च, सेल्यूलोज, ऐसे लोग हमारे एग्जाम्पल्स हो जाएंगे। कोई डाउट किसी को भी कहीं पर भी? यस, मजा आ रहा है एकदम, चुटकियों में यहां तक खत्म हो गया। देखो बायोमोलिक्यूल्स इजी होने वाला है, टेंशन लो मत। अब आने वाला है प्रिपरेशन ऑफ ग्लूकोज। प्रिपरेशन कैसे करते हैं? सुक्रोज में पानी मिलाकर H plus लेते हैं। सर कैसे? C twelve H twenty two O eleven पानी मिलाया डाइल्यूट एचसीएल के साथ में, C six H twelve O six, C six, C six H twelve O six, ये हमारा आंसर हो गया। दूसरा मेथड, स्टार्च में पानी मिलाकर C six H ten O five plus H two O, ये मिल गया आपके लिए ग्लूकोज। ये किससे बनाया सर आपने? स्टार्च से बनाया, स्टार्च। बोलो ये बात समझ में आ रही है सर? ये ऊपर वाला कौन सा मेथड है? तो ऊपर वाले को बोलेंगे लेबोरेटरी मेथड। नीचे वाला कौन सा मेथड है? इंडस्ट्रियल मेथड या कॉमर्शियल मेथड। समझा? कोई डाउट किसी को भी कहीं पर भी? सर ग्लूकोज क्या है? ग्लूकोज अगर हम देखेंगे तो एक डेक्स्ट्रोरोटेटरी बंदा है ये, इंडिविजुअल देखेंगे तो डेक्स्ट्रोरोटेटरी है, इसलिए उसको ग्लूकोज को डेक्स्ट्रोज बोलते हैं। और फ्रुक्टोज एक लाइवोरोटेटरी है, इसलिए उसको लाइवलोज बोलते हैं, लाइवलोज बोलेंगे। ग्लूकोज नियर अबाउट प्लस 52.4 है, जरा चेक कर लो एक बार, ये प्लस 92.7 है या 52.4 या 7 ऐसा कुछ तो है। कितना है बच्चा जरा देख लो एक बार, ये जरा चेक कर लो एक बार कितना इसका वैल्यू है। 90 मतलब 52 पॉइंट कितना है, 52.7 है, 4 और इस पे कंफ्यूजन होता है मुझे, पक्का ना 52.7, तो यहाँ पे 92.4 आ जाएगा, माइनस 92.4। याद कर डालो सर, ये इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा मेरे भाई, बहुत ज्यादा। अब आने वाला है कि कौन कौन से रिएक्शंस करते हैं ये लोग, रिएक्शंस करते हैं और क्या बनाते हैं, क्योंकि देखो कंफर्मेशन बोल सकते हैं इंपॉर्टेंट है। तो अगर मैं बोलूंगा बायोमोलिक्यूल्स के अंदर जो ग्लूकोज है उसकी बात करने वाले हैं। अब यहां पर हम हावर्थ हावर्थ के बारे में ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, हावर्थ का नंबरिंग बस आपको यह पता होना चाहिए, ट्रिक बताऊंगा आपको जिससे शॉर्टकट आपको एकदम समझ में आ जाए क्या है, ठीक है। ध्यान दे बच्चे, यहां पर देखो, यहां पर अगर मैं बोलूं कि मेरे को सबसे पहले ग्लूकोज का रिएक्शन है कि एक्शन ऑफ एच आई, ये देता क्या है रिएक्शन, ये क्या देगा, क्या कंफर्मेशन देगा? 6 carbon in a straight chain in glucose, 6 carbon in straight chain in glucose. समझ में आया? समझ में आया? 6 carbon in straight chain in glucose. दूसरा दो रिएक्शन है, ये मिलाओ एंड ये मिलाएंगे, इससे बनता है ग्लूकोजाइम, इससे बनेगा ग्लूकोसाइनोहाइड्रीन। साइनोहाइड्रीन लिख दो इस तरह से, साइनोहाइड्रीन। समझे? ये जो बंदा है ना, ये दोनों एक ही कंफर्मेशन देंगे। कौन सा कंफर्मेशन? अल्डिहाइडिक या कार्बोनिल बोलो आप, कार्बोनिल ज्यादा बेटर रहेगा।
Carbonyl conformation. Next, next देख बच्चा, अगर मैंने मिला दिया ब्रोमीन वाटर के साथ, मतलब ये भाई साहब क्या बोलेंगे कि ग्लूकोज जो है ना वो बन चुका है ग्लूकोनिक एसिड, मतलब ओनली अल्डिहाइड कंफर्मेशन, केवल अल्डिहाइड का कंफर्मेशन है। और अगर मैंने मिला दिया H N O three, oh my God, तब ग्लूकोज बन जाएगा सैक्रिक एसिड बच्चा, क्या बन जाएगा? और कंफर्मेशन किसका होगा? प्राइमरी अल्कोहल का, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, प्राइमरी अल्कोहल कंफर्मेशन, कंफर्मेशन, ठीक है, कंफर्मेशन। नेक्स्ट, अगर मैंने ग्लूकोज में मिला दिया, बोलो एसिटिक एनहाइड्राइड, मालूम है क्या देता है ये कंफर्मेशन में? ये देता है five hydroxyl group, five hydroxyl in glucose देता है ये। क्या देता है? फाइव हाइड्रोक्सिल इन ग्लूकोज। भाई ये टाइटल बड़े इंपॉर्टेंट है, याद रखना, टाइटल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इस बात का ध्यान देना एकदम, टाइटल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलेगा? यस, बोलो। टॉपर बैच में लेक्चर कितने बजे होने वाला है? नाइन थर्टी होगा बच्चा टॉपर बैच में, टॉपर बैच में लेक्चर नाइन थर्टी होगा, नाइन थर्टी तक ये खत्म हो जाएगा, डोंट वरी। चलेगा? कोई दिक्कत, कोई डाउट कहीं पर भी, किसी को भी कोई कंफ्यूजन है बच्चे? आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ा जाए, चलो आगे बढ़ते हैं। फाइव हाइड्रोक्सिल इन ग्लूकोज। अब आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा हवार्थ की तरफ बढ़ते हैं। अगर मैं बोलूं हवार्थ प्रोजेक्शन फॉर्मूला यूज करना है, स्मिथ माइकल लॉर्ड, अरे स्मिथ माइकल लॉर्ड का ट्रिक मालूम है कि भूल गए तुम लोग? अरे हम भूल गए, भूल गए तो भाई काम नहीं बनने वाला है। इधर देखो जरा, स्मिथ माइकल लॉर्ड की एक गर्लफ्रेंड है जो बहुत ही गुड गर्ल है, जो हमारे यहां पर ज्ञान गंगा ट्यूटोरियल्स मतलब जीजीटी में पढ़ती थी। समझा? समझा? कुछ दिक्कत, कोई डाउट किसी को भी कहीं पर भी बोलो।
बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया मैंने क्या बोला? फिर से देखो जरा, फिर से देखो, यस फिर से देखो बच्चा। स्मिथ, स्मिथ माइकल लॉर्ड की एक गर्लफ्रेंड है जो बहुत ही गुड गर्ल थी, जो जीजीटी में पढ़ती थी। अब इसको क्या करने का, इसको क्या करने का, alpha beta alpha alpha beta beta, ये ट्रिक हो गया तेरा, ये पूरा तेरा ट्रिक तेरे सामने है, समझा? यस यस यस। अगर आपको मॉक टेस्ट में 36 आ रहे तो 45 आ सकता है बच्चा, आराम से आ जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं रहेगी। अगला कंटेंट, अगला कंटेंट क्या है सर? इधर देखो जरा, अगला कंटेंट क्या है, ध्यान से देखो, समझ में आएगा क्या है। अगला कंटेंट क्या, अगर मैंने ले लिया सेल्यूबायोज, मैंने ले लिया सेल्यूलोज, अमाइलोज, अमाइलोपेक्टिन, अगर मैंने ये सब ले लिया तो इनका क्या ट्रिक है सर? इनका ट्रिक है कि सब जगह ग्लूकोज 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 ही लगाओ, सब जगह ग्लूकोज लगा दो, glucose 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 glucose. अब इनके वर्डिंग को देखो, बाय मतलब बीटा और बाय मतलब दो, बीटा ग्लूकोज। सेलुलोज भी बीटा ही रहेगा लेकिन ये पॉलीमर रहेगा, तो यहाँ पे लगा दो पॉलीमर। सर अमाइलोज और मेल्टोज तो सेम सेम लग रहे हैं, इसका मतलब ये क्या रहेगा, पॉलीमर। अमाइलोज से ए आया, ए से अल्फा बोलने का, ये भी क्या रहेगा, पॉलीमर, इसको ब्रांच पॉलीमर बोलते हैं, ये भी अल्फा अल्फा आ गया। ये सब ट्रिक आपको बताया गया है, तो रिवीजन चल रहा है एक तरह से। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? कोई डाउट है? अब मैं इसमें ये नहीं जाऊंगा कि भाई ये इसके साथ ऐसे अटैच होगा वैसे अटैच होगा, वो आपको करना है। जैसे कि हवार्थ में एग्जाम में क्वेश्चन आ गया, देखो यहां पर जैसे सुक्रोज नो फ्री अल्डिहाइड, जब नो फ्री अल्डिहाइड तो हम क्या बोलेंगे, नो फ्री अल्डिहाइड में क्या बोलते हैं बच्चे हम लोग, क्या बोलते हैं, नॉन रिड्यूसिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कौन, सुक्रोज। बाकी सब के अंदर कहीं ना कहीं अल्डिहाइड फ्री फॉर्म में मिलता है। सर एक करके दिखाइए ना हमको तो हमको समझ में आएगा। जैसे कि आप ले लो मेल्टोज ले लो, चलो मेल्टोज ले लिया, मेल्टोज ले लिया, तो इसको इस तरह से बनाना पड़ेगा। मेल्टोज किसका कॉम्बिनेशन है, ग्लूकोज अल्फा अल्फा का। तो ये आपको बनाना तो नहीं है, आपको पहचानना होगा, ठीक है। इस तरह से आपने ये कंपोनेंट पकड़ लिया। अल्फा नंबर है तो अल्फा का OH नीचे आता है, 4 नंबर भी OH नीचे जाएगा इस तरह से, यहां से इसको तोड़ दो इस तरह से, ये आपका आंसर होने वाला है। समझ में आया? अब इसमें कौन से दो लोग आपस में चिपकेंगे, ये दो लोग चिपकेंगे। किस तरह से चिपकेंगे, इस तरह से चिपकेंगे, दिखाई दे रहा है? तो ये जो अल्डिहाइड दिख रहा है ना, ये फ्री फॉर्म में बचा है, फ्री अल्डिहाइड। और फ्री अल्डिहाइड होने की वजह से इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे रिड्यूसिंग शुगर। क्या बोलेंगे बच्चा? रिड्यूसिंग शुगर बोलेंगे। बोलो समझ में आया? बोलो समझ में आया? कोई डाउट किसी को भी कहीं पर भी? यस बोलो, आगे बढ़े, आगे बढ़े, जल्दी बोलो, मजा आ रहा है एकदम फुल। लाइक इतना कम क्यों यार? पब्लिक है बीस हजार और लाइक है दो हजार भी नहीं। चल क्या रहा है मार्केट में? मार्केट में चल क्या रहा है मतलब? यस, स्टार्ट किया जाए, आगे बढ़े, आगे बढ़े, ओके। तो ये अपने दिमाग में सेट करना। तो ये आपका जो फर्स्ट हाफ होता है जनरली इसमें होता है। सेकंड हाफ में बच्चा पूरा थियरी है जो आपको रीड करना है। यहां पर मैं सेकंड हाफ नहीं ले रहा हूं, लेकिन हाँ थोड़ा बता देता हूं कि क्या आपको पता होना चाहिए। अमीनो एसिड के बारे में याद रखो। अमीनो एसिड जो कि आपको अल्फा अमीनो एसिड होता है, क्योंकि ये एसिड से निकलता है। फिर यहां पर अमीनो ग्रुप होता है, यहां पर आर लेंगे, आर डिसाइड करता है कि ये बंदा कैसा होगा। और टोटल टेन अमीनो एसिड जो होते हैं इसेंशियल होते हैं, essential amino acid, ten essential amino acid होते हैं। कितने होते हैं? दस इसेंशियल अमीनो एसिड होते हैं। समझ में आ रहा है? दस इसेंशियल अमीनो एसिड होते हैं जो आपको पता होना चाहिए। क्लियर है? अब इनको जब मिलाएंगे अमीनो एसिड से जब मैं पानी निकालूंगा तो क्या बनता है बच्चा? प्रोटीन बन जाता है। इसमें क्या मिलेगा? पेप्टाइड बॉन्ड मिलता है। क्या मिलता है? पेप्टाइड बॉन्ड मिलेगा। इस बात का ध्यान देना, कोई दिक्कत? फिर इसके बाद आपका डीएनए आरएनए के लिए पता होगा शायद से, प्यूरिन रिंग होते हैं और पायरिमिडिन रिंग होते हैं, है कि नहीं? प्यूरिन में सीयूटी बोलने का और पायरिमिडिन में सीयूटी बोलने का और प्यूरिन में एजी बोलने का, मतलब एडेनाइन गुआनाइन, और पायरिमिडिन में क्या बोलने का? साइटोसाइन, यूरासिल और थायोमाइन। चलेगा? तो ये पैटर्न याद रखो एकदम बढ़िया से। यस, इसके अलावा कुछ बोलना नहीं है, चेक कर लो। इसके अलावा आपको रीड करना है, जैसे कि पूरा का पूरा primary secondary tertiary protein read करो, पूरा थियरी इंफॉर्मेशन है, बाकी पूरा का पूरा थियरी इंफॉर्मेशन है, पूरा का पूरा थियरी इंफॉर्मेशन है। आगे बढ़े, आगे बढ़े, अरे बोल भी दो। चलो आ जाते हैं the most expected, most मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की तरफ आ जाते हैं, मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन की तरफ। मजा आ रहा है यार। देखो क्या होता है, मैं आपको बता रहा हूं, ये एक रिवीजन हो रहा है जहां पर आपको बहुत सारे कंसेप्ट ऐसे रहेंगे, अरे हाँ यार फिशर मुझे भूल गया था, या मुझे ट्रिक याद आ गया। थियरी क्वेश्चन में आंसर पढ़ने के लिए, या फिर बोल सकते हो कि, आ, एक जनरल बोलूं तो अगर आपको एमसीक्यू के लिए आपको टेक्स्ट बुक रीड करना ही है, टेक्स्ट बुक का कोई अल्टरनेट नहीं है। आपको लग रहा है SOVIND SIR का नोट्स अल्टरनेट है, नहीं है, मैं सामने से बोल रहा हूं, there is no alternate for text book. कोई नोट्स कितना बार, कितनी बार भी घिस लो, कितना भी शॉर्टकट रहे, हाँ पढ़ने के लिए एक माइंड मैपिंग इंपॉर्टेंट है। माइंड मैपिंग क्या है बच्चा, इंपॉर्टेंट है भाई मेरे पास माइंड मैपिंग है, थोड़ा सा मैं देख लो, अच्छा हाँ समझ में आ गया, अच्छा ये ये चीजें यहाँ होती है इंपॉर्टेंट है, तो हमको समझ में आ गया। लेकिन अगर आप ये कहो कि सर मैं टेक्स्ट बुक नहीं पढ़ रहा हूं, अरे आपका माइंड मैपिंग पढ़ रहा हूं, तो भाई तू गलत कर रहा है, तू गलत कर रहा है। समझ में आया मैंने क्या बोला? आपको माइंड मैपिंग करना ही होगा, उसके साथ में टेक्स्ट बुक रीड करना ही होगा, बिना टेक्स्ट बुक के आपके लिए दिक्कत होने वाली है। क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? ओ भाई, ओ भाई, एक रैप हो जाए, क्या बोलती पब्लिक? यस और नो बोलो। यस भाई, पैरों में जो जबरदस्त दर्द हुआ है ना, मतलब तुम ट्रस्ट नहीं करोगे। आज मतलब मेरा स्कूल भी था, इनविजिबल बोर्ड एग्जाम था हमारे यहाँ पर, तो आज मतलब लगातार समझो अगर ऐसे देखेंगे तो साढ़े आठ से एक बजे तक हमारा प्रैक्टिकल होता है जनरली, तो प्रैक्टिकल में इन्विजिलेशन था, फिर बाद में उसके बाद एक से लेकर सवा दो बजे तक अलग इन्विजिलेशन था, बोर्ड एग्जाम चल रहा है हमारे यहाँ पे। आईजी का बोर्ड एग्जाम अभी चल रहा है, मतलब कुछ बच्चों का जो ए लेवल, ए एस लेवल, मतलब इलेवन ट्वेल्थ वाले जो होते हैं, भाई जबरदस्त एकदम बोलते हैं ना, पैरों में से एकदम ये हो गया है। लेकिन ऐसा लग रहा है कि यार बच्चे हैं तो फिर क्या दिक्कत, अरे बच्चे हैं तो क्या दिक्कत है कि नहीं, ऐसा वो अंदर से खुश खुशी हो रही है कि बच्चे हैं तो फिर दिक्कत ही नहीं। यस चलो, और बैठ के पढ़ाने में मुझे मजा नहीं। Which among the following statement is not true about glycyl, glycyl alanine? मतलब ये दो लोगों को मिला के बनाया गया है, ये दो लोगों को मिला के बनाया गया है। इसमें एक चीज बहुत ध्यान से सुनना है आपको, अगर आप टेक्स्ट बुक रीड किए होंगे तो ही आपको समझेगा, नहीं तो ये थोड़ा मुश्किल भी रहेगा आपके लिए। टेक्स्ट बुक रीड करके आएंगे आप लोग, पहले वो बताओ। इसमें जब भी हम ना यहां पर बोला है नॉट ट्रू बोला है कि ट्रू बोला है, नॉट ट्रू बोला है। जब भी हम दो लोगों को मिलाते हैं, जब भी हम दो लोगों को मिलाते हैं तो एक वाटर मॉलिक्यूल पानी बाहर निकल जाता है, एक वाटर मॉलिक्यूल जो होता है बच्चा वो बाहर चला जाता है, ध्यान देना इस बात को।
एक वाटर मॉलिक्यूल बाहर जाता है। बट यहां पे बोल रहा है, यहां पर बोल रहा है which among the following statement is not true, और पहले ऑप्शन बोला कि two water molecule are eliminated. तो भाई जब दो बंदे हम बना रहे हैं ग्लाइसाइल और एलानाइन को जब मिला रहे हैं तो दो पानी कहां से जाएगा, पानी तो एक जाना चाहिए। तो राइट आंसर हो गया नंबर ए। समझ में आया? Next, which from the following nitrogen bases derived from purine. देखो ये आपको एक ही क्वेश्चन प्यूरिन पायरिमिडिन के ऊपर क्वेश्चन आ सकते हैं। प्यूरिन के लिए क्या ट्रिक बताया था? ए जी ओ जी ए जी ओ जी, लो जी सुनो जी, ये है आपका आंसर जी। बोलो सर एडेनाइन को लॉक कर दो, एडेनाइन को लॉक कर दो सर, नंबर सी एकदम एक्यूरेट आएगा, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं, कोई कंफ्यूजन नहीं। समझ में आया? कोई डाउट है बच्चा किसी को भी कहीं पर भी? अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, what is the number of chiral carbon in glyceraldehyde. Sir हमको पता नहीं दिखता है कि भाई ग्लिसरल दिखता कैसा है, हमको मालूम ही नहीं कैसा दिखता है ग्लिसरल्डिहाइड। चलो मैं बताऊंगा कैसा दिखता है। ये क्या है? सी एच ओ एक दो, इधर ले लो C H two O H, ये रहा ग्लिसरल्डिहाइड, इसको बोलेंगे कायरल सेंटर। कभी कभी आता है कि इसके कितने आइसोमर बनेंगे, ऑप्टिकल आइसोमर या आइसोमर, तो टू का पावर एन बोलने का, इधर टू का पावर वन मतलब टू ही बनेगा, बट इधर कायरल सेंटर कितना है, नंबर ऑफ कायरल सेंटर बोला तो वन बोलने का। सारा इंफॉर्मेशन दे रहा हूं इस पेज पे ताकि आपको कहीं पर कोई दिक्कत ना आए किसी भी मोड पर। Next, identify reagent use to convert CHO को कन्वर्ट करना है एन डबल बॉन्ड, याद है ऑक्साइम जैसा दिख रहा है कुछ ये, चलो सॉल्व करके देख लेते हैं। R C double bond O H, sir aldehyde क्यों ले रहे हो? अरे ग्लूकोज वाला अल्डिहाइड लो चाहिए लो, एक ही बात है, ग्लूकोज का ले लो तो भी यही तो बनेगा C double bond O H. इसमें अगर मैं कुछ ऐसा मिला तो हाइड्रोक्सिल अमाइन, तो ऐसा लग रहा है कि सर आंसर बन जाएगा R C H double bond N O H. देखो ये बन रहा है क्या? यस सर, मतलब आंसर आ गया आपके लिए, आंसर आ जाएगा hydroxyl amine is the correct answer. समझ में आया? कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन? अगला question, what are the products obtained when n mole of lactose is hydrolyzed? Sir lactose कहां से आ गया सर इसके बीच में? स्मिथ, माइकल, लॉर्ड तो आ सकते हैं ना, ये वही भाई साहब है। Don't worry, Smith Michael Lord आएंगे कि नहीं आएंगे? आएंगे सर। तो स्मिथ माइकल लॉर्ड में जो लॉर्ड थे वो क्या थे सर? जी जी टी थे, T T T T T T. तो बस उसी की तो बात कर रही है, उसी की बात कर रहे हैं। Smith Michael Lord girlfriend good girl G T. अगर आपने इसको एन मोल लिया होगा, ये भी आपको एन एन मोल रिलीज करेंगे ये बंदे। आंसर आ जाएगा N mole of glucose and N mole of galactose. Number D is the totally correct answer. Next question, which among the following compound possesses highest number of N atom in it? Highest number of N atom, किसके पास ज्यादा एन है? अब ये स्ट्रक्चर के बेस पे हो गया, ये क्वेश्चन किसके बेस पे हो गया? स्ट्रक्चर के बेस पे हो गया। अगर आपने स्ट्रक्चर पढ़ा होगा तब तो बढ़िया है, नहीं तो मुश्किल है। आपको मैं बता दूं कि जो प्यूरीन और जो पायरिमिडीन होता है, जो सी you to cut होता है ना बच्चे, सी यू टी कट, उसके अंदर ना लेस नंबर ऑफ नाइट्रोजन होते हैं, मतलब हार्डली एक दो मिलते हैं। लेकिन इसके अंदर जो ए जी होते हैं उसमें ज्यादा मिलता है, चार से पांच मिलता है, पांच मिलता है शायद से, ठीक है। तो आपको बोलना है यहां पर मोर नंबर ऑफ नाइट्रोजन, समझा? तो वो हिसाब से यहां पर गोवा नाइन आ जाएगा। Guanine is the correct answer. कोई दिक्कत हो रही है किसी को? अगला question, which nitrogen atom of pyrimidine base numbered from one to six is bonded with furanose sugar? मतलब आपको यह राइबोज पता ना, आपको राइबोज याद है कि नहीं? अरे भाई ऐसा याद है कि नहीं आपको बनाते थे, टन टना टन टना ऐसा बनाते थे ना हम लोग सुक्रोज के लिए। तो ये बोल रहा है कि आपको बोल रहा है कि फुरनोज वाले केस में कैसा होगा अगर आप फुरनोज शुगर ले लेते हो कुछ इस तरह से, ऐसा कुछ बोल रहा है ये इस तरह से। Which nitrogen atom of pyrimidine base numbered from one to six is bonded with furanose sugar? मतलब कि यहां पर अगर एन है तो कौन सा एन जाके अटैच होता था? तो ये नंबर वन वाला ही एन होता था, फर्स्ट एन। मतलब ये जनरली क्या बोल रहा है, बेस और शुगर जब मिलते हैं ना तब इनको हम न्यूक्लियोसाइड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? न्यूक्लियोसाइड बोलते हैं। तो राइट आंसर हो गया नंबर वन, पहला वाला आंसर राइट होगा यहां पर। चार नहीं आएगा बच्चा, चार कहां से आ गया भाई? नंबर पूछा है, कौन सा नाइट्रोजन नंबर, पहला नंबर जाके अटैक करता है। Identify sugar molecule involve in polynucleotide formation, ये भी इजी है मेरे ख्याल से। पॉलीन्यूक्लियोटाइड आपको पता है कि जो कोई भी हम डीएनए आरएनए बनाते हैं उसमें एक ही शुगर यूज होता है, आरएनए डीएनए में एक ही शुगर यूज होता है और वो होता है राइबोज।
और राइबोज को हम बोलते हैं पेंटोज है भाई, पेंटोज पांच कार्बन से बनता है। राइट आंसर हो जाएगा नंबर ए। डीएनए आरएनए के लिए रिस्पॉन्सिबल एक ही बंदा होता है। Which among the following enzyme converts, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है एंजाइम वाला क्वेश्चन, प्लीज आप लोग पढ़ के जाना, आपके बुक में दिया हुआ है क्लियरली, ठीक है, कि भाई which among the following enzyme, right answer, right answer check करो बच्चा, राइट आंसर चेक करो, glucose isomerase is the correct answer, check करो। ग्लूकोज आइसोमेरेज दिखाई दे रहा है, कोई डाउट कहीं पर भी, किसी को भी? यस बच्चा, प्रतीक बोल रहे हैं सर मेरे बच्चे मैं अभी क्या ले रहा हूं, महा रिवीजन मैराथन चल रहा है बच्चा, थोड़ा तो रहम कर ले हमारे ऊपर। नहीं सर हम रहम नहीं करेंगे, ऐसा मत करो यार, ऐसा मत करो, ठीक है। चलो देख लो, कोई दिक्कत है, कोई डाउट है कहीं पर भी? ग्लूकोज आइसोमेरेज, आगे बढ़े। चलो अगला question, what is the total number of essential amino acid? Essential amino acid, essential amino acid लिखा के दिया था, यस सर, दस अमीनो एसिड, दस अमीनो एसिड जो है ना एकदम करेक्ट आंसर है, दस अमीनो एसिड करेक्ट आंसर, दस अमीनो एसिड एकदम करेक्ट आंसर है। समझ में आया? समझ में आया? कोई डाउट है? कोई डाउट है? क्या बोल रहे हैं भाई, कुछ बोल रहे हैं क्या? ब्रेक ब्रेक, अरे ब्रेक खत्म तो नहीं था पहले, अभी कैसा ब्रेक लेगा? अगला क्वेश्चन, हाउ मेनी सेकेंडरी, अच्छा सेकेंडरी का क्या हो गया भाई यहां पर, सेकेंडरी का सेक अलग हो गया। हाउ मेनी, एक मिनट जरा, how many secondary hydroxyl group, अच्छा यहां पे रुको जरा, अच्छा ये अप एंड डाउन हो गया, जरा इसको मैं सही कर देता हूं, ठीक है, ऐसा हो जाता है भाई, क्या करेंगे, चलो टेंशन नहीं लेना, साथ में रख देता हूं मैं आपके लिए, फॉर्मेट में डालते हैं ना तो थोड़ा हिल जाता है। चलो, how many secondary hydroxyl group are present in glucose, sir बना के दिखाओ। सी एच ओ एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच छह, एक दो तीन चार पांच, आंसर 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 कितना आ गया सर? देखो तो सही, एक दो तीन चार, सर चार सेकेंडरी तो दिख रहे हैं मुझे, चार दिख रहे हैं पक्का, मार्क कर दो चार फिर, अगर ऐसी बात है तो चार मार्क कर दे बच्चे, कोई दिक्कत नहीं है। छह मत मार्क कर दे, ये देखो जरा, एक बच्चा छह मार्क कर रहा है, सेकेंडरी पूछा है बच्चा। What of the following sugar is present in nucleotide of RNA? Easy है ना, आरएनए आर से राइबोज, मार्क कर दो ribose, correct answer number D, D ribose आ गया आपके लिए। Next, what is the number of primary and secondary alcoholic group respectively present in glucose? Primary और सेकेंडरी अल्कोहलिक ग्रुप कहां कहां प्रेजेंट होते हैं रिस्पेक्टिवली करके पूछा है। जल्दी बोल बच्चा, याद दिलाऊं? यस सर, याद दिलाइए, हमको याद दिलाइए। चलो देखते हैं जरा, what is the number of primary and secondary alcoholic group. अगर प्राइमरी की मैं बात करूं ना, प्राइमरी पहले पूछा है, ध्यान देना, एक दो तीन चार पांच, ये हो गया मेरे पास CH2। अब यहां पर ले लो OH, यहां पे OH, H, OH, OH, H, H, H। देख बच्चा, ये प्राइमरी हो गया जो कि सिर्फ एक बन रहा है, आंसर आएगा वन। वन वाला आंसर कौन सा है? सी, सी मार्क कर दो, सी मार्क कर दो। लेकिन सर आगे फोर कैसे आया? फोर ऐसे आएगा कि एक दो तीन चार, ये चारों मिला के सेकेंडरी हो जाएगा। समझा? समझा क्या? अरे कोई डाउट है तो बोलो, कोई कंफ्यूजन है तो बोलो, चलेगा। अगला question, which among the following carbohydrate molecule gives highest number of galactose? कौन है जो ज्यादा गैलेक्टोज देगा? One, one, one mole of each is hydrolysed. भाई स्टेचोस करके आता था बंदा, स्पेलिंग मुझे आती नहीं है लेकिन पहचानने आता है अच्छे से। मार्क कर दो स्टैचूज, बिकॉज ये जो है ना, ये जो है ना, वन ग्लूकोज, वन ग्लूकोज, वन फ्रुक्टोज और टू गैलेक्टोज लेकर आता था। कुछ याद आया? ये इसका राइट आंसर होगा। समझ में आया? समझ में आया? Next, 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 which which among the following sugar is called as laevulose? भाई फ्रुक्टोज लिखवाया भी था मैंने, लाइवलोज कौन है? ये फ्रुक्टोज का काम करेगा, फ्रुक्टोज यहां पर होने वाला है, fructose is the correct answer. Yes, oh my god, introduction to polymer chemistry, introduction to polymer chemistry. इस चैप्टर में क्या ही बोलना है अभी तो। यस, इस चैप्टर में अब क्या ही बोले हम सर, क्या पढ़ना है चैप्टर में, वही तो क्या ही पढ़ना है, मतलब ये समझो। इस चैप्टर के अंदर, इस चैप्टर के अंदर मैं आपको बता दूं, यूजेस का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है, मोनोमर और यूजेस। सिल्वर प्ले बटन आया क्या? मैंने अभी तक अप्लाई ही नहीं किया, बिकॉज मैं ब-, लगातार आप लोग के लेक्चर में हूं। मतलब अभी तक इसके पहले हमारा क्लास ट्वेल्थ एकदम जबरदस्त तरीके से चल रहा था, फिर उसके बाद एंट्रेंस की बारी आ गई तो मैंने अप्लाई ही नहीं किया। यार ठीक है ना, सिल्वर प्ले बटन आप लोग का यार है कि नहीं? आप लोग को लेक्चर छोड़ के मैं अप्लाई करूं, मैं उसका वीडियो बनाऊं, उसका सेलिब्रेशन दिखाऊं, तो मुझे खुद अंदर से What is more important? आपका लेक्चर, हाँ आपका लेक्चर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद जब एकदम फ्री मोड में रहेंगे तब हम बनाएंगे आराम से, तब हम अप्लाई भी करेंगे तो आएगा, तो फिर उसके बाद वीडियो बनाएंगे, है कि नहीं? यस, यस और नो? ब्रेक चाहिए 5 मिनट का, पक्का 5 मिनट दूंगा, याद रखना, पा-, सिर्फ 5 मिनट। चलो 5 मिनट ब्रेक है भाई, 5 मिनट ब्रेक। मेरे घड़ी में कितना हो रहा है भाई, मतलब कि मैं लेने वाला हूं, रिज्यूमिंग टाइम होगा 8:10 को, 8:10 पीएम शुरू हो जाएगा, चलेगा? चलो 5 मिनट का ब्रेक ले लो, फिर फटाफट आ जाओ जल्दी से। यस।
Hello everyone, yes this is Sovind sir. बहुत बहुत स्वागत है आपका इस बहुत ही खूबसूरत से लेक्चर के अंदर। तो भाई एक और चैप्टर यहां पर दम तोड़ने वाला है। ये दोनों चैप्टर बहुत छोटे होने वाले हैं, तो मेरे ख्याल से विद इन एक घंटे के अंदर शायद दोनों खत्म हो जाएं, है कि नहीं? यस यस यस। तो सारे बच्चों से रिक्वेस्ट है फटाफट पहले आ जाओ, आ जाइए आ जाइए आ जाइए आ जाइए। बहुत धमाल होने वाला है, बहुत धमाल होने वाला है, बहुत जबरदस्त। एवरीवन जितना जल्दी हो सके पहले आ जाओ, क्योंकि बहुत जबरदस्त तरीके से कंटेंट चलने वाला है, मजा आने वाला है। बात होने वाली है पॉलीमर चैप्टर की। हमारा जो INORGANIC CHEMISTRY था खत्म हो चुका है, APPLIED CHEMISTRY का एक चैप्टर खत्म हो गया, दो छोटे छोटे चैप्टर बचे हैं, बहुत ही छोटे बचे, मतलब उसमें सिर्फ क्या करना है, मोनोमर लर्न करो और उसके बाद जो है कि यूजेस दिया, यूजेस पढ़ लो, खत्म। समझे? यस यस यस, आ जाओ पहले। Everyone in the chat box, क्या बोल रही कंपनी? यस, क्या बोल रही भाई पब्लिक इधर पे, जल्दी बोलो। यस यस यस, जल्दी से आ जाओ भाई, जल्दी से आ जाओ यार, इतना देर क्यों लगा रहे हो?
रेडी? ओके, तो चलिए शुरू करते हैं आज के एक और बहुत खूबसूरत से चैप्टर को, क्योंकि चैप्टर का नाम है पॉलीमर, पता ही है सबको। पॉलीमर का यहां पर इंपॉर्टेंट है क्लासिफिकेशन, जनरली समझना है, क्लासिफिकेशन समझना पड़ेगा एक तरह से आपको समझना है कि भाई क्लासिफिकेशन क्या होता है इसके अंदर। पॉलीमर मतलब है पॉलीमर्स पार्ट्स बोलते हैं, तो पॉलीमर्स इस तरह से होता है। क्लासिफिकेशन ऑफ पॉलीमर, अगर मैं क्लासिफिकेशन की बात करूं तो क्लासिफिकेशन में हमको यह बोलना है कि भाई जो पॉलीमर होता है ना वो ऐसे अलग-अलग टाइप के होते हैं। जैसे कि पहला हो गया आपका बेस्ड ऑन सोर्स, सोर्स के बेस पे, सोर्स के बेस पे हो सकता है कि भाई नेचुरल पॉलीमर है कोई, कोई सेमी सिंथेटिक है, कोई सिंथेटिक है, मैन मेड है पूरी तरह से। एग्जाम्पल्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। नेचुरल के अंदर सिर्फ जो एग्जाम्पल मैं बता रहा हूं वो नहीं, टेक्स्ट बुक का हर एक एग्जाम्पल पढ़ के लेना है, टेक्स्ट बुक का हर एक एग्जाम्पल पढ़ के लेना है, ध्यान देना यहां पर। तो आप बोलेंगे natural polymer, semi synthetic, synthetic, इस तरह से सारे आपको यहां पर पता होना चाहिए। नेक्स्ट आने वाला है आपके लिए, नेक्स्ट क्या है sir? Based on structure, structure के बेस पे, स्ट्रक्चर के बेस पे जैसे एग्जांपल के लिए आगे आपके स्ट्रक्चर के बेस पे अगर हम आगे बढ़ेंगे तो हम बोलेंगे यार हमारे पास लीनियर हो सकता है, हमारे पास ब्रांच हो सकता है, नेटवर्क लाइक स्ट्रक्चर हो सकता है, है कि नहीं? यस और नो? सर लीनियर क्या होता है, सुनते चलो अच्छे से। लीनियर मतलब जिसके अंदर एक्स, कभी भी extra attachment as a branch नहीं होगा। ब्रांच वाले में आपका एज अ ब्रांच एक अटैचमेंट मिलेगा, जैसे कि पॉलीप्रोपिलीन एक बढ़िया एग्जांपल है। यस, पॉलीप्रोपिलीन एक बढ़िया एग्जांपल है, चलेगा? यस, क्या बात है भाई, डेरिन वैल्यू, अरे वाह तुम तो एकदम फोड़ रहे इधर, रैप लिख रहे भाई तुम तो एकदम। हाँ चलो यहां देखो जरा, ब्रांच वाले में एग्जांपल मैं ले रहा हूं पॉलीप्रोपिलीन। इसके अलावा एलडीपी करके भी एक बंदा होता है जो इसके अंदर आता है। लीनियर चेन में एचडीपी अच्छा एग्जांपल हो सकता है, एचडीपी। नेटवर्क वाले में तो बहुत सारे होते हैं, बैकेलाइट जैसे चीजें आप ले सकते हो, वेल्कनाइज रबर ले सकते हो, ये सब आपके क्या होते हैं बाय डिफॉल्ट ये नेटवर्क वाले होते हैं जो बहुत सारे आपस में जुड़े होते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, ध्यान से देखो जरा यहां पर, नेक्स्ट क्लासिफिकेशन, Based on polymerization process, जिसमें तीन टाइप आता है, addition polymer, condensation polymer, ring opening polymer. ये दिमाग में सेट कर लो। सर एडिशन पॉलीमर का मतलब जो सिर्फ डबल बॉन्ड को फॉलो करेंगे, अल्कीन को फॉलो करेंगे। ध्यान से सुनो बच्चे, जो सिर्फ डबल बॉन्ड को फॉलो करेंगे, अल्कीन को फॉलो करेंगे। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज, सेकंड इंपॉर्टेंट चीज, इसमें कोई एलिमिनेशन नहीं होगा, जबकि कंडेंसेशन में एलिमिनेशन मस्ट है, मोनोमर एक से ज्यादा मस्ट होता है, और ये कंडेंसेशन कहते हैं। इसको हम स्टेप ग्रोथ पॉलीमराइजेशन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्टेप ग्रोथ पॉलीमराइजेशन भी बोला जाता है। समझ में आया? समझ में आया मैंने क्या बोला? कोई डाउट कहीं पर भी, किसी को भी? अब आने वाला है मोड ऑफ पॉलीमराइजेशन। मोड मतलब पॉलीमराइजेशन का जो पैटर्न है वो क्या है एग्जैक्टली। जैसे कि मैं आपको बोल दूं कि कुछ ऐसे होंगे, जैसे एग्जांपल के लिए आ, बेस्ड ऑन मॉलिक्यूलर फोर्सेस बोल सकता हूं। Mode in the sense, mode तो ऊपर वाला ही हो गया एक तरह से, मैं बोल सकता हूं एक तरह से बेस्ड ऑन मॉलिक्यूलर फोर्सेस बोलो आप। मॉलिक्यूलर फोर्सेस, जैसे कि पहला आ गया इलास्टोमर, इलास्टोमर आ गया। इलास्टोमर में क्या होगा, जितने भी आपको प्लास्टिक रबर वाले लोग रहेंगे वो एग्जांपल में आप डाल सकते हो। यस, वो आप एग्जांपल में डाल सकते हो। जैसे कि एग्जांपल के लिए मैं बोलूं नियोप्रीन रबर आ सकता है, बुना एस आ सकता है, बुना एन आ सकता है, वल्कनाइज रबर आ सकता है। ये लोग यहां पर आपको दिखाई देंगे इलास्टोमर के अंदर। समझ में आ रहा है? इलास्टोमर के अंदर ये लोग दिखाई देंगे। फिर इसके बाद क्या है सर, फाइबर। फाइबर इलास्टोमर से मजबूत एक तरह से हो गया, मतलब अगर इलास्टोमर को हम बोलेंगे तो खींच जाता है, मतलब वहां पर covalent bond plus van der Waals force दोनों पाया जा रहा है। भाई खींचना चाहिए, ऐसे खींच जाना चाहिए।
ऐसे खींच जाना चाहिए, समझ में आया? तो वो वीक फोर्स होगा तभी तो, तभी तो वो लंबाई खींच सकती है, उसकी लंबाई बढ़ेगी, तभी तो आप आसानी से खींच पाएंगे। स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, मालूम पड़ा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है, खींचेंगे कुछ आगे बढ़ेगा ही नहीं, तो वैन डर वाल्स फोर्स वीक हो गया। कोवेलेंट बॉन्ड वो भी कैसा होना चाहिए, कैसा होना चाहिए बच्चा बोलो जरा, कैसा होना चाहिए? इलास्टोमर बहुत एग्जांपल है, हाँ इलास्टोमर के बहुत सारे एग्जांपल है, बोलो। तो जो इलास्टोमर है उसके अंदर और क्या मिलने वाला है आपको? क्रॉस लिंकिंग मिलेगी। सर क्रॉस लिंकिंग क्यों? क्योंकि खींचने में टूटना भी तो नहीं चाहिए। अरे तुम खींचे जा रहे हो, खींचे जा रहे हो, मतलब टूट गया। हाँ सर टूटेगा, जरूर टूटेगा, लेकिन तुरंत नहीं टूटेगा। इसीलिए उसके अंदर क्या मिलता है, दो चीजें मिलती हैं। एक मिलता है हमको वेल प्रिपेयर्ड यहां पर मिलेगा, जरा देखो यहां पर इलास्टोमर के अंदर वेल प्रिपेयर्ड मिलेगा वैन डर वाल्स फोर्स या कोवेलेंट बॉन्ड बोल सकते हैं। और दूसरा जो हमको मिलने वाला है, दूसरा जो हमको मिलने वाला है, दूसरा जो हमको मिलने वाला है उसको हम बोलते हैं, देख लो यहां पर क्रॉस लिंकिंग पॉलीमर। नेक्स्ट हम बात करेंगे thermoplastic. Thermoplastic is like a normal plastic की बात करें जो हम अपने घरों में यूज करते हैं फ्रिक्वेंटली। तो सर ये थर्मोप्लास्टिक फिर एक्चुअल में क्या बोलते हैं? अगर आपने कभी उसको गर्म किया होगा, आपने ऑब्जर्व भी किया होगा कि अगर हम गर्म करते हैं तो क्या होता है बच्चा, मेल्ट हो जाता है। मतलब ऑन हीटिंग वो क्या होता है बच्चा, मेल्ट हो जाएगा। और जैसे उसको ठंडा किया सॉफ्ट हो जाएगा, सॉरी ठंडा किया तो हार्ड हो जाएगा, उल्टा कर दो। गर्म करने पे सॉफ्ट हो जाएगा, मेल्ट हो जाएगा मतलब सॉफ्ट हो जाएगा, और ठंडा करने पे वो एकदम हार्ड बन जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो एमसीक्यू के लिए निकलता है, ये स्ट्रेट या ब्रांच चेन पाए जाते हैं। एमसीक्यू में क्वेश्चन इस बार आ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। यस, मैं क्या बोल रहा हूं समझ में आ रहा है? ये स्ट्रेट या लीनियर या ब्रांच चेन के अंदर आएंगे। नेक्स्ट है आपके लिए थर्मोसेटिंग। सर हमारी भी कुछ सेटिंग कराओ ना सर, सीटीएसएल के साथ में। बच्चा ये जो लेक्चर ले रहा हूं ना, सेटिंग से कम नहीं है। जो लेक्चर ले रहा हूं ना एकदम खड़े होके यहां पर चार चार पांच पांच घंटा, सेटिंग से कम नहीं है बच्चा, सेटिंग ही है। बस तू पांच घंटा उस दिन का लेक्चर, पांच घंटा आज का लेक्चर, आने वाले चार पांच घंटे जो मैं लेने वाला हूं दो दिन और लूंगा, वो देख ले, तेरी सेटिंग हो गई सिटी में। केमिस्ट्री में तो गारंटी तेरी सेटिंग हो चुकी है। समझा? समझा क्या बोल रहा हूं? समझा? अभी इधर तो जरा, थर्मोसेटिंग क्या होता है सर? उल्टा बनाते समय जो शेप साइज देना है दे दो, जो देना है दे दो, लेकिन एक बार जब ये अपने एक्चुअल पोजीशन में आ जाता है, अपने शेप में आ जाता है, देन ये इनफ्यूजिबल हो जाता है, रिमोल्ड नहीं कर सकते, रीशेप नहीं कर सकते, इसको यूज नहीं कर सकते हम बहुत ज्यादा इसको, ठीक है। तो ये गर्म करने पे ये क्या होगा आपका, खराब हो जाता है, ये गर्म करने पर भी सॉफ्ट नहीं होता उसके बाद। चलेगा? क्या ये बात समझ में आई? Yes sir. Next classification based on, based on type of, based on type of monomer, based on type of monomer. Sir ये क्या होता है, ध्यान से देख बच्चा, based on type of monomer इसका मतलब होता है जैसे कि हमने बोला होमोपॉलीमर। बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज, सर बुक में तो होमोपॉलीमर नायलॉन 6,6 लिखा है, लेकिन जब मैं टेस्ट दे रहा हूं तो वहां पर कुछ अलग ही बोल रहा है, वहां पर बोल रहा है ये हेट्रोपॉलीमर है। मैं क्या करूं सर, मैं कहां जाऊं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, बहुत कंफ्यूजन है बच्चा। नायलॉन 6,6 is heteropolymer, condition apply, जब नायलॉन 6,6 में दो मोनोमर है तो फिर होमोपॉलीमर कैसे हुआ? लेकिन सर बुक में तो होमोपॉलीमर बोला हुआ है, क्योंकि बुक में वो नायलॉन सॉल्ट से कंसीडर कर रहा है, बुक में नायलॉन सॉल्ट से कंसीडर करके बता रहा है तुम्हें। तो तुम्हें अगर, अगर कभी ऐसा क्वेश्चन आ गया तो तुम पहले बाकी ऑप्शन को रिसर्च करो, तब नायलॉन 6,6 पर आना। समझा मैं क्या बोल रहा हूं? बहुत सारे बच्चे जो गलतियां हैं इस बार, क्लियर है एकदम? Nylon 6,6 is a heteropolymer, homopolymer में मत डालना। और इसके बाद आता है दूसरा हेट्रोपॉलीमर, जहां पर आपको मोनोमर अलग हो जाएंगे, मोनोमर अलग होंगे मतलब बाय डिफॉल्ट फिर तो मोनोमर अलग हो, दो, दो या दो, दो से ज्यादा मोनोमर हो गए तो हम बोलेंगे हेट्रोपॉलीमर के अंदर आ गया। नेक्स्ट आता है आपके लिए biodegradability. Yes sir, based on biodegradability. Biodegradability के बेस पे कैसे करेंगे सर? सिंपल है, बायोडिग्रेडेबल या हम बोल सकते हैं नॉन बायोडिग्रेडेबल। समझा? बायोडिग्रेडेबल मतलब जो डिकंपोज हो जाए, डिकंपोज नेचर दिखाए, और ये डिकंपोज नहीं होगा, डू नॉट डिकंपोज। समझा क्या? क्या हर एक चीज यहां तक समझ में आ गई अच्छे से? कोई डाउट किसी को भी कहीं पर भी? पिक्चर क्लियर होना चाहिए। क्या ये बात समझ में आई? बहुत बढ़िया आई। अब इसके बाद देख बच्चा, अब इसके बाद देख जरा क्या बोल रहा है ये। अब ये बोल रहे हैं कि सर हमको कुछ सिलेक्टेड पॉलीमर है जो हमको पढ़ना है, जैसे कि कुछ इंपॉर्टेंट चीजें। अगर मैं बोलूं कि एच, मैं सब नहीं कराऊंगा, देखो ध्यान से, जो इसके अंदर इंपॉर्टेंट चीजें होती है, जैसे एचडीपी में अब हमको पता है कि हम इथीन लेते हैं, हम कंडीशन लेने वाले हैं, क्या लेंगे बच्चा कंडीशन? जिगलर नेट्टा।
तब बन जाता है एचडीपी। और जिगलर नेट्टा जो होता है उसका फॉर्मूला क्या है? Tri ethyl aluminium titanium chloride. तो ये अपने दिमाग में सेट करो। यस, समझा? कोई डाउट कहीं पर भी किसी को भी? एचडीपी कैसे करना था समझ में आया? अब इसके बाद कुछ सेलेक्टेड इंपॉर्टेंट जो होते हैं ना, बोलते हैं थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए उनके बारे में। जैसे मैंने बोला कि सर नायलॉन 6 क्या है? नायलॉन 6 कौन सा मोनोमर आएगा? कैप्रोलैक्टम। कैप्रोलैक्टम। फिर आ गया नायलॉन 6,6, सबका मोनोमर दिखा रहा हूं बच्चा मैं। Hexamethylene diamine, diamine will be like that, hexamethylene इस तरह से रहेगा और एडीपिक एसिड इस तरह से रहेगा। ये मिल गया इसके लिए। टेफ्लॉन ऑर्लॉन देख लो, P T P T F E, इसको ऐसे भी बोलते हैं, जो कि C F two double bond C F two से निकलता है। ऑर्लॉन पॉलीएक्रिलोनाइट्रिल भी बोलते हैं, जिसका monomer C H two double bond C H C N हो जाएगा। पीवीसी यहीं पर देख लो, C H two double bond C H C L आ जाएगा। सबको मोनोमर समझ में आ रहा है अच्छे से? नेक्स्ट और बोलो, Terylene, ethylene glycol plus terephthalic acid.
Terephthalic acid. Next, next, इसी को हम डेक्सट्रॉन भी बोलते हैं। नेक्स्ट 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 नेक्स्ट, अभी बैकेलाइट। बैकेलाइट में जनरली फॉर्मल्डिहाइड और फिनॉल आता है, फॉर्मल्डिहाइड प्लस फिनॉल। ध्यान से सुन लो, फॉर्मल्डिहाइड प्लस फिनॉल, ध्यान से देख बच्चा, बहुत ध्यान से देखो, ये जो बता रहा हूं ना बहुत खास चीज बता रहा हूं, सारा मोनोमर एक जगह पे। क्वेश्चन 99% तुमको मोनोमर से निकलता है कि इसके लिए क्या मोनोमर होता है या इस मोनोमर को मिला के क्या बनता है। तो अगर मैंने बोला आपको कि इस कैप्रोलैक्टम को मिला के क्या बना, तो नाइलॉन सिक्स, और नाइलॉन सिक्स का मोनोमर नीचे दिया हुआ है कैप्रोलैक्टम। समझा? क्लियर है? नेक्स्ट, समझा बैकेलाइट। नेक्स्ट मेलामाइन, मेलामाइन फॉर्मल्डिहाइड बोलते हैं। तो मेलामाइन का स्ट्रक्चर भी बड़ा अजीबोगरीब होता है, ऐसा, फिर एन, एन, फिर ऐसा, फिर यहां पर एन, फिर यहां पर एन एच टू, यहां पे एन एच टू, यहां पे एन एच टू, इसको हम बोलेंगे, और प्लस फॉर्मल्डिहाइड तो बाय डिफॉल्ट है। ये होने वाला है मेलामाइन का मोनोमर। चेक करो भाई, चेक करो, चेक करते रहो, चेक करते रहो कि हाँ सर हम सब देख रहे हैं बढ़िया से एकदम। नेक्स्ट आने वाला है नियोप्रीन। नियोप्रीन, नियोप्रीन के लिए जो मोनोमर होता है उसको बोलते हैं क्लोरोप्रीन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Two chloro, two chloro one comma three butadiene, दिखाई दे रहा है? यस सर। बुना एस, एक दो तीन चार, इसको बोलेंगे ब्यूटाडाइन। देख लो यहां पर, ठीक है, एस मतलब स्टीरीन। बुना एन, ब्यूटाडाइन नाइट्रिल, एक्रिलोनाइट्रिल बोलते हैं। एक्स्ट्रा थोड़ा सा ले लेते हैं जरा, नहीं उससे पहले जो सिलेबस का वो लेते हैं पहले। नाइलॉन पीएचबीवी एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पांच, अल्फा बीटा, बीटा नंबर पे ओ एच चेक करो, C double bond O O H, beta number पे O H, C H two, C H three, C H two, C H. Check कर बच्चे, ये दोनों होने वाले हैं, प्लस कर दो, ठीक है। ये पी एच बी के लिए। उसके बाद nylon to nylon six, nylon to nylon six, nylon two का मतलब है nylon two, C double bond O, C H, N H two plus nylon six बोला है तो आप बोलेंगे कैप्रोइक एसिड ले लो, अमीनो कैप्रोइक एसिड चार पांच कर दो इसको, इसको बोलेंगे अमीनो कैप्रोइक एसिड, ठीक है, कोई डाउट। इसके बाद एबीएस प्लास्टिक एक होता है, पुराने सिलेबस में था, जरा देख लो। ए मतलब एक्रिलोनाइट्रिल, बी मतलब ब्यूटाडाइन, एस मतलब स्ट्रीन। फुल फॉर्म पता है तो आप कर ही लेंगे, ठीक है। बोलो मजा आया, बोलो मजा आया, यस, बोलो समझ में आया। एकदम पॉलीमर का पूरा मोनोमर आपके नजरों के सामने। लेकिन सर अभी और कुछ करना है क्या पॉलीमर में? बिल्कुल करना है। पॉलीमर में हर एक रिएक्शन को समझना है थोड़ा बहुत भी, रफली रफली, साथ में साथ में उसके यूजेज का बड़ा ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो यूजेज करके लेना है। यस, यूजेज करके लेना है, याद रखना इस बात को, यूजेज करके लेना है। क्लियर है? यस यस यस। आगे बढ़ा जाए। अगला मैंने रखा है कि कुछ ये भी बड़ा ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें से क्वेश्चन पिछले साल भी निकले थे, इस साल भी चांसेस बहुत ज्यादा होंगे इसमें से क्वेश्चंस आने के, इसलिए मैंने इसको अलग से एकदम साइड में रखा हुआ है ताकि आपको मैं ये बता सकूं, दिखा सकूं। दिखाई दे रहा है? यस सर, बोलो क्या होने वाला है?
बोलो क्या होने वाला है? देखो यहां पर नाम याद करना है, पर्सपेक्स या एक्रिलिक ग्लास हो गया, मिथाइल मिथ एक्रिलेट हो गया, जो स्ट्रक्चर में ऐसा दिखता है लेकिन यूज कहां होता है, लेंसेज, पेंट, सिक्योरिटी बैरियर हो गया, एलसीडी स्क्रीन हो गया, शटर हो गया, रेजिस्टेंस ग्लास हो गया, इन सब में यूज करेंगे। बूना एन, तो ब्यूटाडाइन एंड एक्रिलोनाइट्रिल की बात करेंगे। बूना एन मैंने कराया था पीछे, एग्जाम में आने के चांसेस बहुत ज्यादा है। Adhesives, rubber belt, shoe sole हो सकता है, ओ रिंग गैस्केट्स के रूप में इसका यूज किया जा सकता है। पीवीसी पॉलीविनाइल क्लोराइड, जो कि इस तरह से वाटर पाइप, रेनकोट, फ्लोरिंग बनाने के काम में आता है, फ्लोरिंग एग्जाम में आया था एक बार, ठीक है। पॉलीएक्राइल अमाइड, तो यह आता है इलेक्ट्रोफोरेसिस के अंदर, ये पिछले साल के पेपर में था, पिछले साल के पेपर में था electrophoresis. Urea formaldehyde resins, unbreakable dinner set, set बनाने के लिए, ठीक है, डेकोरेटिव लैमिनेट्स बनाने के लिए चलेगा। ये सारी चीजों को बनाने के लिए हम क्या करते हैं, इसका यूज करते हैं। अभी से स्टार्ट किया तो 45 प्लस मिलेंगे भाई, तुम अभी से स्टार्ट करो तुमको 45 प्लस मिलेंगे, और जो 6 महीने से पढ़ रहे हैं वो लटकने वाले, वो फेल हो जाएंगे मतलब। ग्लिप्टल, एथिलीन ग्लाइकोल, फैथलिक एसिड, बच्चा तू अभी से पढ़ेगी तो जितना तू लाने वाली उससे ज्यादा लाएगी, सिंपल है। तो ये मत बोल 45 प्लस मिलेंगे क्या, 55 प्लस मिलेंगे क्या, मैं टॉप करूंगी क्या, ये कौन गारंटी दे रहा है भाई 2 दिन के पढ़ाई में, ये कौन गारंटी देगा आपको? ये तो मैं तब गारंटी दे सकता हूं जब हमारे साथ आप जुड़े होंगे काफी दिनों से, 6-8 महीने से जुड़े हो, हम, हमको, हम आपको जानते हैं कि हाँ यार मुझे पता है बच्चा कैसा कर रहा है, मुझे पता है बच्चा कितना लेवल में है, कितना पानी में है। बोलो सर अभी मैं सो के उठा हूं सर, मैं बस अभी आपका ये लेक्चर देख रहा हूं, तो बताओ इसमें से कितने मार्क का आएगा आपका जो पढ़ा रहे हो। क्या बोलूं मैं अभी ऐसे आंसर क्वेश्चन को, मैं क्या बोलूं, बोलो क्या बोलूं मैं ऐसे, ऐसे लोगों को मैं क्या बोलूं। यहां देखो जरा, ग्लिप्टल पेंट और लैक्वेयर के रूप में होता है, और पॉलीकार्बोनेट जो होता है ना भाई, ये बहुत इंजीनियरिंग में भी आपको मिलेगा, ये पॉलीमर चैप्टर में। इलेक्ट्रिकल एंड टेलीकम्युनिकेशन हार्डवेयर में होता है, बहुत हार्ड होता है ये। फूड ग्रेड प्लास्टिक कंटेनर में भी इसका यूज किया जाता है। थर्मोकोल नॉन बायोडिग्रेडेबल माना जाता है, इसलिए इसको बैन कर दिया गया। लेकिन थर्माकोल का डिस्पोजल कप्स और प्लेट बनाने के यूज किया जाता है, ये भी ध्यान देना, ये भी पूछा जाता है एग्जाम में, जो कि ग्रीन केमिस्ट्री से क्वेश्चन आया हुआ है, जो कि ग्रीन केमिस्ट्री से क्वेश्चन आया हुआ है। यस, फुकरे मार के आते हैं, वही तो यार, अब क्या करेंगे, है कि नहीं? यस, चलो अब जल्दी से एकदम तैयार हो जाओ, क्योंकि अब शुरू होने वाला है आपका एमसीक्यू का सिलसिला, सिलसिला एमसीक्यू।
रेडी? ओ भाई रेडी रेडी रेडी, एग्जैक्टली दो मिनट में सौ परसेंट कैसे लाए? एकदम सही बच्चा गौरव पाटिल, दो दिन में सौ, एक सौ एक कैसे लाए? वही तो। अभी कुछ लोग आ जाएंगे, कुछ लोग आ जाएंगे गेट के बाहर पढ़ के नाइन्टी कैसे लाए। चलो यहां देखो जरा, फटाफट दिमाग चलाओ, मजेदार क्वेश्चन है, मजेदार क्वेश्चन है। यस, गर्मी नहीं हो रही कि आपको ब्लेजर पहने हो तो मैं तो भाई फिलहाल एसी वाले रूम में हूं, एसी लगाया भाई क्योंकि पंखा लगा नहीं सकते, आवाज आता है पंखे का, इसलिए एसी लगाए हैं, ठीक है। और कुछ स्टार्ट किया जाए, स्टार्ट किया जाए, चलो स्टार्ट करते हैं। Identify the monomer used to prepare neoprene. Neoprene बनाने के लिए कौन सा मोनोमर यूज करते हैं? सर जाना पहचाना, सर मोनोमर का क्वेश्चन आ गया, आपने पीछे दिया था मोनोमर का क्वेश्चन आ गया। ये क्या है भाई? ये क्लोरोप्रीन वाला आंसर करेक्ट है, फोड़ दो सीधा। Identify branch chain polymer from the following. Branch वाला कौन बनाता है भाई इसके अंदर? ब्रांच कौन बनाता है? Sir low density polythene branch बनाता था, आपने लिखा था लो डेंसिटी के सामने ब्रांच, या ब्रांच के सामने लिखा था LDP. Next, identify the monomer used to synthesize nylon six comma six. एक सिक्स वहां पर, एक सिक्स यहां पर भाई, फिर मोनोमर आ गया adipic acid and hexamethylene diamine. Adipic acid and hexamethylene diamine दिखाई, दिखाई दे रहा है कैसा हो रहा है चुटकियों में सॉल्व होने वाला sum. Which among the following statement is not true about HDP? HDP के लिए कौन सी बात सही नहीं लग रही है तुम्हें? कौन सी बात तुम्हें लग रहा है कि सर कुछ तो गड़बड़ है, कुछ तो झोल है? जल्दी बोल बच्चे, पहला पॉइंट ही लग रहा है मुझे झोल। क्या बोलती पब्लिक? पहला पॉइंट मुझे झोल लग रहा है। यस बोलो। ये पब्लिक बीबी क्यों बोल रही है यार, वो समझ में नहीं आ रहा है। कुछ अलग सीन चालू है क्या इधर पे? अच्छा इधर कमेंट में थोड़ा सा कम दिखा रहा है, पीछे का दिखा रहा है। अब समझा, मैं बोला ऐसा कैसा हो गया, मेरी पब्लिक बीबी क्यों बोल रही है। चलो बी वाला पहला आंसर बोल रही थी। It melts at low temperature. नहीं ना मेरे भाई, इसमें तो ज्यादा टेम्परेचर में मेल्ट होता है, इसका तो कुछ 145 तक जाता है, 150, 145 तक जाता है, सही बात है ना। Next, which among the following, ये क्या क्या भाई, और ये अजीबोगरीब कैसा आ जा रहा है यार, रुको जरा। Which among the following polymer does not need peroxide initiator for, for the होना चाहिए, फॉर द सिंथेसिस शायद से होना चाहिए, मतलब किसमें हमको इनिशिएटर की जरूरत नहीं पड़ने वाली। सिंपल देख लेते हैं, इसको हटा देते हैं भाई, इसका कुछ काम तो नहीं लग रहा है।
इसको हटा दो यार, कंफ्यूज कर रहा है। फॉर द सिंथेसिस लिख देते, चलो खुश। अब बताओ, अब बताओ बच्चे, देखो जरा, which among the following polymer does not need peroxide initiator? जहां जहां डबल बॉन्ड वहां वहां peroxide, simple, LDP peroxide, Teflon peroxide, polymer, answer आएगा nylon six comma six, nylon six comma six is correct answer. फिर से सुनो जरा, यहां पे जावास्क्रिप्ट आ गई, अरे बाप रे, पक्का जावास्क्रिप्ट था वो। सीएस वाले के चेहरे पे चमक आ गई, सर हमारा कोर्स आ गया सर, जावास्क्रिप्ट भी ले रहे हो क्या आप इसी के साथ में? आगे देखो जरा, identify the monomer for synthesis of polyacrylonitrile. बहुत से लोग बोलेंगे सर ये क्वेश्चन कितना इजी लग रहा है। बच्चा इजी चैप्टर भी है, ट्रस्ट कर, इसके दो मार्क के क्वेश्चन तेरे को फुल मिलेंगे, तेरे को फुल मिलने वाले, गारंटी बोल रहा हूं, फुल मिलने वाले, इसमें ज्यादा दिक्कत नहीं आती है। ये चैप्टर ग्रीन केमिस्ट्री हो गया, ग्रीन केमिस्ट्री थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा, टेक्स्ट बुक रीडिंग है, ये हो गया। सर इनिशिएटर नहीं समझा, अरे बच्चा इनिशिएटर का मतलब होता है शुरुआत करना, इनिशिएट करना। वो कौन सा पॉलीमर है जिसमें शुरुआत करने के लिए हमको पेरोक्साइड चाहिए? तो डबल बॉन्ड वाले लोग को बोलते हैं, कौन से बोलते हैं? डबल बॉन्ड वाले लोग को बोलेंगे। समझ में आया? डबल बॉन्ड वाले बोलेंगे। Identify the monomer for synthesis of polyacrylonitrile. Polyacrylonitrile बोला है, पॉलीएक्रिलोनाइट्रिल के लिए तो ये बंदा ही सही लग रहा है। ये है कहां पे? अच्छा यहां पर है। डबल बॉन्ड गायब कर दिया है ना, कंफ्यूज मत होना, डबल बॉन्ड गायब हो गया तो सी आंसर करेक्ट है। Next, which among the following polymer restores its original shape once stretched? तो आप बोलेंगे सर रबर, अरे लेकिन रबर तो है ही नहीं, आप क्या करूं, रबर तो है ही नहीं, तो नियोप्रीन मार्क करो, because neoprene is a rubber. Neoprene एक रबर होता है बच्चा, नियोप्रीन क्या होता है? रबर होता है। समझ में आया क्या? ये बात समझ में आई? हर एक बच्चे को बढ़िया समझ में आ रहा है एकदम अच्छे से, कोई कंफ्यूजन? आगे देखो, which of the following monomers is used in the preparation of PAN? PAN आ गया, पैन आ गया भाई। पैन मतलब पॉलीएक्रिलोनाइट्रिल। सर पॉलीएक्रिलोनाइट्रिल है क्या? पॉलीएक्रिलोनाइट्रिल क्या है बोलो?
पॉलीएक्रिलोनाइट्रिल पहला आंसर है, ए आंसर है, ए ए ए। पॉलीएक्रिलोनाइट्रिल बोला है बच्चा, पॉलीएक्रिलोनाइट्रिल बोला है। दिमाग पे जरा जोर डाल, दिमाग पे जरा जोर डाल, तेरे को सब समझ में आ जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, यूरिया फॉर्मल्डिहाइड किसका एग्जांपल है? बोलो, मैं हट जाता हूं। यूरिया फॉर्मल्डिहाइड किसका एग्जांपल है बता बच्चा, यूरिया फॉर्मल्डिहाइड किसका एग्जांपल है, जल्दी से बोलो। इजी लग रहा होगा एकदम, मजेदार। यूरिया फॉर्मल्डिहाइड थर्मोप्लास्टिक के थर्मोसेटिंग, सर ये थर्मोसेटिंग है क्योंकि ये ना बहुत कॉम्प्लिकेटेड होता है। अरे थर्मोप्लास्टिक तो बड़ा प्यारे प्यारे लोग होते हैं सर, बड़े मासूम से लोग होते हैं। थर्मोसेटिंग को मार्क करो, thermosetting is correct answer, thermopolymer is correct answer. Next, which from the following polymer is used to obtain electrical and telecommunication hardware? Hardware word आया था, ये टेलीकम्युनिकेशन हार्डवेयर आया था। पॉलीकार्बोनेट मैंने बोला था इंजीनियरिंग में आएगा काम, आ गया यहीं पर। इंजीनियरिंग में ये पूरा डिटेल में दिया हुआ है, इंजीनियरिंग में ना बच्चा पूरा डिटेल में दिया हुआ है, ठीक है, पॉलीकार्बोनेट के बारे में। तो right answer number A correct है। ये कहां से पूछा गया? ये आपको उस टेबल से पूछा गया जो मैंने आपको बोला अभी भी आज का आज, कि पढ़ के जाओ, पढ़ के जाओ, पढ़ के जाओ, और उसी में से छप गया, उसी में से छप गया। बोलो समझ में आया? कोई डाउट कहीं पर भी, किसी को भी? अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, which among the following polymer is used to obtain hose pipes for transport of gasoline? क्या होता है बच्चा गैसोलाइन के लिए हम किसका यूज करेंगे, जल्दी बोलो। यस, रबर चाहिए अपने को, थोड़ा सा रबर चाहिए अंदर। क्या बोलेंगे बोलो, बोलो बोलो बोलो, क्या चाहिए बच्चे? नियोप्रीन एक रबर है, तो राइट आंसर है यस, रबर की पाइप होती है, ठीक है, तो राइट आंसर है नियोप्रीन। आइडेंटिफाई एचडीपीई, एचडीपीई इसमें से कौन सा काम करेंगे? एचडीपीई, आपको पता है एचडीपीई क्या होता है? एचडीपीई क्या होता है सर? वो बड़े-बड़े जो लोग होते हैं ना, या बोल सकते हो जो हार्ड चीज होती है वो बनाते हैं। पैकिंग बैग तो नहीं बनाएंगे, बैग फॉर शॉपिंग नहीं होते। डिस्पोजल कप्स एंड प्लेट्स ये स्ट्रीन बनाता है, polystyrene. Manufacturing bottle to store shampoo, ये थोड़ा हार्ड चीज है। ड्रिंकिंग स्ट्रॉ भी नहीं बनाएंगे, तो ये right num-, right answer number C हो गया। ड्रिंकिंग स्ट्रॉ भी यही बनाएंगे, पॉलीस्ट्रीन ही बनाता है। Next, which of the following statement is not true about Buna S? Buna S के बारे में कौन सी बात आपको लग रहा है कि झोल है? Not true बोला है, not true. दिमाग चला बच्चा, Which of the following statement is not true about Buna S? Buna S के बारे में कौन सी बात है? It is a vulcanized rubber, yes, ये वल्कनाइज रबर होता है, बिल्कुल सही। बुना एस जो होता है, स्ट्रेन जो हम मिलाते हैं वो जो हमको एक्चुअल में मिलता होगा उसको हमको मॉडिफाई करते हैं बाय डिफॉल्ट, ठीक है। तो ये आप क्या करने वाले, वल्कनाइज होता है। Mechanical strength Buna S is less than natural rubber, नहीं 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 नहीं। अगर हमने बोला वल्कनाइज है तो भाई इसका प्रॉपर्टी नेचुरल से बहुत ज्यादा होगा। हमको बोला है नॉट ट्रू, तो ये बी आंसर यहां पर नॉट ट्रू वाला काम हो जाएगा। समझा? समझा? Next, identify the use of polystyrene for household. देख बच्चा ये भी आ गया, पॉलिस्ट्रीन का हाउस होल्ड में यूज क्या है, मैं बार बार बता रहा था, ये अभी आ गया। देखो disposal cups and plates, sir कभी का क्वेश्चन है ये, 2022 का क्वेश्चन है, ये मेरा खुद का क्वेश्चन नहीं है, 2022 का क्वेश्चन करवा रहा हूं आपको मैं, थोड़ा सा आपको आइडिया मिलेगा कि कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, पूछे गए थे, ठीक है। पुराने क्वेश्चन तो ऑब्वियस है आप कर ही लेंगे, और पुराने क्वेश्चन से चांसेस कम रहेंगे आने के भी, या उस टाइप के क्वेश्चन कम रहेंगे। तो मैं अब जब भी कोई बच्चा मुझे मिल रहा है, सर कौन सा प्रैक्टिस करूं, 2022 कर सर, लेकिन मैं जहां पर प्रैक्टिस कर रहा था, जहां पे मैं लिया था कोचिंग क्लासेस, जहां पे मैं करवा रहा था, वहां पे तो सर कुछ भी करवा दिया हमको। तो बच्चा तू अपने लेवल पर अब 2022 कर बैठ के, अगर तू 2022 से नहीं किया तो तेरी प्रैक्टिस नहीं हुई है, मैं ओपनली बोल रहा हूं। इसीलिए हम अपने कोर्स में ना 2022 का टॉपर में हम 2022 का स्पेशल बैच निकाले थे, ताकि उन बच्चों को 2022 अलग से करवा, करवा के दो उनको मैं, और वो हमने करवा भी दिया है। पूरा क्लास ट्वेल्थ खत्म, पूरा क्लास ट्वेल्थ खत्म, कुछ चैप्टर दो तीन चैप्टर बचा है जो हम लेने वाले एक दो दिन आराम आराम से कर रहे हैं ताकि टच में रहे बच्चे हमारे। पूरा हमने क्लास ट्वेल्थ का 2022 रगड़वा दिया एकदम। तो अगर आप 2022 अभी तक नहीं किए हो और आप उम्मीद लगा के बैठे हो 45 तो आ जाएंगे, 43 तो आ जाएंगे, तो तुम सपने में हो, अभी सपने में हो, याद रखना इस बात को, समझा? ये दिमाग में सेट कर लो, समझा मैंने क्या बोला? Yes. Next, which from the following polymer is used to obtain bristle for brushes? अच्छा, ब्रिस्टल फॉर ब्रशेस मतलब अपना जो दांत होता है ना, ब्रश लगाते हैं दांत, उसकी बात कर रही है। क्या यूज करेंगे? टेक्स्ट बुक में देखो नायलॉन के बारे में दिया हुआ है कि नायलॉन सिक्स कॉमा सिक्स हम लेते हैं कूची बनाने के लिए, ब्रश बनाने के लिए, समझे कि नहीं समझे? यस, तो नायलॉन सिक्स कॉमा सिक्स की बात हो रही है। नायलॉन 6 भी होता है, नायलॉन की रस्सी भी बनाई जाती है, डिपेंड कर रहा है क्वेश्चन के ऊपर। सर ये पीवाईक्यू 2012 है क्या, हमने सॉल्व किया है, ये 2022 मैंने लिया है, अभी जो मैं करा रहा हूं ऑब्वियस है, ये 2022 ले रहा हूं मैं, ये पूरा 2022 है। ग्रीन केमिस्ट्री, ग्रीन केमिस्ट्री में मुझे नहीं, खुद ही नहीं समझ में आ रहा कि भाई आपको क्या, आप लोगों ने टेक्स्ट बुक रीड किया ग्रीन केमिस्ट्री का?
क्या आप लोगों ने ग्रीन केमिस्ट्री का टेक्स्ट बुक रीड किया है? सर नींद आ रही है तो सोच के सर का क्या हालत रहेगा। तुझे बैठे बैठे घूमते घूमते टहलते टहलते लेक्चर देखने का है, मन क्या तो लेक्चर बंद करके तू निकल भी जाएगा, वड़ा पाव समोसा पाव, ठीक है, और रगड़ा पेटीस पानी पूरी खा के आ जाएगा और बाद में फिर वापस आके लेक्चर देखेगा, है कि नहीं? तो तेरे को नींद आ रही है, अब तू सोच कि वो सर जो खड़ा है तेरे लिए, उसको पता है कि कहीं जा ही नहीं सकता, जा तो सकता नहीं, बाई डिफॉल्ट लाइव लेक्चर है, तो वो सर की क्या हालत रहेगी? हैं? अरे यार इतना भी सोचेगा ना तो भी तू फोड़ देगा। अगर तुम इतना भी सोचोगे ना कि यार जो पढ़ाने वाला अगर बंदा हमारे लिए चार घंटा पांच घंटा खड़ा है, तो क्या मैं दस घंटा बैठ के नहीं पढ़ सकता? मेरे को तो ये भी ऑप्शन है कि मैं चल फिर सकता हूं, यहां वहां मूव कर सकता हूं, थोड़ा सा लेट सकता हूं, कमर सीधा कर सकता हूं। खड़े खड़े ऐसा लग रहा है कि आ थोड़ा सा जरा कमर सीधा कर लिया जाए, ऐसा होता है ना एकदम आ यस। बट तुमको क्या है, अरे तुमको तो इतना बढ़िया से एकदम प्लेटफॉर्म मिला है, तुमको तो मजे करना चाहिए एकदम कि चल भाई अच्छा है सर करवा रहे इसी बहाने हमारा बढ़िया हो जाएगा एकदम, ठीक है। जहां पर मैं अपने आप से करने वाला था 2022, सर ने कुछ क्वेश्चन हमको करवा दिया, हमको आइडिया मिल गया कि मैं उस कैपेबल हूं कि नहीं हूं, कर पा रहा हूं कि नहीं कर पा रहा हूं। यस, इसी बात पे एकदम जबरदस्त लाइक ठोक दो यार पहले, जो बच्चे नए आए हैं, पता है पूरा तेईस चौबीस हजार पब्लिक यहां पर आके गई है, लाइक इक्कीस सौ, क्या ये? <laughs> आपका मसाज करने आ जाओ भाई। आज तो जो सोऊंगा ना मैं, और कल सुबह वापस जाना है, बोर्ड एग्जाम है तो इन्विजिलेशन के लिए, और अभी थोड़ा मेहनत है जरा, दो चार दिन मेहनत है जरा, आज और कल ही मेहनत रहेगा, बाकी दो दो दिन फिर आराम थोड़ा रहेगा। फिर सात आठ को फिर हम लगेंगे एकदम बढ़िया से दोबारा आपके लिए। ग्रीन केमिस्ट्री पूरा रीडिंग के ऊपर है, अगर आपने रीड किया होगा तो अच्छा होगा, रीड नहीं किया होगा तो ये चैप्टर आपके लिए दिक्कत क्रिएट करेगा। जनरली इसमें ना, अगर आप ये सोच रहे हो कि सर इसमें से क्वेश्चन क्या आएंगे, तो मैं आपको बता दूं परसेंट एटम इकोनॉमिक पढ़ के जाओ अच्छे से, बाद में बारह प्रिंसिपल करके जाओ। बारह प्रिंसिपल एक अच्छा होता है जो पूछा जाता है, बारह प्रिंसिपल। अब प्रिंसिपल का नाम यहां पे नहीं लिखूंगा मैं, आपको सिर्फ ये बताऊं, इसमें पढ़ाऊंगा भी नहीं मैं आपको ग्रीन केमिस्ट्री में, इसमें कुछ ऐसा नहीं है, इसमें सही बोलो तो टेक्स्ट बुक को ही पढ़ना है, टेक्स्ट बुक को ही पढ़ना है, बार बार पढ़ना है, क्योंकि एक ही क्वेश्चन आता है। जहां पर एक क्वेश्चन आता है ना वहां पे तकलीफें बढ़ जाती हैं, वहां पर तकलीफें बढ़ जाती हैं, वहां पर तकलीफें बढ़ जाती हैं। जैसे इलेवेंथ से एक ही क्वेश्चन आता है, सर समझता है नहीं इतने बड़े चैप्टर में क्या पढ़ूं। जहां पर तीन चार क्वेश्चन आते हैं वहां पर पता होता है कि भाई ये देखिए इंपॉर्टेंट ये पढ़ ले, ये इंपॉर्टेंट ये पढ़ ले, इसमें से एक आएगा, है कि नहीं।
क्रैश कोर्स का लेक्चर नहीं है क्या? इसके बाद अभी लेक्चर लूंगा बच्चा, ये खत्म करने के बाद ना साढ़े नौ बजे फिर मेरा लेक्चर होगा टॉपर के अंदर, जबरदस्त, और वो चलेगा साढ़े नौ से ग्यारह तक। यस, यूट्यूब वाले बच्चे टेंशन में, सर क्या चल रहा है, मतलब ये क्या चल रहा है, चार बजे से लेकर ग्यारह बजे तक क्या चल रहा है, ये क्या चल रहा है, अंदर मशीन वशीन तो नहीं फिट कर लिया, रोबोट वोबोट तो नहीं हो, इंसान ही हो ना मेरे भाई। हम किससे सीख रहे हैं? इंसान से सीख रहे हैं, मालूम पड़ा रोबोट वोबोट, सोविंद सर ने रोबोट खड़ा कर दिया अपने हम शकल जैसा। यस यस, देखो एक होता है कमिटमेंट, अगर आपने किसी को कमिटमेंट कर दिया है कि यार हम करेंगे तुम्हारे साथ, तो फिर उस, उस बात पे टिके रहना ही आपके लिए सबसे बड़ी बात हो जाती है। समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं? और ये कमिटमेंट ना तुम अपने आप से किया करो एक दिन के लिए कि आज का दिन मैं कैसा लेकर जाऊं, सिर्फ एक दिन का किया करो, हफ्ते भर का नहीं बोल रहा हूं, सिर्फ एक दिन का। यस, सिर्फ एक दिन का किया करो कि आज का जो दिन है ना, जब तुम सुबह रात को सो रहे हो ना, तो अगले दिन का कमिटमेंट कर लो कि अगले दिन जो है ना मेरा पढ़ाई के मामले में बेस्ट रहेगा, और ये मेरा कमिटमेंट है मुझसे, कुछ भी हो जाए मैं उसको हिलने नहीं दूंगा, ये खत्म करूंगा, ये खत्म करूंगा, ये खत्म करूंगा, ये खत्म करूंगा, ये होने वाला है, इतना समझ के रखना। अगर ये कमिटमेंट तुमने अपने आप से कर लिया ना और उस पर तुम टिक गए, उस पर तुम टिक गए एकदम ऐसे स्ट्रिक हो गए कि नहीं अब मैं नहीं कर, अब मैं हिलूंगा नहीं यहां से, तो बच्चा फिर तेरे को कोई शक्ति रोकने वाली नहीं है, कोई तेरे को तोड़ने वाली नहीं है। लेकिन तुम अगर बोलते ना थोड़ा सा, अच्छा ठीक है चलेगा, दोस्त का तो है फोन, चलो ठीक है, अरे कोई बात नहीं है, थोड़ा टाइम पास, थोड़ा सा एंटरटेनमेंट तो देख रहा हूं, तो फिर वहां पे तुम डाइवर्ट हो जाते हो। यस, चलो शुरू करते हैं ग्रीन केमिस्ट्री। ग्रीन केमिस्ट्री में जरा देख लो यहां पर जो इंपॉर्टेंट चीज उस पर फोकस करूंगा मैं। पहला तो ग्रीन केमिस्ट्री जो है किसने बनाया था? एनास्टस, ऐसा एक बंदा आपको मिलेगा, एमसीक्यू में आ सकता है, ठीक है, इस बार के कि भाई ये बंदा आपको एनास्टस करके दिखेगा, ये हो सकता है ये भाई साहब पॉल टी एनास्टस ऐसा करके आते हैं, ठीक है, जो आपको यस जो आपको ग्रीन केमिस्ट्री के बारे में बताए थे। इन्होंने टोटल क्या किया, बारह प्रिंसिपल दिया इन्होंने, बारह प्रिंसिपल्स ऑफ ग्रीन केमिस्ट्री। अगर मैं मॉरल ऑफ द स्टोरी बोलूं ना तो इनका ज्यादातर जो हिसाब किताब था ना वो एनवायरमेंट के ऊपर था।
इनका जो बहुत सारा जो इंफॉर्मेशन था वो एनवायरमेंटल फ्रेंडली के ऊपर था कि आप कुछ भी करो बट एनवायरमेंट को नुकसान नहीं पहुंचाना है। एग्जाम में कई बार 2022 में भी क्वेश्चन आया, which of the following is not a, बोलते हैं ना 12 प्रिंसिपल, या which is not belonging to 12 principle, which is not belonging to this principle, which is belonging to principal, कौन सा प्रिंसिपल के अंदर बिलोंग करता है, कौन सा नहीं करता है, यही क्वेश्चन बार बार घुमा घुमा के, यही बार बार घुमा घुमा के लेते हैं। इसमें एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट आता है जिसमें न्यूमेरिकल जैसा थोड़ा सा बिहेवियर हो जाता है और उसको हम बोलते हैं एटम इकोनॉमी। एटम इकोनॉमी, ध्यान से देख बच्चा, एटम इकोनॉमी इंपॉर्टेंट है। जी हाँ, इसके ऊपर पूछा गया क्वेश्चन, परसेंट एटम इकोनॉमी ये जो होता है ये होता है desire product, weight of desire product, weight of desired product divide by total weight of reactant into 100। ये क्वेश्चन गारंटीड है आपके शिफ्ट में आएगा ही आएगा। मतलब इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि अगर 10 शिफ्ट है, 5 शिफ्ट में ग्रीन केमिस्ट्री का क्वेश्चन यही रहने वाला है। सिर्फ 5 में डाउट है कि सर उसमें क्या आएगा, वही आपको थोड़ा सा दिक्कत रहेगा। समझे? समझे मैंने क्या बोला? समझे मैंने क्या बोला? वेट ऑफ डिजायर प्रोडक्ट, जो प्रोडक्ट ऊपर रहेगा, टोटल वेट ऑफ रिएक्टेंट नीचे रहेगा, इंटू हंड्रेड कर दो आपका परसेंट एटम मिल जाएगा। और इसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट चीजें जैसे कि जेड डब्ल्यू टी का फुल फॉर्म क्या होता है, ऐसे कुछ फुल फॉर्म आ सकते हैं, जीरो वेस्ट टेक्नोलॉजी, तो ये भी अच्छा होता है कि भाई इस तरह से फुल फॉर्म आ सकता है। या ऐसा होता है कि कुछ सब्स्टिट्यूशन दिखा दो, जो कि हमको बोला गया था कि पहले हमने क्या लिया था, आपको भी पता होगा शायद से कि हम बेंजीन लेते हैं, ठीक है, पहले हमने डीडीटी लिया था, डीडीटी, डीडीटी जो कि एक मलेरिया के मच्छरों को मारने के लिए या टाइफॉइड इंसेक्टिसाइड के लिए था, लेकिन ये क्या था, हार्मफुल था फॉर एनवायरमेंट।
फिर इसकी जगह पे किसको लाया गया? बीएचसी को लाया गया, जिसको बोलते हैं कि गामा आइसोमर बनता है, जिसको गैमेक्सिन बोला गया, जो कि अपने आप में इंसेक्टिसाइड ही होता है। ये पूरी मॉरल ऑफ द स्टोरी इसके अंदर। इसमें 12 प्रिंसिपल के बाद आपको जनरली ना येलो कलर का एक टेबल दिया होगा। मैं यहां पर अब वो टेबल नहीं दिखा रहा हूं, मैं स्क्रीनशॉट ले सकता था, लेकिन क्या था मालूम है कि अननेसेसरी येलो टेबल इस तरह से रहेगा सर्कल के फॉर्म में। यूजेस ये आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैं यहां पे लिख देता हूं। इसको लिंडेन भी बोलते हैं, बच्चा ने लिखा बराबर है, इसको लिंडेन भी बोला जाता है, बिल्कुल सही। ये ना बच्चा, ये कहां से करना है? टेक्स्ट बुक से करना है आपको, ये टेक्स्ट बुक से करना है। अभी मैं करवा सकता था, ऐसा नहीं कि नहीं करवा सकता था, बट बोलते हैं ना कि ग्रीन केमिस्ट्री में मैंने ये बोला था कि बस आपको जनरली एमसीक्यू दिखाऊंगा और क्या पढ़ना है वो बता दूंगा आपको रफली, तो वो आप टेक्स्ट बुक रीड करो, सम-, क्योंकि समझाने जैसा कुछ नहीं है। एक होता है कि समझाने जैसा है, जैसे कि मुझे कुछ समझाना है कि हाँ यार ये यहाँ जा रहा है वहां जा रहा है, तो वैसा कुछ नहीं इसके अंदर है, जो दिख रहा है आपको वही करना है। इसके अलावा और क्या कर सकते हैं, नैनो केमिस्ट्री में तो बेसिक सिर्फ अगेन उसमें भी रीडिंग ही करना है क्योंकि पूरा थियरी इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है, ठीक है, तो वो एक बार रीड करके ले लो। नैनो केमिस्ट्री में पीछे एक टेबल दिया हुआ है जो काफी इंपॉर्टेंट है। एक टेबल दिया है बच्चा जिसमें आपको लिखा होगा इस तरह से, एक्सरे डिफ्रैक्शन किसमें आता है काम, फिर यहां पर आंसर है क्रिस्टल स्ट्रक्चर में आता है, याद आ रहा है। ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये दो चीज, ये दो चीज, ये चीज, एटम इकोनॉमी, ऐसे सेलेक्टेड पांच छह चीज भी पढ़ के गए ना तो आपको चांसेस है कि इस चैप्टर में से आपको मिल जाएगा, समझा? ये इस बात का ध्यान देना। Yes yes, I think this is the last chapter of the day. बच्चा थंबनेल में दिखा के दिया मैंने, इसमें सोचने की क्या बात है यार, है तो है। देखो पहला क्वेश्चन ही आ गया, देख लो यहां पर मोस्ट एक्सपेक्टेड ये है, ये सच में आने के चांसेस बहुत ज्यादा है इसके, ध्यान दो। यहां पर बोला what is the value of percent atom economy. Sir ये 2022 है क्या? जी हाँ। परसेंट एटम इकोनॉमी क्या बोलेंगे? Product upon reactant into 100। Percent atom economy कितना बोला है? What is the value of percent if 180 U is molar mass of desired product? ये डिजायर प्रोडक्ट हो गया। रिएक्टेंट कितना है भाई टोटल? 240 है सर, इंटू 100।
कट कर दिया, छह से कट करो, छह चौका चौबीस, छह त्रिक अठारह, चार से कट किया तो ढाई आ गया, पच्चीस या पचहत्तर, सेवेंटी फाइव परसेंट आ रहा है। सेवेंटी फाइव है क्या? मार्क कर दो सी, मार्क कर दे बच्चे सी। समझा सर? आप ऑर्गेनिक का भी ले लो कल, कल बच्चा मैथ्स होने वाला है, मैथ्स है, केमिस्ट्री, फिजिक्स है, तो ऑर्गेनिक का मैं सात तारीख का मैंने सात सेवेंथ को मैंने प्लान किया है। यस, सेवेंथ को मैंने प्लान किया ऑर्गेनिक, टेंशन मत ले बच्चे। ये तो भाई इस क्वेश्चन की मैं बात कर रहा था, ऐसा क्वेश्चन, क्रिस्टल स्ट्रक्चर का यूज कहां होता है, मतलब किस इंस्ट्रूमेंट की मदद से आप क्रिस्टल स्ट्रक्चर निकालते हो, तो आप बोलेंगे एक्सरे डिफ्रैक्शन की मदद से। एक्सरे डिफ्रैक्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट अगेन देखो आ गया परसेंट एटॉमिक, एटॉमिक इकोनॉमी, दिख रहा है। एक बार ये थोड़ा सा डाउट लग रहा है भाई, ये क्या है ट्वेंटी, ये डेसिमल होना चाहिए एक्चुअली सब जगह, ये सब जगह डेसिमल है, ये डेसिमल ही होना चाहिए और कुछ तो ऑप्शन नहीं दिख रहा है। डेसिमल, डेसिमल, चलो अब देखते हैं कि क्वेश्चन क्या है। बोला है व्हाट इज द फॉर्मूला, ओहो, what is the formula weight, formula weight of product, मतलब परसेंट एटम इकोनॉमी में प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट इनटू हंड्रेड किया मैंने, तो हमको पूछ रहा है परसेंट पूछ रहा है इसका, नहीं परसेंट दे दिया है फोर्टी फाइव, प्रोडक्ट पूछ रहा है, टोटल रिएक्टेंट फिफ्टी फोर है इंटू हंड्रेड, तो हम क्या बोलेंगे P equal to forty five into fifty four divide by hundred कर दो, देखो कितना आ रहा है फिफ्टी फोर इंटू फोर्टी फाइव, पांचों का बीस कैरी किया दो, पांच पच्चीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस, चार चौका सोलह को छह कैरी किया वन, चार पच्चीस बीस एक इक्कीस, जीरो सात छह तेरह, चौबीस दशमलव तीन आ गया भाई, राइट आंसर हो गया नंबर सी, चौबीस दशमलव तीन, समझा। Next, which among the following statement is not true. देखो ये, ये ऐसे क्वेश्चन, नॉट ट्रू, नॉट, कौन सी बात सही नहीं है। It is a study to minimise problem of energy crisis, बिल्कुल सही, एनर्जी की क्राइसिस को हटाना है। It is approach to minimise pollution, बिल्कुल सही, पॉल्यूशन को यहां पर गायब करना है। It is approach to minimise human efficiency, गलत, ह्यूमन अगर काम कर रहा है तो उसका रिजल्ट ज्यादा मिलना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि भाई ह्यूमन दस घंटा काम कर उसका रिजल्ट ही नहीं आया। जैसे यहां पर अगर हमने कुछ काम किया है आपके लिए तो उसका रिजल्ट आना चाहिए ना अच्छा खासा, इतना मेहनत किया, इतना काम करवाया, मालूम पड़ा रिजल्ट नहीं आया तो फिर मतलब नहीं रहेगा, तो ह्यूमन एफिशिएंसी के खिलाफ हो गया। तो ह्यूमन एफिशिएंसी के खिलाफ मतलब ये उस ग्रीन केमिस्ट्री के रूल को फॉलो नहीं कर रहा है, हमको नॉट बोला तो इसलिए आंसर होगा। मिनिमाइज हैजार्डस तो ऑब्वियस हमको ये चाहिए। Next, what is the formula weight, देखो फिर आ गया एटम इकोनॉमी, अब तो आपको लग रहा है सर इतनी बार आया था क्या ये? बिल्कुल इतनी बार पूछा गया है। Product, what is the formula weight of reactant बोला इस बार। प्रोडक्ट 75 है, रिएक्टेंट का पता नहीं, और ये बंदा कितना है 25 है, इंटू 100 कर दिया। बोलो क्या करेंगे? 300 आ रहा है क्या मेरे भाई, जरा चेक करो। अगर मैं आर यहां रख दूं तो 75 अपॉन 25, पच्चीस दिया पचहत्तर इंटू सौ, आंसर आ गया 300। राइट आंसर नंबर डी। समझा? कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन कहीं पर भी? Identify the formula weight of a product if percent atom economy is 30%. Percent atom economy is 30%. ध्यान से देखो जरा, percent atom economy is 30%. P कितना है? पी कितना है? Formula weight of a product पूछ रहा है। परसेंट कितना है? 30 है। आर कितना है? आर 90 है, इंटू 100 कर दो, इसको मल्टीप्लाई करो, 27 के आसपास आएगा आंसर लग रहा है, क्योंकि नौ तीन सत्ताईस होता है। तो पी का आंसर आ गया 30 इंटू 90 डिवाइड बाय 100, ये दो जीरो कट गया, आंसर आ गया 27। राइट आंसर हो गया 27। चलेगा। Next, which from the following statement is not in support of good atom economy? ये क्वेश्चन मार्क का साइन होना चाहिए, ठीक है, समझा? बोलो कौन सा गुड एटम इकोनॉमी यहां पर नहीं है? Very high number of atom of reactant incorporated product, ये तो सही बात है, ज्यादा रिएक्टेंट तुम्हारे प्रोडक्ट बन गया, अच्छी बात है। Lesser problem of waste disposal, ये तो ये भी सही बात है, कम तुम्हें यहां पर डिकम्पोज करना है या डी डिस्पोजल करना है, ठिकाने लगाना है जिसको बोलते हैं। Formation of greater quantity of unwanted by product, ये गलत बात है, ज्यादा आपके अनवांटेड लोग बनेंगे तो सही बात नहीं है, तो फिर वो एटम इकोनॉमी के खिलाफ जा रहा है ये बंदा, एटम इकोनॉमी नहीं हो रही है, एटम, एटम इकोनॉमी के खिलाफ बात हो रही है फिर। यस, चलेगा। अगला question, which among the following is a zero dimensional nano structure? बोलो, जीरो डायमेंशनल बोला है बच्चा, दिमाग चलाओ, आंसर बताओ। जीरो डायमेंशनल, आपको बुक में एक टेबल भी दिया होगा शायद से, वो टेबल आपको पढ़ना है, वो टेबल आपको पढ़ के लेना है, तभी आपको समझ में आएगा, नहीं तो मुश्किल हो जाएगी आपके लिए। देख लो पहले, देख ले बच्चे, जीरो डायमेंशन बोला है, पार्टिकल्स, ये पार्टिकल्स है, ये जीरो डायमेंशन रहेंगे, दिखाई दे रहा है? यस सर, तो राइट आंसर हो जाएगा आपके लिए नैनो पार्टिकल्स। क्लियर है? Next, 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 which among the following, which among the following, which among the following is an example of two dimensional nano structure? Two dimensional, two dimensional बोला है। D D D B B B, जल्दी बोलो। टू डायमेंशनल आंसर बोल बच्चा, आंसर बोल जल्दी से। यस, एकदम सही है, सारे पीवाईक्यूज है ना? हाँ बच्चा, ये 2022 है, डोंट वरी। थिन फिल्म एकदम करेक्ट है, ठीक है। चलो नेक्स्ट, अगेन आपके सामने क्वेश्चन आ गया, अगेन एक क्वेश्चन चमचमाता हुआ आ गया। क्या बोल रहा है? What is the value of percent atom economy if total molar mass of reactant is 36 U and mass of product is 27 U U U. बोलो what is the value of percent atom economy? क्या करेंगे देख लो। Percent atom economy equal to product upon reactant into 100. What is the value of percent atom economy if total mass of reactant is 36? If total molar mass of reactant बोला है, reactant 36 है भाई। Hold on, hold on. 27, 36 into 100. सही बात है क्या? फिर से चेक करो। रिएक्टेंट होना चाहिए 36 बराबर, प्रोडक्ट है 27 बराबर। अभी बोला इसको सॉल्व करो, चलो देखते हैं, देखते हैं भाई। चार नौया छत्तीस, चार से करें तो 25 आ गया, नौ से कट गया 3 आ गया, 75%। क्या बात है, क्या बात है भाई, 75 करेक्ट आंसर है, मार्क करो, कोई दिक्कत नहीं है 75 पे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। Next, what is the percent atom economy? एक और क्वेश्चन आ गया, दिखाई दे रहा है। What is the percent atom economy if formula weight of reactant and formula weight of product respectively are 45 and 35? Percent atom product upon reactant into 100. Product, what is the percent atom economy if formula weight of reactant and formula weight of product? Reactant कितना बोला पहले वो देखो 45 और ये कितना बोला 35। चलो देख लेते हैं, देख लेते हैं बच्चे। पांच, पांच से कट करें, पांच नौ पैंतालीस, पांच से करें तो 20 आ गया, सही बात है। नौ चौका छत्तीस, मतलब नौ तिरिक सत्ताईस, पैंतीस को नौ से करो, नौ तिरिक सत्ताईस, आठ आएगा, फिर नौ नौ इक्यासी, नौ अट्ठे, मतलब थ्री पॉइंट एट। अब थ्री पॉइंट एट को हम क्या करेंगे, थर्टी ट्वेंटी से डिवाइड कर दो, थ्री पॉइंट एट एट आएगा शायद से, क्योंकि नौ सत्ते तिरसठ आया ना, नौ अठे बहत्तर आएगा, हाँ तो वही आएगा थ्री एट एट। इसको हमने क्या किया, दो से डिवाइड मल्टीप्लाई कर दिया, दो अठे सोलह को छः करेगा, दो अठे सोलह सत्रह, सेवेंटी सेवन पॉइंट सिक्स आ रहा है, सेवेंटी सेवन पॉइंट सिक्स या सेवेंटी सेवन पॉइंट एट। सर यहाँ तो अलग ही दिख रहा है, कुछ अलग नहीं दिख रहा है, ये डेसिमल यहाँ पर होना चाहिए, तो मैं आपको बना देता हूँ। ये सिस्टम पता नहीं डेसिमल को ना डैश में ले ले रहा है, ठीक है, हम भी अभी सीख ही रहे हैं भाई, टेंशन मत लो। चलो दिखा, सबको दिखाई दे रहा है? यस सर, तो राइट आंसर हो गया सेवेंटी सेवन पॉइंट एट। हमको सेवेंटी सेवन पॉइंट एट सिक्स ऐसा कुछ मिल रहा है। कोई डाउट है कहीं पर भी, कोई कंफ्यूजन चलेगा? एक बच्चा बोल रहा है महारिवीजन का टाइम टेबल बारह तक है, बट जिनका पेपर पहले उनका क्या? अरे बच्चा तो तू महारिवीजन का टाइम टेबल तेरे को पता ही नहीं इसका मतलब। हमारा लास्ट महारिवीजन आठ तारीख को है, लास्ट महारिवीजन आठ तारीख को है, सारा महारिवीजन हमारा खत्म हो जाएगा आठ तारीख को, आठ तारीख को। समझ में आ रहा है? क्लियर है कि नहीं? एक सौ चार में क्या डाउट है? ये बराबर है बच्चा, ये टेक्स्ट बुक रीड करना है इसके लिए। फिर आ गया ऐसा ही क्वेश्चन, क्या बात है यार, ये तो एकदम बवाल क्वेश्चन हो जा रहा है हर बार। Find the formula weight of reactant if formula weight of product is percent equal to P R into hundred. What is the formula weight of reactant पूछा है, जबकि परसेंट आपको दिया हुआ है सेवेंटी फाइव, प्रोडक्ट दिया है आपको फिफ्टी फोर और आर पूछ रहा है, रिएक्टेंट पूछ रहा है, वेट ऑफ रिएक्टेंट इंटू हंड्रेड करो। इसको एक काम करो, आर यहां ले लो, fifty four divide by seventy five into hundred करो, पच्चीस दिया पचहत्तर, पच्चीस चौका सौ, अठारह से कट के अठारह चौक बहत्तर आ गया, सेवेंटी टू आंसर आ रहा है। आपका कितना आ रहा है सर? हमारा भी इतना ही आ रहा है, seventy two is the correct answer. Next, which among the following statement is not a green chemistry का प्रिंसिपल? कौन इसमें से ग्रीन केमिस्ट्री का प्रिंसिपल नहीं है? कौन इसमें से ग्रीन केमिस्ट्री का प्रिंसिपल को फॉलो नहीं कर रहा है? Effluent of one industry can be used as a coolant for thermal power station, ये बुक में दिया हुआ है, ये सही बात है। To give priority of prevention of waste, yes बिल्कुल सही। To develop technology for zero waste, बिल्कुल सही। It's aim to dump waste product formed in one system instead to use a raw material for other system. बोल रहे हैं कि जो कचरा बन गया है ना उसको फेंक दो रेदर देन उसको यूज करने से अच्छा। तो आप भाई हम यूज करेंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा, अगर हम यूज करेंगे तो हमको ज्यादा बेटर रहेगा रेदर देन कि हम यहाँ वहां फेंक दें। तो ये जो लास्ट वाला पॉइंट वो गलत बोल रहा है ये बंदा, लास्ट वाला पॉइंट ये नहीं होना चाहिए। समझ में आया?
नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपके लिए, आपके लिए अगला क्वेश्चन आपके लिए, जल्दी से मार्क करो आंसर, जल्दी से मार्क कर बच्चा। What will be the correct answer for this? What will be the correct answer for this? Answer mark करो, एकदम नजदीक पहुंच गए हो मतलब। यस और नो? यस सर। बोले which among the following statement is against to the principle of green chemistry? Green chemistry के अगेंस्ट में कौन सा बंदा है? आप ग्रीन केमिस्ट्री पढ़ेंगे ना तो वहां पे एक लिखा है प्रोटेक्टिंग और डीप्रोटेक्टिंग ग्रुप के बारे में बोला हुआ है। Use of renewable sources ensure sharing of resources by future, ये सही बात है। यूज ऑफ बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर, ये भी सही बात है। Unnecessary derivation should be minimise, ये भी सही बात है। कौन सी बात है जो ग्रीन केमिस्ट्री को फॉलो नहीं कर रही है? तो वो protecting and deprotecting functional group in organic reaction reduces the number of steps, ये आपको नंबर बढ़ा देते हैं और ज्यादा हो जाते हैं कभी-कभी, ठीक है। तो ये डी वाला आंसर यहां पर ग्रीन केमिस्ट्री को सही से सपोर्ट नहीं कर रहा है जैसा सपोर्ट मिलना चाहिए। बोला है अगेन नॉट ट्रू बोला है, कौन सी बात सही नहीं है पढ़ो जरा। Benzene being volatile compound pollutes air, सही बात है। Renewable chemicals rather than crude oil, ये भी सही है। रिन्यूएबल केमिकल यूज करो रेदर देन क्रूड ऑयल, ये भी सही है। Carrying out reaction at high temperature and high pressure minimize the use of energy. Carrying out reaction at high temperature and high pressure minimize the use of energy. वाह भाई वाह, अगर हम ज्यादा टेम्परेचर लेंगे, यस बोलो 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 बोलो, अगर आप ज्यादा टेम्परेचर लेंगे, ज्यादा एनर्जी, ज्यादा प्रेशर लेंगे तो बोल रहा है कि एनर्जी कम लगेगी। वाह भाई वाह, कहां से आए हो हमें भी बता दो। Yes, use of catalyst minimize energy, ये बराबर है मिनिमाइज वेस्ट। तो राइट आंसर हो गया हमारा सी, क्योंकि नॉट पूछा हुआ है। अगर आप ज्यादा प्रेशर लेंगे, ज्यादा टेम्परेचर लेंगे तो बाय डिफॉल्ट एनर्जी ज्यादा लगेगी बच्चे, कम नहीं लगेगी। ओ माय गॉड, माय गुडनेस, यहां पर हम कर चुके हैं एक और महामैराथन का अंत, सही बात है ना। एक और महामैराथन आपके सामने घुटने टेक दिया है। इतने सारे चैप्टर, छह चैप्टर का एक दिन में लेक्चर लेना, जिसमें से दो तीन चैप्टर छोटे थे लेकिन हर चैप्टर को एक घंटा एक घंटा लगभग जा रहा था। अप्लाइड का वेटेज कितना है तो बहुत कम वेटेज है, आ, पॉलीमर का दो, आ, बायोमोलिक्यूलर का दो और ग्रीन केमिस्ट्री का एक, पांच मार्क का वेटेज बोल सकते हैं, ठीक है, पांच मार्क का वेटेज बोल सकते हैं। बहुत अच्छा लगा, ठीक है। पैरों में दर्द वो अलग लेवल पर है, बट जब यहां पे बोलते हैं ना कि ऑडियंस रहती है ना, तो फिर वो चीजें निगलेक्ट हो जाती है एकदम कि हटा सावन की घटा, अपने बंदे इधर है ना एनर्जी देने के लिए, बस तुम हमारे एनर्जी ड्रिंक हो, क्या आप हमारे क्या हो, एनर्जी ड्रिंक हो एकदम। यस, तो जब हम यहां देखते हैं तो हमको लगता है कि नहीं यार अभी नहीं जाना है, अभी इसके बाद एक और चैप्टर, अभी नहीं, अभी नहीं, एक और चैप्टर, अभी नहीं, ये भी खत्म कर लेता हूं, ठीक है, फिर मजा आ जाता है एकदम। देखो आपको मैं प्लानिंग बता देता हूं, आपको जो है ना टेक्स्ट बुक रीडिंग पे ज्यादा भरोसा करो अप्लाइड के अंदर, और INORGANIC के अंदर। और डू यू नो जो कंसेप्ट लिखा हुआ है बच्चा उसको अंडरलाइन कर लो, वो पढ़ के जाना है। डू यू नो पढ़ के जाना है, डू यू नो पढ़ के जाना है। समझ में आ रहा है? यस और नो? सर ये क्या दिखा रहे हैं आप? तो ये मैं दिखा रहा हूं आपको आने वाला शेड्यूल MARATHON LECTURE नंबर 3 MHT-CET 2023 का जो होने वाला है वो पूरी तरह से ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का होगा, जिसमें हम चैप्टर नंबर 10, 11, 12, 13 तब तक बच्चा बहुत टाइम चला जा चुका रहेगा। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप ऑलरेडी पढ़ के रखो। यहां पर बस मैं, मेरा एम रहेगा कि आपको किस तरह से क्विक तरीके से मैं 2022 के क्वेश्चन से रूबरू कराऊं, है कि नहीं, क्योंकि बहुत सारा टाइम वेस्ट वहां पे भी नहीं, नहीं होना चाहिए कि यार बहुत सारा टाइम मैंने सिर्फ मालूम पड़ा कि 7 तारीख को मैं सिर्फ केमिस्ट्री के सारे चैप्टर पढ़ा पूरे दिन भर में, ऐसा भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो कोशिश करूंगा कि कम से कम समय यहाँ पे लगे, 2 दिन में जो चीजें लूंगा कम से कम लूं। मेरा मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, आपको 2022 के बोलते हैं ना कंटेंट से रूबरू कराऊं कि देख भाई ये कंटेंट है, इससे तू रूबरू हो जाइए, तू समझ ले, तू जान ले कैसे होता है, है कि नहीं? यस। तो चैप्टर कौन सा है सर? चैप्टर नंबर देख लो, यहां पर लिखा है मैंने 10, 11, 12 और 13, ये चारों चैप्टर हम लेने वाले हैं। सर दिन कौन सा होगा? दिन कौन सा होगा? तो ये होने वाला है सेवेंथ ऑफ मे। ये seventh of May at 2 PM होगा, बिकॉज मुझे भी पता है कि ये 4 बजे लेंगे तो बहुत प्रॉब्लम होगी, तो दोपहर को 2 बजे लेंगे ताकि हम शाम तक 7 8 बजे 9 बजे तक भी खत्म कर सकें, है कि नहीं? इतना लंबा नहीं लूंगा बट फिर भी बोलो, समझ में आया? कोई डाउट किसी को भी? चलो ये थोड़ा सा लाइट ब्राइट दिख रहा होगा आपको, अब अब सही दिख रहा है, चलो अब बढ़िया दिख रहा है सर, डन। बोलो सर इलेवेंथ का नहीं लेंगे? इलेवेंथ का 8 तारीख को लूंगा, जहां पर अगेन 2022 के क्वेश्चन को पकड़ूंगा मैं इलेवेंथ में, ताकि आपको एक ब्रश अप हो जाए, सारे इलेवेंथ के चैप्टर का एक ब्रश अप हो जाए कि भाई पूरे इलेवेंथ के क्वेश्चन का एक क्विक सिनॉप्सिस कि क्या पढ़ना है आपको, और उसके बाद आपको, अ, मेजरली उसके सारे के सारे पीवाईक्यूज 2022 के, ठीक है, ये हमारी प्लानिंग रहेगी। और कुछ? चलो तो इसी के साथ हम इस बहुत ही खूबसूरत से जो चैप्टर था बच्चा हमारा, बहुत ही प्यारा सा जो हमारा कंटेंट चल रहा था पूरा का पूरा, उसको हम यहाँ पे खत्म कर रहे हैं। यार आप लोग आते हो, बहुत एनर्जी मिलती है, बहुत सुकून मिलता है कि यार इतनी लोग हम पे भरोसा कर रहे हैं, तो इस भरोसे को बनाए रखने के लिए हम जो कि यहाँ पर जद्दोजहद कर रहे हैं, आपके साथ हम जो कि लगातार जुड़े रहते हैं। और आपसे बस एक ही दरख्वास्त है कि अगर आपको लग रहा है कि यार ये टीचर मेहनत कर रहा है आपके लिए, आपको लग रहा है कि यार ये टीचर सही कर रहा है हमारे साथ, हमको पांच-पांच घंटा ले रहा है, छह-छह घंटा ले रहा है, तो आप यार बस सबको बताओ, दुनिया को बता दो, ठीक है। हमारी बैचेस भी चल रही है, उसमें भी आप अच्छा रिस्पॉन्स दिखाओ। इंजीनियरिंग के भी कोर्सेस हम लॉन्च करते हैं, तो वहां पर भी आप बहुत सारा प्यार अपना दिखाओ, क्योंकि इंजीनियरिंग का जो कोर्सेस है हम मुंबई यूनिवर्सिटी और पुणे यूनिवर्सिटी, ये दो कोर्सेस में हम जो है कि आपको दिखेंगे केमिस्ट्री के लिए। तो आप ALL ABOUT CHEMISTRY APP को डाउनलोड करके रख लो, आने वाले दिनों में आपको बहुत सारी चीजें वहां पर दिखाई देंगी, ठीक है। इस बार शायद फार्मेसी भी लाने वाला हूं, तो फार्मेसी और इंजीनियरिंग ये दोनों कोर्सेज आपको वहां पर दिखाई देंगे। तो जो बच्चे फार्मेसी में हैं, जो इंजीनियरिंग में हैं, वो हमसे जुड़ सकते हैं All About Chemistry app के ऊपर, ठीक है। और उनके लिए क्या रहेगा सर, जो छपरीगिरी कर रहे हैं तो उनके लिए एक ही अपना रैप है, क्या बोलते हैं, अरे मत कर तू छपरीगिरी, मत कर तू छपरीगिरी, नहीं मिलेगी नौकरी, नहीं मिलेगी छोकरी, लेके घूमेगा टोकरी, क्या बोलती है अनारकली। तो भाई इसी के साथ, इसी के साथ आज के इस लेक्चर को हम एंड कर रहे हैं। चलो मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, बाय बच्चे, बाय फ्रेंड, बाय, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम। चलो बाय, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम। बस ऐसे फोड़ते रहो यार, फोड़ दो, फोड़ दो।